हम लोग बात कर रहे थे लूसेंट सामान्य ज्ञान के बारे में। और अगर आप लोग किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते होंगे और जिसमें आप देखेंगे कि सामान्य अध्ययन और आप देखिए कि जीके जीएस से क्वेश्चंस अगर आते होंगे आपकी परीक्षाओं में, तो उस परीक्षा की तैयारी के लिए आप लोग लूसेंट अपने पास ज़रूर रखते होंगे। और मैंने तो यहाँ तक देखा है कि आप देखिए जब सिविल सर्विस का प्रीलिम्स नज़दीक हो और आपके पास टाइम कम रह गया हो, तो वहाँ आप देखिए पॉइंट याद रखने के लिए, पॉइंटों को रिवीजन के लिए आप लोग लूसेंट का उपयोग ज़रूर करते हैं। और आप देखेंगे स्टेट PCS में करते हैं और बाकी वनडे एग्जाम जो आपके होते हैं, फिर चाहे आपके स्टेट लेवल के हों या गवर्नमेंट लेवल के हों, सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल के हों, सभी के लिए आपकी लूसेंट काफ़ी उपयोगी मानी जाती है। और आपने देखा होगा कि अभी तक हम लोग मध्यकालीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं। और याद रखिए एक आपकी प्लेलिस्ट सूची सेपरेट बना दी गई है लूसेंट बुक रिव्यू रिव्यू के नाम से, तो इसे आप जाकर उसमें सभी क्लासों को देख लेंगे। और याद रखिए नई लूसेंट है, लेटेस्ट लूसेंट है। आप लोगों में से कई लोगों की मांग थी कि नई लूसेंट को हमें कवर करना चाहिए। तो चलिए आज हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे इसमें। हम लोग बात करेंगे मध्य मध्यकालीन भारत आपका निपट गया, आधुनिक भारत के बारे में हम लोग बात करेंगे। इसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे उत्तरकालीन मुगल सम्राटों को देखेंगे, भारत में यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों का आगमन किस तरह से हुआ उस पर बात करेंगे। फिर हम लोग बंगाल पर अंग्रेजों का आधिपत्य देखेंगे, फिर अंग्रेजों के मैसूर से संबंध किस तरह से रहे उन्हें जानेंगे, सिख और अंग्रेजों के बारे में जानेंगे, कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल, जनरल देखेंगे और अंग्रेजी शासन के विरुद्ध जो महत्वपूर्ण विद्रोह हुए हैं। और आप सभी अगर अपनी पुराने क्वेश्चंस पेपर परीक्षाओं के उठा के देखें तो आप देखिए कि विद्रोहों से हमेशा क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि हम लोग अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति को देखेंगे और अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के प्रमुख केंद्र क्या रहे हैं इस पर बात करेंगे। और आप देखिए कि स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो, इनमें आपकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से क्वेश्चंस हर साल आते हैं और भी आपके दूसरे एग्जाम है उनमें भी आते हैं, ठीक है। फिर हम लोग भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, इसकी महत्वपूर्ण जो भी तथ्य घटनाएं हैं उन पर बात कर लेंगे। फिर हम लोग भारतीय धार्मिक और सामाजिक और राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित जो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं, जो संगठन हैं, उन्हें हम देखेंगे। और फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित जो आंदोलन हुए, जो घटनाएं जुड़ी हुई हैं, उन्हें देखेंगे। भारत के जो महान शहीद हैं, आपने देखा है कि इस ये आज़ादी आप देखिए कि बहुत लोगों को जान देनी पड़ी, बहुत लोगों को शहीद होना पड़ा, तब जाकर आज हम लोग खुली, हाँ, एक तरह से आज़ादी में जी रहे हैं, समझ रहे हैं। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख वचन और नारे देखेंगे, या आखिर किसने कौन सा वचन दिया, कौन सा नारा दिया। स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रकाशित जो पत्र था, पत्रिकाएं थी, पुस्तकें थी, उन पर बात कर लेंगे। फिर उपाधि प्राप्तकर्ता और दाता, आपने देखा होगा कि आपसे पूछ लेता है कि महात्मा गांधी को पिताजी की उपाधि, महात्मा राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी, नेता सुभाष चंद्र बोस को नेता की उपाधि किसने दी थी। तो ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं, ये भी बात कर लेंगे। कांग्रेस के अधिवेशन, अधिवेशन से भी क्वेश्चंस आते हैं, कब हुआ, कहाँ हुआ, किसने अध्यक्षता की थी, तो इस पर बात कर लेंगे। ब्रिटिशकालीन आयोग और जो समितियां हुई, कमेटी, उन पर बात करेंगे। भारतीय प्रेस का विकास किस तरह से हुआ है, मीडिया का, उस पर भी बात करेंगे। भारत की ऐतिहासिक लड़ाइयाँ देखेंगे, प्रमुख राजवंश देख लेंगे, संस्थापक देख लेंगे, उनकी राजधानियाँ, सामाजिक सुधार अधिनियम देख लेंगे और मुस्लिम सामाजिक धार्मिक आंदोलन और संगठनों को हम लोग कवर कर लेंगे। ठीक है, तो आधुनिक भारत में हम लोग इतने टॉपिक, इतने चैप्टर कवर करेंगे और उसके बाद हम लोग एक खत्म हो जाएगा तो विश्व का इतिहास बचेगा, उसे भी हम लोग पढ़ लेंगे अच्छे से। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं अब आधुनिक भारत पर, और इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, उत्तरकालीन मुगल सम्राटों के बारे में। मुगल सम्राट तो पिछली, पिछली क्लास में आपने पढ़ा भी होगा। उत्तर, उत्तराधिकार युद्ध में गुरु गोविंद सिंह ने बहादुर शाह का साथ दिया था। किसका? बहादुर शाह का। ये मुगल, उत्तर मुगल शासक था। मुगलों से स्वतंत्र होने वाले राज्य और संस्थापक की बात करें तो अवध, इसका शासक था सादत खां। और हैदराबाद की बात करें तो चिन किलिच खां और या फिर आप देखेंगे निजाल, निजाम उल मुल्क आसफ जाह। रोहेलखंड की बात करें तो वीर दा, दाऊद और अली मोहम्मद खान। बंगाल की बात करें तो मुर्शिद कुली खां। कर्नाटक की बात करें तो सादुल्ला खां और भरतपुर की बात करें तो चूरामन और बदन सिंह। ठीक है, मुगल सम्राट मोहम्मद शाह ने शहादत खां को बुरहान उल मुल्क की उपाधि दी थी और शहादत खां का असली नाम मीर मोहम्मद आमीन था। क्या था? मीर मोहम्मद आमीन था। अगर हम लोग बहादुर शाह का पूर्व नाम की बात करें तो इसका नाम था मु, मु अंजम। ठीक है, मु अंजम। और बहादुर शाह ने को शाहे बेखबर के उपनाम से भी बुलाते थे। जहांदार शाह अपने शासन में लाल कुमारी नाम की वेश्या को हस्तक्षेप करने का आदेश दे रखा था इसने, तो आप समझ सकते हैं। मुगल कालीन इतिहास में सैयद बंधु हुसैन अली खां और अब्दुल्ला खां को शासक निर्माता के रूप में जाना जाता था। जहांदार शाह को लंपट मूर्ख भी कहा जाता था। पूछ ले आपसे अगर।
कि जहांदार किस शासक को लंपट मूर्ख भी कहते थे, तो याद रखिए जहांदार शाह को। फर्रुख सियर को मुगल वंश का घृणित कायर कहा जाता था। किसे? फर्रुख सियर को मुगल वंश का घृणित कायर कहते थे। सुंदर युव-, युवतियों के प्रति अत्यधिक रुझान के कारण मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह कहते थे। बड़ा रंगीला टाइप का है। और इस संग, इस संग, एक संगीतकार के रूप में मोहम्मद शाह ने अनेकों ख्यालों की रचना की थी। तूरा, तूरानी सैनिक है, हैदर बेग ने 9 अक्टूबर 1720 को सैयद बंधु हुसैन अली की हत्या कर दी थी। और मोहम्मद शाह के शासनकाल में ही हैदराबाद के चिकित्स-, चिन किलिच खान ने निजाम उल मुल्क की उपाधि धारण थी और 1725 में स्वतंत्र राज्य की इसने स्थापना कर दी थी। और हैदराबाद की स्थापना तुरानियों ने और अवध की स्थापना ईरानियों ने की थी। हैदराबाद की स्थापना किसने? तुरानियों ने, और अवध की ईरानियों ने। ईरान फारस के सम्राट नादिर शाह ने आप देखेंगे सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया था और उस समय आप देखेंगे दिल्ली का शासक था मोहम्मद शाह और नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन भी कहा जाता है। अब आप देखिए प्राचीन भारत में हम लोगों ने पढ़ा था एक भारत के नेपोलियन के बारे में, आप लोग नीचे बताइएगा भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है। नादिर शाह लगभग आप देखेंगे 70 करोड़ रुपए की धनराशि और शाहजहां द्वारा बनवाया गया था जो तख्ते ताउस था ना, और कोहिनूर का हीरा ये फारस ले गया था। कोहिनूर का हीरा आप समझ रहे हैं, तो ये भी याद रख सकते हैं आप लोग, रखना चाहिए। क्वेश्चंस किसी भी तरह के पूछे जा सकते हैं। तख्ते ताउस मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट शासक कौन था? मोहम्मद शाह था, ठीक है। और शाह आलम द्वितीय अली गौहर के शासनकाल में 1803 में अंग्रेजों ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। पानीपत का तृतीय युद्ध आप सभी जानते हैं कि 1761 में होता है। मराठा और अहमद शाह अब्दाली की सेना के बीच हुआ था और इसी युद्ध में आप देखेंगे मराठों की हार हो गई थी। और अहमद शाह अब्दाली का वास्तविक नाम था अहमद खान और इसने 8 बार भारत पर आक्रमण किया था। कितना? 8 बार। उत्तरकालीन मुगल सम्राट हैं जैसे बहादुर शाह हो गया, कौन? बहादुर शाह है, ये 1707 से 1712 तक रहता है। जहांदार शाह ये 1712 से 1713। फर्रुख सियर ये आप देखेंगे 1713 से 1719। मोहम्मद शाह ये 1719 से 1748। अहमद शाह ये 1748 से चौवन के बीच। आलमगीर द्वितीय ये आप देखेंगे कि सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ तक। शाह आलम द्वितीय ये सत्रह सौ उनसठ से 1806 तक। अकबर द्वितीय ये आप देखेंगे 1806 से अठारह सौ सैंतीस। और बहादुर शाह जफर ये आप देखेंगे अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन। ये अंतिम उत्तरकालीन मुगल शासक था।
गुल, गुलाम कादिर खान ने 1806 में शाह आलम द्वितीय की हत्या कर दी थी। बहादुर शाह द्वितीय जफर अंतिम मुगल सम्राट था। बहादुर शाह जफर था ना जो, ये अंतिम मुगल सम्राट था। और अठारह सौ क्रांति में भाग लेने के कारण अंग्रेजों द्वारा बहादुर शाह जफर को बंदी बना लिया था और रंगून भेज दिया था। लाल किला स्थित हीरा महल बहादुर शाह जफर ने बनवाया था, ये भी याद रखिएगा। लाल किला स्थित जो हीरा मंदिर है ना, ये बहादुर शाह जफर ने ही बनवाया था। मयूर शायर मशहूर, मयूर नहीं, मशहूर शायर मिर्जा गालिब बहादुर शाह जफर को ही के समय ही दिल्ली में रहते थे। हयात बख्श बाग लाल किला दिल्ली में स्थित है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो ये कहानी हो जाती है उत्तरकालीन मुगल सम्राटों की। अब हम लोग बात करते हैं किन के बारे में, भारत में जो यूरोपियन, यूरोपीय व्यापारी कंपनियों का आगमन हुआ, इन पर बात कर लेते हैं। तो आप देखेंगे 17 मई चौदह सौ अंठानवे की बात है, 17 मई चौदह सौ अंठानवे की बात है। वास्को डी गामा ने भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत और यूरोप के बीच नए समुद्री मार्ग की खोज की थी। और इस, इस यात्रा को वास्को, वास्को डी गामा को गुजराती पथ प्रदर्शक अब्दुल मसीद ने सहयोग किया था। और एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, देखिए परीक्षाओं में क्या कर सकते हैं, पूछ लेते हैं। वो कहते हैं कि क्या कहते हैं, उनका कहना है कि भारत की खोज किसने की थी, और उसमें देखिए ऑप्शन दे देता है कि वास्को डी गामा। लेकिन देखिए मुझे लगता है कि ऐसा सही नहीं है अब, लेकिन परीक्षा के हिसाब से, परीक्षा जब आयोग आपके मान रहे हैं सही, तो आप लोगों को लगाना वही है। भारत आने वाले रास्ते की खोज की थी वास्को, वास्को डी गामा ने। भारत तो बहुत पहले से रहा है, ठीक है, तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। सबसे पहले कहाँ पहुँचा था? कालीकट बंदरगाह पर। फिर आप देखेंगे 1505 में फ्रांसिस्को दा अल्मेडा भारत आता है और ये प्रथम पुर्तगाली वायसराय था, बनकर आया था। ठीक, कौन? फ्रांसिस्को दा अल्मेडा। फिर आप देखेंगे 1509 में अल्फांसो दा अल्बुकर्क भारत में पुर्तगालियों का वायसराय बना था और इसने 1510 में बीजापुर की यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीता था। फिर आप देखेंगे पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली थी। कहाँ? कोचीन में खोली थी। और दक्षिण, दक्षिणी पूर्वी तट पर पुर्तगालियों की एकमात्र बस्ती संत थॉमे थी। क्या थी? संत थॉमे। और पुर्तगालियों के बाद आप देखेंगे भारत में डच लोग आए और पहला डच यात्री कार्नेलियन हाउटमैन था जो 1596 में आया, भारत के पूर्व सुमात्रा पहुँचा था।
डचों ने भारत में अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी आप देखेंगे 1605 में खोली, ये मसूलीपट्टनम में स्थापित की थी। डचों की दूसरी व्यापारिक कोठी की बात करें तो पुलिकट में स्थापित हुई थी, जहां उन्होंने अपने स्वर्ण सिक्के पेगोडा को ढाला और पुलिकट को ही समस्त गतिविधियों का केंद्र बनाया था। दो इस तरह से आप लोग क्रम से याद रखिएगा। एक कंपनी हो गई आपकी, स्थापना वर्ष हो गया। अगर आप पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें तो चौदह सौ अंठानवे में इसकी स्थापना हुई थी। अगर अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें तो 1600 में इसकी स्थापना हुई थी। डच ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें तो 1602 में, और डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1616 में, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह और स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी ये सत्रह सौ इकतीस में। ठीक है, फिर आप देखेंगे डचों ने भारत में प्रथम बार औद्योगिक वेतन भोगी रखे थे और डचों का भारत में अंतिम रूप से पतन सत्रह सौ उनसठ को अंग्रेजों और डचों के मध्य जो बेदरा का बेदरा का युद्ध हुआ था ना, इसी के साथ डचों का भारत में खत्म हो जाते हैं। फिर आप देखेंगे 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम ने ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्र प्रदान किया था और प्रारंभ में ईस्ट इंडिया कंपनी में 217 साझेदार थे और पहला गवर्नर था टॉमस स्मिथ। कौन था? टॉमस स्मिथ। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मुगल दरबार में अगर आप देखें तो मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज था कैप्टन हॉकिंस, और जो जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में अप्रैल 1609 में जहांगीर के दरबार में आया था, जब भारत पर आप देखिए कि जहांगीर का शासन था। भारत आने वाला पहला अंग्रे, अंग्रेजी जहाज था रेड ड्रैगन, ये भी याद रखिएगा। क्या था? रेड ड्रैगन। 1611 में आप देखेंगे दक्षिण पूर्व दक्षिण पूर्वी पूर्व समुद्र तट पर सब अंग्रेज सर्वप्रथम अंग्रेजों ने मसूलीपट्टनम में व्यापारिक कोठी स्थापित की थी। जहांगीर ने 1613 में एक फरमान जारी कर अंग्रेजों को सूरत में थॉमस एल्वर्थ की अधीन व्यापारिक कोठी फैक्ट्री खोलने की इजाजत दी थी। ये 1613 की बात है। और फिर आप देखेंगे पूर्वी तट पर अंग्रेजों ने अपना प्रथम व्यापारिक कोठी मसूलीपट्टनम में 1116 में, और जबकि पश्चिमी तट पर सूरत में आप देखेंगे 1113 में व्यापारिक कोठी स्थापित की थी। पहली बार सूरत में आप देखेंगे 1608 में व्यापारिक कोठी स्थापित करने का इन्होंने प्रयास किया था, लेकिन 1613 में इन्हें सफलता मिली थी। 1615 में आप देखेंगे सम्राट जेम्स प्रथम ने सर टॉमस रो को अपना राजदूत बनाकर मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में भेजा था। वह फरवरी 1619 में तक भारत में रहा। उसने जहांगीर और खुर्रम शाहजहां से अंग्रेजों के लिए कुछ व्यापारिक छूट प्राप्त करने में सफलता भी यहाँ से सफल हुआ था। फिर आप देखेंगे 1632 में गोलकुंडा के सुल्तान ने अंग्रेजों को एक सुनहरा फरमान दिया था, जिसके अनुसार अंग्रेज सुल्तान को 500 पैगोड़ा वार्षिक कर देकर गोलकुंडा राज्य के बंदरगाह पर स्वतंत्रतापूर्वक व्यापार कर सकते थे।
ठीक है, और सोलह सौ उनतालीस में अंग्रेज फ्रांसीसी डे ने चंद्रगिरी के राजा से मद्रास पट्टे पर लिया, वहीं एक किलाबंद कोठी का निर्माण भी किया था। इस कोठी का नाम फोर्ट सेंट जॉर्ज पड़ा और यही फोर्ट फोर्ट सेंट जॉर्ज कालांतर में कोरोमंडल तट पर अंग्रेजी मुख्यालय बना था। और 1661 में आप देखेंगे पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा और ब्रिटेन की राजकुमार चार्ल्स द्वितीय का विवाह हुआ था। इस अवसर पर दहेज के रूप में आप देखिए पुर्तगालियों ने चार्ल्स द्वितीय को बंबई प्रदान किया था। तो आप देखिए पहले से ही दहेज प्रथा चली आ रही है और हम लोग बड़े आशावादी हैं, लेकिन फिर भी इस मैटर में मुझे लगता है कि आशा भी काम नहीं करती है कि कभी दहेज प्रथा हमारे देश से ख़त्म होगी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि किस तरह से दहेज प्रथा हमारे देश में व्याप्त है। सोलह सौ अड़सठ में चार्ल्स द्वितीय ने बंबई को 10 पौंड के वार्षिक किराए पर ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया था। और सोलह सौ सतासी में अंग्रेज अंग्रेजों ने पश्चिमी तट का मुख्यालय सूरत से हटाकर बंबई को बनाया था। गेराल्ड ओंगियर सोलह सौ उनहत्तर से सोलह सौ सतहत्तर तक सूरत का प्रेसिडेंट और बंबई का गवर्नर ने बंबई शहर की स्थापना की थी। किसने? गेराल्ड ओंगियर ने बंबई शहर की स्थापना की थी। बंगाल के शासक शाह सूजा ने सर्वप्रथम सोलह सौ इक्यावन में अंग्रेजों को व्यापारिक छूट की अनुमति दी थी। इस अनुमति को निशान कहते थे। और सोलह सौ अंठावन में अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन गांव सूतानूती और कालीकट और गोविंदपुर की जमींदारी बारह सौ रुपये भुगतान कर प्राप्त की थी। यहाँ पर फोर्ट विलियम का निर्माण भी किया था और चार्ल्स आयर फोर्ट विलियम का प्रथम प्रेसिडेंट हुए। कालांतर में यही कलकत्ता कोलकाता नगर कहलाया, जिसकी नींव जॉर्ज चार्नोक ने रखी थी। किसने? जॉर्ज चार्नोक ने। भारत में फ्रांसीसियों की प्रथम कोठी की बात हो तो फ्रैंको कैरो के द्वारा सूरत में सोलह सौ अड़सठ में स्थापित की गई थी। सोलह सौ चौहत्तर में फ्रांसीसी कंपनी के निर्देशक फ्रैंक्वेस मार्टिन ने वाली कोंडापुर के सूबेदार शेर खान लोधी से पुदुचेरी नामक एक गांव प्राप्त किया था, जो कालांतर में आप देखते हैं पांडिचेरी के नाम से जाना जाता है। प्रथम कर्नाटक युद्ध ये सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस के बीच हुआ और ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध से प्रभावित था ये। और सत्रह सौ अड़तालीस में आप देखेंगे ए ला सापल की संधि के द्वारा ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार युद्ध समाप्त हो गया था और इसी संधि के तहत आप देखेंगे प्रथम कर्नाटक युद्ध भी समाप्त हो गया था। तो इन युद्धों को भी याद रखिए। और एक बात और बता देता हूँ, किस संधि के तहत ये खत्म हुआ था इसे भी याद रखा करिए।
दूसरा कर्नाटक युद्ध होता है सत्रह सौ उनसठ से सत्रह सौ चौवन के बीच, और इस युद्ध में फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले का की हार हुई थी और उसे वापस बुला लिया गया था। उसकी जगह पर गोडिह्यू को गोडिह्यू को भारत का अगला फ्रांसीसी गवर्नर बनाया गया था। पौंडीचेरी की संधि जनवरी सत्रह सौ पचपन के साथ इस युद्ध का भी खत्म हो गया था, विराम हो गया था युद्ध, तो ये भी याद रखिएगा। कर्नाटक के तीसरे युद्ध की बात करें तो ये सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच हुआ, जो सत्रह सौ छप्पन में शुरू हुए सप्तवर्षीय युद्ध का ही एक अंश था। पेरिस की संधि होने पर यह युद्ध भी समाप्त हो गया था। सत्रह सौ साठ में अंग्रेजी सेना ने सर आयर कोट के नेतृत्व में बांडीवास की लड़ाई में फ्रांसीसियों को बुरी तरह से हराया था सत्रह सौ साठ में। सत्रह सौ इकसठ में आप देखेंगे अंग्रेजों ने पांडिचेरी को फ्रांसीसियों से छीन लिया था। सत्रह सौ तिरसठ में हुई पेरिस संधि द्वारा अंग्रेजों ने चंदनगर को छोड़कर शेष अन्य प्रदेशों को लौटा दिया था, जो जो सत्रह सौ उनचास तक फ्रांसीसी कब्जे में थे और प्रदेश भारत की आज़ादी तक फ्रांसीसियों के कब्जे में ही रहे। सबसे बाद में आपने देखा है इन्हें लौटाया गया, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग बंगाल पर अंग्रेजों के आधिपत्य की बात करें तो आप देखेंगे कि मुगल साम्राज्य के अंतर्गत आने वाले प्रांतों में बंगाल सर्वाधिक संपन्न राज्य था। और आप देखिए कि हमेशा बंगाल और पंजाब से ही क्रांति उठती आई है, तो इसलिए भी आप लोग बंगाल काफ़ी चर्चित रहता है। तो बंगाल के बारे में, बंगाल साम्राज्य के अंतर्गत आने वाला प्रांतों में बंगाल सर्वाधिक संपन्न राज्य था और मुर्शिद कुली खां यहाँ का स्वतंत्र शासक था, परंतु यह नियमित रूप से मुगल बादशाह को राजस्व भेजता था, कुछ पैसा भेजता था। और मुर्शिद कुली खां ने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद भागीरथी नदी के तट पर स्थानांतरित कर ली थी और इसने इजारेदारी प्रथा प्रारंभ कर कृषकों की तगावी ऋण खेती के लिए अग्रिम कर्ज प्रदान किया और इसका उत्तराधिकारी इसका दामाद सुजाउद्दीन हुआ था। और आप सभी जानते हैं कि अभी आप लोग ग्रामीण bank देखते हैं ना कि किसानों को ऋण देने के लिए, तो इसने भी एक तरह से खेती के लिए ऋण देना शुरू किया था। और इसके उत्तराधिकारी की बात करें तो इसका दामाद जो सुजाउद्दीन था ना, इसका क्या हुआ, उत्तराधिकार। और फिर आप देखेंगे सत्रह सौ चालीस में गिरिया के युद्ध में सरफराज के को मारकर बिहार के सर सूबेदार अली वर्दी खां बंगाल का नवाब बनता है और इसने अपने शासनकाल में मुगलों को राजस्व देना बंद कर दिया। और इसके शासनकाल में बंगाल इतना समृद्धशाली बन गया कि बंगाल को भारत का स्वर्ग कहा जाने लगा। अगर आपसे पूछे कि बंगाल को बंगाल को भारत का स्वर्ग किसके शासनकाल में कहा गया था, तो बताइए आप लोग, अली अली वर्दी खां के शासनकाल में। और इसका उत्तराधिकारी की बात करें तो इसका दमाद सिराजुद्दौला, इसका दमाद इसका उत्तराधिकारी हुआ। और बंगाल के नवाब में आप देखें तो सबसे पहले आप मुर्शिद कुली खां का नाम आता है और इसका शासन रहा है तेरह सौ, सत्रह सौ तेरह से सत्रह सौ सत्ताईस तक। सुजाउद्दीन आता है, इसका शासनकाल सत्रह सौ सत्ताईस से सत्रह सौ उनतालीस तक रहता है। सरफराज खान आता है, इसका शासनकाल सत्रह सौ उनतालीस से सत्रह सौ चालीस तक रहता है। अली वर्दी खां ये सत्रह सौ चालीस से सत्रह सौ छप्पन। सिराजुद्दौला इसका सत्रह सौ छप्पन से अगर आप लोग देखेंगे तो सत्रह सौ सत्तावन। मीर जाफर सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ, मीर कासिम सत्रह सौ साठ से सत्रह सौ तिरसठ, मीर जाफर सत्रह सौ तिरसठ से सत्रह सौ पैंसठ। याद रखिए मीर जाफर पहले भी रहा है, फिर बीच में मीर कासिम आ गया, फिर मीर जाफर आया। फिर आप देखेंगे निजाम उद्दौला ये सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ छियासठ, सैफ उद्दौला सत्रह सौ छियासठ से सत्रह सौ सत्तर, मुबारक उद्दौला ये सत्रह सौ सत्तर से सत्रह सौ पचहत्तर तक रहता है। ठीक है, बीस जून सत्रह सौ छप्पन को कालकोठरी की त्रासदी ब्लैक हॉल ट्रेजेडी हुई नामक घटना घटी थी। इस घटना का घटना के रचयिता जेड हॉलवेल के अनुसार नवाब सिराजुद्दौला ने 20 जून की रात में एक सौ छियालीस अंग्रेज व्यक्तियों को एक छोटी सी कोठी में कोठरी में बंद कर दिया था और अगले दिन सुबह एक सौ छियालीस में से केवल तेईस व्यक्ति जिंदा बचे थे। यानी कि आप कह सकते हैं कि कितने लोगों की इसमें डेथ हो गई थी। पलासी का युद्ध आप देखेंगे तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला सिराजुद्दौला के बीच होता है, जिसमें नवाब अपने सेनापति मीर जाफर की धोखाधड़ी करने के कारण पराजित हो जाते हैं और अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया था। तो अगर आपसे पूछे क्वेश्चन कि पलासी या पिलासी का युद्ध कब हुआ था, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। और इसमें आप देखेंगे एक तरफ तो आपको देखने को मिलेगा अंग्रेज का सेनापति रॉबर्ट क्लाइव था और दूसरी तरफ आप देखेंगे बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला था। और इसका जो एक तरह से आप देखिए सेनापति था मीर जाफर, इसने धोखाधड़ी कर दी और ऐसा माना जाता है कि मीर जाफर पहले से ही अंग्रेजों से मिल चुका था, तो इसी कारण आप देखिए मीर जाफर आंगा अंगला उसे इनाम के रूप में बंगाल का नवाब बनाया जाता है। पलासी की लड़ाई में आप देखेंगे मोहनलाल और मीर मर्दान के नेतृत्व में एक छोटा सेना नवाब की वफादार रही थी और मीर मर्दान लड़ते हुए मारा गया था और पलासी भागीरथी नदी के किनारे है, ये भी याद रखिएगा। क्लाइव के हाथों की कठपुतली नवाब मीर जाफर को अंग्रेजों ने सत्रह सौ साठ को हटाकर उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब बना देता है और मीर कासिम ने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर मुग, मुगदलपुर स्थानांतरित कर लिया था। और बंगाल की राजधानी अगर देखें तो ढाका है, मुर्शिदाबाद, मुंगेर ये बनाई गई।
फिर आप देखेंगे बक्सर का युद्ध होता है, ये सत्रह सौ चौंसठ में होता है और ये अंग्रेजों और मीर कासिम के बीच हुआ था। अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय इसमें शामिल थे और इस युद्ध में भी आप देखेंगे अंग्रेज जीत गए थे। इस युद्ध में अंग्रेज सेनापति हेक्टर मुनरो था। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है, तो हेक्टर मुनरो था। और प्लासी के युद्ध में कौन था? रॉबर्ट क्लाइव था, अंग्रेजों का सेनापति। अब बात करते हैं अंग्रेजों के और मैसूर, मैसूर के जो संबंध रहे हैं उन्हें भी देख लीजिएगा, उनसे भी क्वेश्चंस आते रहे हैं। किनके? अंग्रेजों के मैसूर से संबंध। तो सत्रह सौ इकसठ की बात है, हैदर अली मैसूर का शासक बनता है और हैदर अली की मृत्यु सत्रह सौ बयासी में द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान हो जाती है। और हैदर अली का उत्तराधिकारी उसका पुत्र होता है टीपू, टीपू सुल्तान। और वैसे आप लोग टीपू सुल्तान के बारे में कई कहानियां पढ़ते रहते हैं, काफ़ी चर्चित नाम है। सत्रह सौ सतासी में टीपू ने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में बादशाह की उपाधि धारण करता है और इसने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया था और साथ ही जैकोबिन क्लब का सदस्य बना था। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि स्वतंत्रता का वृक्ष किसने लगवाया था, तो टीपू ने। ठीक है, अपनी जो राजधानी थी उसकी श्रीरंगपट्टनम में। प्रमुख युद्ध हैं और वर्ष हैं और गवर्नर जनरल हैं, इन्हें भी याद रखिए। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की बात होती है सत्रह सौ सड़सठ और उनहत्तर के बीच हुआ था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध आप देखेंगे सत्रह सौ अस्सी चौरासी के बीच हुआ था। वॉरेन हेस्टिंग्स इस समय गवर्नर जनरल था। तृतीय तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये आप देखेंगे सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे, कॉर्नवालिस इस समय गवर्नर जनरल था। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध आप देखेंगे सत्रह सौ निन्यानवे में लॉर्ड वेलेजली इस समय कौन था? Governor general. और इस युद्ध में मराठा हैदराबाद के निजाम और अंग्रेजों की संयुक्त सेना मैसूर के खिलाफ लड़ रही थी। तो आप समझ सकते हैं कि अपनी अपनों की हार में ही अपनों ही अपनों के लोगों के हाथ होते, समझ रहे। और टीपू की मृत्यु श्रीरंगपट्टनम की आखिरी युद्ध यानी चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान सत्रह सौ निन्यानवे में हो गई थी। टीपू सुल्तान को शेर ए मैसूर कहा जाता था। क्या? शेर ए मैसूर। और टीपू सुल्तान की राजसी झंडे पर शेर की तस्वीर होती थी। सत्रह सौ साठ में बांडीवास का युद्ध हुआ, जिसमें अंग्रेजों ने सर आयरकूट के नेतृत्व ला, में लाली के नेतृत्व वाली फ्रांसीसी सेना को पराजित कर दिया था। ये कुछ महत्वपूर्ण संधियां हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध मद्रास की संधि ये सत्रह सौ उनहत्तर में हुई थी। और याद रखिए, आप देख रहे हैं कि कोई युद्ध चल रहा है, किसी समझौते पर तो जाकर खत्म होता है, ऐसा तो है नहीं कि वो जिंदगी भर वो युद्ध चढ़ा रहे। तो इसमें प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो होता है ये मद्रास की संधि के साथ खत्म हो जाता है और ये सत्रह सौ उनहत्तर में हुई थी।
द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें तो मंगोल की संधि, मंगलोर की संधि के साथ सत्रह सौ चौरासी में। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध श्रीरंगपट्टनम की संधि के साथ सत्रह सौ बानवे में। देखिए, या तो सेनापति की, राजा की डेथ हो जा तब भी आप देखिए कि वो युद्ध खत्म हो जाता है। जैसे आप देखिए टीपू सुल्तान की मौत आखिर चौथरे जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसमें हो गई, और आप देखिए अंग्रेजों की विजयी हो गई। अब बात करते हैं हम लोग किन के बारे में, सिख और अंग्रेज। सिख और अंग्रेजों का संबंध देख लेते हैं। सिख के संप्रदाय का श्रेय गुरु नानक साहब को जाता है। आप सभी जानते हैं प्रथम गुरु थे और गुरु नानक के अनुयायी ही सिख कहलाए और ये बादशाह बाबर और हुमायूं के समकालीन माने जाते हैं। चौदह सौ छियानवे में की कार्तिक पूर्णिमा को नानक को आध्यात्मिक पुनर्जीवन का आभास हुआ और गुरु नानक ने गुरु लंगर का नामक निःशुल्क सहभागी भोजनालय स्थापित किया था। गुरु नानक ने अनेक स्थानों पर संगीत, धर्मशाला और पंगत लंगर स्थापित किए थे। और अभी आपको अगर देखना है तो सबसे मानव कल्याणकारी अगर धर्म है तो वो सिख धर्म है। आप देखिए इनके बारह महीने आप देखेंगे क्या चलते रहते हैं, बारह महीना इनके वो चलते रहते हैं लंगर प्रथा, खाने की व्यवस्था रहती है। आप कभी भी किसी भी गुरुद्वारे जाइए, आप संगत और पंगत ने गुरु नानक के अनुयायियों के लिए एक संस्था कार्य का कार्य किया जहां प्रतिदिन मिलते हैं। और याद रखिए ये लंगर प्रथा के बारे में कई बार पूछ लिया है कि जो लंगर, गुरु का लंगर था, इस किसने चलाया था? गुरु नानक ने शुरू किया था, वो आज तक चला आ रहा है। गुरु नानक की 1538 में करतारपुर में डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है। गुरु अंगद तेर पंद्रह सौ उनतालीस से बावन तक सिखों के दूसरे गुरु रहते हैं। इनका प्रारंभिक नाम लहना था, तो ये भी याद रखिए। इन्होंने नानक द्वारा शुरू की गई लंगर व्यवस्था को स्थायी बना दिया था। और गुरुमुखी लिपि का आरंभ गुरु अंगद ने किया था। गुरुमुखी लिपि का आरंभ किसने किया था? गुरु अंगद ने। सिखों के तीसरे गुरु होते हैं अमरदास, पंद्रह सौ बावन से पंद्रह सौ चौहत्तर तक। गुरु अमरदास ने हिंदुओं से पृथक होने वाले कई कार्य किए। हिंदुओं से अलग विवाह पद्धति लवन को प्रचलित किया था। और अकबर ने गुरु अमरदास से गोविंदलाल गोविंदवाल जाकर भेंट की और गुरु पुत्री बीबी भान, भानी को कई गांव दान भी दिए थे। और अमरदास ने आप देखें कि 22 के गद्दियों की स्थापना की और प्रत्येक पर एक महंत की नियुक्ति की थी। बीबी के पति रामदास 1574 से 1581 में सिखों के चौथे गुरु बनते हैं। और अकबर ने बीबी भानी को 500 बीघा भूमि दी थी। गुरु रामदास ने इस भूमि का अमृतसर नामक जलाशय खुदवाया और अमृतसर नगर की स्थापना की थी। गुरु रामदास ने अपने तीसरे पुत्र अर्जुन को गुरु का पद सौंपा और इस प्रकार उन्होंने गुरु को गुरु पद को पैतृक बना दिया। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
रखना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे गुरु अर्जुन की अगर बात करें तो 1581 से 1606 तक रहते हैं। ये सिखों के पांचवें गुरु थे। इन्होंने सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना की थी। किसने? गुरु अर्जुन ने। और इसमें गुरु नानक की प्रेरणाप्रद प्रार्थनाएं और गीत संकलित हैं। गुरु ग्रंथ साहिब यानी कि आदि ग्रंथ में सिख गुरुओं के साथ साथ कबीर और नामदेव और रैदास की रचनाओं को भी सम्मिलित किया गया है। गुरु अर्जुन ने अमृतसर जलाशय के मध्य में हरमंदर साहिब का निर्माण कराया था। राजकुमार खुसरो की सहायता करने के कारण जहांगीर ने 1606 में गुरु अर्जुन को मरवा दिया गया था। किसने? जहांगीर ने। सिखों के छठे गुरु होते हैं हरगोबिंद, ये 1606 से लेकर 1645 तक। इन्होंने सिखों को सैन्य संगठन का रूप दिया और अकाल तख्त और ईश्वर के या फिर ईश्वर के सिंहासन का निर्माण इन्हीं ने करवाया था हरगोबिंद ने, ठीक है। और ये दो तलवार बांधकर गद्दी पर बैठते थे एवं दरबार में नगाड़ा बजाने की व्यवस्था थी। इन्होंने अमृतसर की किलेबंदी भी की थी। फिर आप देखेंगे सिखों के सातवें गुरु होते हैं हर राय और 1445, माफ करिए 1645 से 61 के बीच इन्होंने दारा शिकोह को मिलने आने पर आशीर्वाद दिया था। और सिखों के आठवें गुरु होते हैं हर हरकिशन, 1661 से 1664। इनकी मृत्यु चेचक से हो गई थी। इन्हें दिल्ली जाकर गुरुपद के बारे में औरंगजेब को समझाना पड़ा था। फिर आप देखेंगे सिखों के नौवें गुरु होते हैं तेग बहादुर और सोलह सौ चौंसठ से पचहत्तर के बीच रहते हैं। इस्लाम धर्म नहीं स्वीकार करने के कारण औरंगजेब ने इन्हें वर्तमान शीशगंज में गुरुद्वारा के निकट मरवा दिया था गुरु तेग बहादुर को। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु होते हैं गुरु गोविंद सिंह, सोलह पचहत्तर से सत्रह आठ तक। इनका जन्म सोलह सौ छियासठ में पटना में हुआ था। और गुरु गोविंद सिंह अपने को सच्चा बादशाह कहा करते थे। इन्होंने सिखों के लिए पांच ककार अनिवार्य किए थे और प्रत्येक सिख को केस, कंघा, कृपाण, कच्छा और कड़ा रखने की अनुमति दी थी। सभी लोगों को अपने नाम के अंत में सिंह शब्द जोड़ने के लिए कहा गया था। और गुरु गोविंद सिंह का निवास स्थान आनंदपुर साहिब और कार्यस्थली कार्यस्थली क्या थी? पवता। और गुरु गोविंद सिंह ने फारसी में जफरनामा लिखा था। और इनके दो पुत्र फतेह सिंह और जोरावर सिंह को सरहिंद के मुगल बहुत सा वजीर खान ने दीवार में चिनवा दिया था। दीवार में। अनारकली के बारे में सुने हो? सोलह सौ निन्यानवे में आप देखेंगे बैसाखी के दिन गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने। पाहुल प्रणाली की शुरुआत भी आप देखेंगे गुरु गोविंद साहब ने ही की थी। गोविंद सिंह ने सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ को वर्तमान रूप में दिया और कहा कि अब गुरुवाणी सिख संप्रदाय के गुरु का कार्य करेगी। गुरु गोविंद सिंह की हत्या 1708 में आप देखेंगे नांदेड़ नामक स्थान पर गुल खान नामक पठान से कर दी थी।
बंदा बहादुर की बात करें तो इनका जन्म सत्रह सौ, सोलह सौ सत्तर में हुआ था, पूंछ जिले के, पूंछ जिले के रजौली गांव में। और इनके बचपन का नाम था लक्ष्मण दास। इनके पिता रामदेव भारद्वाज राजपूत थे। बंदा का उद्देश्य पंजाब में एक सिख राज्य घोषित करना था। इसके लिए उन्होंने लोहेगढ़ को राजधानी बनाया था। उन्होंने गुरु नानक और गुरु गोविंद सिंह नाम के सिक्के चलवाए थे। बंदा ने सरहिंद के मुगल फौजदार वजीर खां की हत्या कर दी थी। और फिर आप देखेंगे मुगल बादशाह फर्रुख सियर के आदेश पर 1716 में बंदा सिंह को गुरुदासपुर नामक नांगल नामक स्थान पर पकड़कर मौत के घाट उतार दिया गया था। शाहदरा कत्लगढ़ी के नाम से विख्यात, जहां बंदा ने हजारों मुगल सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया था। तो सिख काफी बलवान भी थे। बंदा की मृत्यु के बाद आप देखेंगे सिख कई छोटे छोटे टुकड़ों में बट जाता है। और 1748 में नवाब कपूर सिंह की पहल पर सभी सिख टुकड़ियों का दल खालसा में विलय हो जाता है। और दल खालसा को जस्सा सिंह आहलूवालिया के नेतृत्व में रखा, जिसे बाद में बारह दलों में विभाजित किया। इसे मिसल कहा जाता है। मिसल अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है सामान, सामान। फिर आप देखेंगे रंजीत, रणजीत सिंह का या रंजीत सिंह का नाम सुनते हैं। रंजीत सिंह का जन्म गुजरांवाला में 2 नवंबर 1780 में होता है। सुकर चकिया मिसल के मुखिया महासिंह की यहाँ हुआ और इनके दादा चरत सिंह ने बारह मिसलों में तुकर चकिया मिसल को प्रमुख स्थान दिलाती, दिला दिया। और सत्रह सौ अंठानवे से निन्यानवे में रंजीत सिंह लाहौर का शासक बनता है। और 25 अप्रैल 1809 को चार्ल्स मैटकॉफ और महाराजा रंजीत सिंह के बीच अमृतसर की संधि हुई थी। किसकी? अमृतसर की। रंजीत सिंह का राज्य चार सूबों में बटा था, पेशावर, कश्मीर, मुल्तान, लाहौर। और महाराजा रंजीत सिंह का विदेश मंत्री फकीर अजीजुद्दीन और वित्त मंत्री थे दीनानाथ। और 7 जून अठारह सौ उनतालीस को रंजीत सिंह की डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध की बात करें तो अठारह सौ पैंतालीस छियालीस में हुआ था और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ था कब? अठारह सौ उनचास में। और अंग्रेजों और सिखों के मध्य हुई संधियों की बात करें तो लाहौर की संधि हुई थी 9 मार्च 1846 को और भैरोवाल की संधि हुई थी 22 दिसंबर 1846 को। और इस संधि के तहत राजा दलीप सिंह के संरक्षण हेतु अंग्रेजी सेना का प्रवास पंजाब में मान लिया गया था। और 20 अगस्त अठारह सौ सैंतालीस को महारानी जिंदरा को राज दलीप सिंह ने अलग कर अड़तालीस हजार वार्षिक पेंशन देकर शेखपुरा भेज दिया था। और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के दौरान पहली लड़ाई चिल, चिलियानवाला की लड़ाई सिख नेता शेर सिंह और अंग्रेज कमांडर गफ के मध्य लड़ी थी। और दूसरी लड़ाई आप देखेंगे गुजरात के चेनाब नदी के किनारे चार्ल्स नेपियर के नेतृत्व में अंग्रेजों ने 21 फरवरी अठारह सौ उनसठ में लड़ी थी। इस युद्ध में सिख बुरी तरह से पराजित हुए थे। और आप देखेंगे लॉर्ड डलहौजी की 29 मार्च अठारह सौ उनचास की घोषणा द्वारा संपूर्ण पंजाब का विलय अंग्रेज राज्य में कर लिया गया था। और महाराजा दलीप सिंह को आप देखेंगे पचास हजार पाउंड की वार्षिक पेंशन दी गई थी और उसे शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड भेज दिया गया था। सिख राज का प्रसिद्ध हीरा कोहिनूर को महारानी विक्टोरिया को भेज दिया गया था। तो ये सिख धर्म हो गया और अंग्रेजों का जो उनसे संबंध रहा है उस पर भी हम लोग बात कर चुके हैं, कर लिए हैं यानी कि ये हैं। अब लोग हम लोग आगे बढ़ते हैं। कंपनी के अधीन अगर हम लोग गवर्नर जनरलों की बात करें, कंपनी के अधीन अगर गवर्नर जनरलों को देखें तो इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आते हैं और कितने आते हैं ये भी आप लोग चाहे बता दीजिए। तो एक दो तीन क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन आते रहते हैं। और आप लोग अपनी पुरानी जो भी पेपर रहते हैं उन्हें ज़रूर देखा करिएगा, उनका मूल्यांकन किया करिएगा, समझा करिएगा किस टॉपिक से किस टॉपिक से और किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। बंगाल के गवर्नर अगर हम लोग देखें, बंगाल के गवर्नर तो रॉबर्ट क्लाइव का समय आता है सबसे पहले, सत्रह सौ सत्तावन से लेकर साठ के बीच होता है और पुनः ये सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ के बीच बनता है। पहले ये सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ के बीच रहता है और आगे आप देखेंगे सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ तक रहता है। ठीक है, इसने बंगाल में द्वैत शासन की व्यवस्था की और जिसके तहत राजस्व वसूलने, सैनिक संरक्षण और विदेशी मामले कंपनी के अधीन थे और जबकि शासन की चलाने की जिम्मेदारी नवाब के हाथों में होती थी। और सबसे बुरी स्थिति समझिए आप लोग, मान लीजिए कि आपको किसी राज्य का मुख्यमंत्री बना दिया जाता है, बना बन सकते हो आप, कोई किसी के बारे में भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं। आप तो लोग कहते हैं ना कि हमारे देश में तो कोई भी नेता नीचे से उठकर ऊपर पहुंच जा सकता है। तो आप देखिए आपके पास पैसे की व्यवस्था कोई और अपने हाथ में ले लेता है, सैनिक कोई अब और अपने हाथ में ले लेता है, विदेशी मामले भी कोई और अपने हाथ में ले लेता है और शासन चलाने की जिम्मेदारी आपको दे देता है। तो आप सोचिए, आप पैसे नहीं है आपके पास, सैनिक व्यवस्था नहीं है आपके पास, आप संबंध नहीं बना सकते किसी राज्य से, तो आप किस बात के राजा रह गए, ना मात के, समझ रहे। और इसने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ के द्वारा कंपनी के संरक्षण में ले लिया था। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि इलाहाबाद की संधि कब हुई थी, सत्रह सौ पैंसठ में, किन किन के बीच? एक तो आप देखेंगे अंग्रेजों के बीच और किसके, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के।
और इसके, इस संधि के जरिए आप देखेंगे इंडिया, ईस्ट इंडिया कंपनी को देश की राजनीतिक और संवैधानिक व्यवस्था में दखल देने का अवसर मिल गया और यहाँ से भारत में ब्रिटिश शासन की नींव पड़ती है। रॉबर्ट क्लाइव ने बंगाल में समस्त क्षेत्र को दो उप दीवान, बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खां और बिहार के लिए राजा सिताब राय को नियुक्त किया था। अन्य गवर्नर जनरल गवर्नर की बात करें तो बरे लास्ट सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर और कार्टियर आप देखेंगे सत्रह सौ उनहत्तर से बहत्तर और वॉरेन हेस्टिंग्स ये सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर। ठीक है, आगे चलते हैं अब। फिर आप देखेंगे कंपनी के अधीन अगर हम लोग गवर्नर जनरल की बात करें तो आप देखेंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, रेगुलेटिंग एक्ट कब आया था पहले? सत्रह सौ तिहत्तर में। इसके अनुसार बंगाल के गवर्नर को अब अंग्रेजी क्षेत्र अंग्रेजी क्षेत्रों का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, जिसका कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित किया गया। मद्रास और बंबई के गवर्नर को इसके अधीन कर दिया गया और इस प्रकार भारत में कंपनी के अधीन प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्स, सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी के बीच रहा था। वारेन हेस्टिंग्स आप देखेंगे सत्रह सौ पचास में कंपनी के एक क्लर्क के रूप में कलकत्ता आया था और अपनी कार्यकुशलता के कारण कासिम बाजार का अध्यक्ष, बंगाल का गवर्नर और कंपनी का गवर्नर जनरल बनता है। और वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में बात करें तो ये बता चुका हूँ, सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी के बीच रहा। इसने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कलकत्ता लाया था और सत्रह सौ बहत्तर में इसने प्रत्येक जिले में एक फौजदारी व दीवानी अदालत स्थापित की थी। फौजदारी अदालत सदर निजामत अदालत द्वारा निरीक्षित होती थी और नाजिम द्वारा नियुक्त दरोगा अदालत की अध्यक्षता करता था। दीवानी अदालत में कलेक्टर मुख्य न्यायाधीश होता था और जिला फौजदारी अदालत एक भारतीय अधिकारी के अधीन होती थी, जिसकी सहायता के लिए एक मुफ्ती और एक काजी होता था। कलेक्टर इस न्यायालय की कार्य की देखभाल करता था। कलकत्ता में एक सदर दीवानी अदालत और एक सदर सदर फौजदारी अदालत की स्थापना की गई थी। सदर दीवानी अदालत में कलकत्ता काउंसिल का सभापति और उसी काउंसिल का दो सदस्य राय रायन और मुख्य कानूनी कानूनगो की सलाह से न्याय करते थे। सदर फौजदारी अदालत में नाइब निजाम, मुख्य काजी, मुफ्ती और तीन मौलवियों की सलाह से न्याय करते थे। जिले की दीवानी और फौजदारी अदालतों के मुकदमे अंतिम निर्णय के लिए सदर अदालत में भेजे जाते थे। और दीवानी मुकदमों में जातीय कानून अर्थात हिंदुओं के संबंध में हिंदू कानून और मुसलमानों के लिए मुसलमान कानून लागू किया जाता था, जबकि फौजदारी मुकदमों में मुस्लिम कानून लागू किया जाता था। सत्रह सौ बहत्तर में आप देखेंगे कोर्ट कोर्ट ऑफ डायरेक्ट डायरेक्टर्स ने द्वैध प्रणाली को समाप्त करने और कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा प्रांत की शासन व्यवस्था का उत्तरदायित्व संभालने का आदेश दिया।
वॉरेन हेस्टिंग ने दोनों उपदीवानों मोहम्मद रजा खां और राजा सिताब राय को पद से हटा दिया था। हेस्टिंग ने नवाब को देखभाल के लिए मीर जाफर की विधवा मुन्नी बेगम को उनका संरक्षण नियुक्त किया था और 1775 में आप देखेंगे मुन्नी बेगम को हटाकर मोहम्मद रजा खां को नवाब का संरक्षण नियुक्त किया गया था। 1776 में मनु स्मृति का अंग्रेजी अनुवाद और ए कोड ऑफ जेंटू लॉ नाम से किया गया था। ठीक है, इसने 1781 में कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा स्थापित किया था 1781 में। इसी समय आप देखेंगे 1782 में जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विश्वविद्यालय खोला था, ये भी याद रखिएगा। विलियम विलिकिंस ने 1785 में भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था और इसी के समय समय में सर विलियम जोन्स ने 1784 में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की थी। किसने? सर विलियम जोन्स ने। और 1789 में अभिज्ञान शकुंतलम नामक नाटक का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। अब आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि आखिर इन सभी ग्रंथों का, जो भी भारतीय ग्रंथ थे, इनका रूपांतरण यानी कि अनुवाद क्यों किया जा रहा था उनकी भाषा में? तो याद रखिए यहाँ के भारत के बारे में जानने के लिए, यहाँ के लोगों के बारे में जानने के लिए, ठीक है। और आप देखिए किसी देश के, किसी राज्य के, किसी क्षेत्र के लोगों के बारे में आप लोग नहीं जानेंगे तब तक उन पर राज कैसे करेंगे। 1804 में आप देखेंगे बंबई में एशियाटिक सोसाइटी और 1823 में लंदन में Asiatic Society of Great Britain की स्थापना की गई थी। और इसने मुगल सम्राट को मिलने वाला 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन बंद करवा दी थी। और इसी के समय आप देखेंगे 1780 में भारत का पहला समाचार पत्र बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने किया था। ये भी याद रखिए, बंगाल गजट 1780 में किसने? जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने इसे चालू किया था। और इसी के समय रेगुलेटिंग एक्ट के तहत 1774 में कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी, जिसका अधिकार क्षेत्र कलकत्ता एक तक था और कलकत्ता के बाहर की मुकदमा तभी सुन सकता था जब दोनों पक्ष सहमत हों। इस न्यायालय में अंग्रेजी कानून लागू होते थे और इसका मुख्य न्यायाधीश एलिजा इम्पे था। एक क्वेश्चन पूछ लिया कई बार। 1782 में इस्तीफा देना पड़ा और हेस्टिंग्स ने बंगाली ब्राह्मण नंद कुमार पर झूठा आरोप लगाकर न्यायालय से फांसी की सजा दिलवा दी थी। फिर प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध होता है, ये 1775 से बयासी के बीच हुआ था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात हो तो 1780 से चौरासी के बीच हुआ था, वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही लड़े गए थे। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सल, सलवाई की संधि 1782 और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध मंगोर मंगलोर की संधि 1784 के द्वारा समाप्त हुए थे युद्ध। पिट्स इंडिया एक्ट 1784 वारेन हेस्टिंग्स के समय ही पारित हुआ था। इसी काल में आप देखेंगे board of board of revenue की स्थापना भी की गई थी, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की। और हेस्टिंग्स ने संपूर्ण लगान के हिसाब को हिसाब की देखभाल के लिए एक भारतीय अधिकारी राय रायन की नियुक्ति की थी और इस पद को प्राप्त करने वाला पहला भारतीय दुर्लभ दुर्लभ राय का पुत्र राजा राजवल्लभ था। और पीठ इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के विरोध में इस्तीफा देकर जब वारेन हेस्टिंग्स फरवरी सत्रह सौ पचासी में इंग्लैंड पहुंचा तो बर्क द्वारा उस पर महाभियोग लगाया गया था, परंतु सत्रह सौ पंचानवे में इसे आरोपों से मुक्त कर दिया गया था। और सत्रह सौ छियासी में हेस्टिंग्स के जाने के पश्चात लगान परिषद का पुनर्गठन किया गया और एक नव, नवीन अधिकारी मुख्य सारिस्तादार की नियुक्ति की गई थी, जिसका कार्य सभी कानून गुओं के कागजों की देखभाल करना और इस पद पर प्रथम नियुक्ति जेम्स ग्रांट की हुई थी। और सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति वॉरेन हेस्टिंग्स के से संबंधित ही है। फिर आप देखिए आता है सर जॉन मैक फरसन, ये सत्रह सौ पचासी छियासी की बात है, इसे अस्थायी गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था, ये भी याद रखिएगा। फिर आता है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे और फिर अठारह सौ पाँच में भी आता है। इसके समय जिले के समस्त अधिकारी कलेक्टर के हाथ अधिकार कलेक्टर के हाथों में दे दिए गए थे। इसने भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतों को समाप्त कर उसके स्थान पर चार भ्रमण करने वाली अदालतें, जिनमें तीन बंगाल के लिए और एक बिहार के लिए नियुक्त की गई थी। कॉर्नवालिस ने सत कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में प्रसिद्ध कॉर्नवालिस कोड का निर्माण करवाया था, जो शक्तियों के पृथक्करण सिद्धांत पर आधारित था। ये सत्रह सौ तिरानवे की बात है। सत्रह सौ तिरानवे में एक विनि विनिमय के द्वारा जिला कलेक्टर को उसकी न्यायिक शक्तियों से वंचित कर दिया गया और केवल संग्राहक अभिकर्ता बना दिया गया था। पुलिस कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में पुलिस अधिकार प्राप्त जमींदारों को इस अधिकार से वंचित कर दिया गया था। कंपनी के कर्मचारियों के व्यक्तिगत व्यापार पर प्रतिबंध भी लगा दिया गया था। इसके द्वारा जिला में पुलिस थाना की स्थापना कर एक दरोगा को इसका इंचार्ज बनाया गया था। भारतीयों के लिए सेना में सूबेदार, जमादार, प्रशासनिक सेवा में मुंशीफ, सदर, अमीन या डिप्टी कलेक्टर से ऊंचा पद नहीं दिया जाता था। इन्हें भरोसा ही नहीं था तो क्या करें। और इसने सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त पद्धति लागू की, जिसके तहत जमींदारों को अब भू राजस्व का लगभग नब्बे परसेंट दस बटे ग्यारह भाग और कंपनी को तथा लगभग दस परसेंट भाग अपने पास रखना होता था, एक ग्यारहवा भाग। ठीक है, स्थायी बंदोबस्त की योजना जॉन शॉ ने बनाई थी। वैसे बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस और मद्रास के उत्तरी जिलों में लागू किया गया था और इसमें जमींदार भू राजस्व की दर तय करने के लिए स्वतंत्र हुआ करते थे। तो ये भी याद रखिएगा, ये कहानी है लॉर्ड कॉर्नवालिस की, देख रहे हैं, ठीक है, इसलिए परेशान नहीं होना है आपको। भू राजस्व वसूलने की अन्य दो व्यवस्थाएं थी, रैयतबाड़ी और महालबाड़ी। अगर हम लोग रैयतबाड़ी की बात करें, किसकी? रैयतबाड़ी की, तो रैयतबाड़ी व्यवस्था किसानों के साथ व्यक्तिगत रूप से किए गए लगान समझौता को हम लोग रैयतबाड़ी कहते थे। रैयतबाड़ी व्यवस्था में किसानों के साथ व्यक्तिगत रूप से डायरेक्ट आप देखिए किसानों से इस तरह के समझौते होते थे। और इस व्यवस्था के अंतर्गत आप देखेंगे ब्रिटिश भारत को की इक्यावन परसेंट भूमि आई थी और सत्रह सौ बानवे में रैयतबाड़ी व्यवस्था बारह महल जिले में पहली बार कर्नल रीड द्वारा लागू की गई थी। और 1820 में अगर आप देखें किसमें? 1820 में। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा 1820 में व्यवस्था मद्रास में भी लागू की जाती है और इसे सुचारू रूप से चलाने के लिए मुनरो को मद्रास का गवर्नर नियुक्त किया गया था। और 1825 में व्यवस्था में बम्बई लागू में लागू कर दी जाती है। अठारह तक आप देखेंगे व्यवस्था संपूर्ण दक्कन और अन्य क्षेत्रों में लागू कर दी गई थी। इस व्यवस्था की अगर मुख्य विशेषताओं की बात करें तो ये पूछा जा सकता है कि रैयतबाड़ी व्यवस्था की मुख्य विशेषताएं बताइए। ये आप देखिए कि आपका कई राज्यों में मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चन आ जाते हैं, इनसे आ जाते हैं या नहीं आ जाते हैं, तो समझ रहे हो, समझ रहे हो, वरना नहीं समझ रहे हो तो समझ लेना, समझना भी चाहिए मुझे लगता है कि। तो सरकार और किसानों के बीच कोई बिचौलिया नहीं होता था इसमें, ठीक है। और भूमि का स्वामित्व किसानों को दिया जाता था, जिसमें वे भूमि का का विक्रय संकेत कर सकते थे और गरीब गिरवी भी रख सकते थे। लगान की अदायगी ना होने पर भूमि जब्त की जा सकती थी। लगान अदायगी की प्रत्येक तीस वर्ष बाद पुनर्समीक्षा करने की व्यवस्था की गई थी। राजस्व के रूप में किसानों को उपज का एक दूसरा भाग देना होता था, जो धन के रूप में देना होता था। फिर आपकी आती है महालवाड़ी व्यवस्था। महल शब्द से तात्पर्य होता है जागीर अथवा गांव। इस पद्धति में सरकार ने राजस्व के लिए कृषकों से सीधा संपर्क नहीं किया, बल्कि गांव या फिर जागीरों के मुखिया या फिर लंबरदार को राजस्व वसूली का आधार बनाया। यानी कि कहने का मतलब है आप किसी एक गांव से व्यवस्था कर लीजिए वहां के मुखिया या जमींदार से कि हम आपसे वसूलेंगे कर, समझ रहे हैं आप लोग। आ वो मुखिया क्या करेंगे, गांव के किसानों से वसूलेंगे। 1922 में यह व्यवस्था प्रारंभ की गई। यह व्यवस्था गंगा की घाटी, आधुनिक पश्चिमी उत्तर प्रदेश और मध्य भारत के कुछ भागों और तत्कालीन संपूर्ण पंजाब में लागू थी। इस व्यवस्था में पहली बार लगान लगान करने के लिए मानचित्रों और पंजियों का प्रयोग किया गया था। इस व्यवस्था का जन्मदाता हाल्ट मैकेंजी हुए थे और 1833 में मार्टिन बर्ड और जेम्स टॉमसन के बंदोबस्त में यह अपनी सबसे अच्छे रूप में सामने आई थी। प्रारंभ में इस लगान व्यवस्था में उत्पादन का दो तिहाई भाग और बाद में इसे घटाकर उत्पादन का एक दूसरा भाग यानी 50 परसेंट कर दिया गया था। ठीक है। भू राजस्व संग्रह करने की विधियों की बात करें तो आप देखेंगे क्षेत्रफल, जमींदारी, रैयतबाड़ी और महालबाड़ी। जमींदारी प्रथा के अंतर्गत आप देखेंगे इसमें 19 परसेंट था, जमींदार इससे जुड़ा हुआ था, योजनाकार था लॉर्ड कॉर्नवालिस और जॉन सॉर रीड। ठीक है। और आप देखेंगे और रैयतबाड़ी के इक्यावन परसेंट किसानों से डायरेक्ट थी, ये टॉमस हॉल्ट। और अगर हम लोग महालबाड़ी की बात करें तो मुखिया लंबरदार से व्यवस्था होती थी, वसूल लेंगी, और मैकेंजी मुनरो इसके योजनाकार रहे हैं। कॉर्नवालिस को कॉर्नवालिस को भारत में नागरिक सेवा का जनक भी माना जाता है, ये भी याद रखिएगा।
सर जॉन्स और सत्रह सौ बानवे से अंठानवे के बीच, माफ करिए संतानवे तिरानवे से अंठानवे के बीच हुए। और इसने हस्त आहस्तक्षेप नीति अपनाई थी, आहस्तक्षेप नीति अपनाई थी। लॉर्ड वेलेजली आते हैं फिर सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच तक। इसने सहायक संधि की पद्धति शुरू की थी। भारत में सहायक संधि का प्रयोग वेलेजली से पूर्व फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने किया था। और सहायक संधि करने वाले राज्यों में बात करें तो हैदराबाद सबसे पहले सत्रह सौ अंठानवे में, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे में, तंजोर अक्टूबर सत्रह सौ निन्यानवे में, अवध अठारह सौ एक में, पेशवा दिसंबर अठारह सौ दो में, बरार भोसले दिसंबर अठारह सौ तीन में, सिंधिया अठारह सौ चार में। और अन्य सहायक संधि करने वाले राज्यों में जोधपुर हो गया, जयपुर हो गया, मछली हो गया, बूंदी हो गया, भरतपुर हो गया। और इंदौर के होलकरों में सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, याद रखिएगा। टीपू सुल्तान चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध निन्यानवे में मारा गया था, तो ये भी आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ। और इसी ने अठारह सौ में कलकत्ता में नागरिक सेवा में भर्ती किए युवकों को प्रशिक्षित करने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना भी की थी। अठारह सौ चौवन तक अंग्रेजों को भारतीय भाषाओं की शिक्षा देने के लिए चलता रहा। अठारह सौ छह में भारत भेजे जाने वाले प्रशासनिक अधिकारियों की शिक्षा और प्रशिक्षण के लिए इंग्लैंड में हेलीबरी में East India Company East India College खोला गया, जहां नवयुवक प्रशासनिक अधिकारियों की दो वर्ष का प्रशिक्षण देने की व्यवस्था होती थी। यह स्वयं को बंगाल का शेर भी कहता था। क्या? बंगाल का शेर। लॉर्ड कॉर्नवालिस अठारह सौ पाँच में दूसरा कार्यकाल शुरू हुआ, परंतु शीघ्र ही उसकी डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है। फिर आता है सर जॉर्ज वार्लो और अठारह सौ पाँच से अठारह सौ सात। अठारह सौ छह में वेल्लोर में हुई सिपाही विद्रोह इसके काल की महत्वपूर्ण घटना थी, ठीक है। फिर लॉर्ड मिंटो आते हैं प्रथम, लॉर्ड मिंटो प्रथम, यह अठारह सौ सात से अठारह सौ तेरह के बीच। इसके काल में रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच पच्चीस अप्रैल अठारह सौ नौ में को अमृतसर की संधि हुई थी। मध्यस्थता चार्ल्स मेटकॉफ हुई थी और इसी के समय चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह भी आया हुआ था। फिर आप देखेंगे लॉर्ड हेस्टिंग्स आता है अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तेईस तक। इसी के समय आंग्ल नेपाल युद्ध अठारह सौ चौदह के और चौदह से आप देखेंगे सोलह के बीच हुआ था। इसने नेपाल में अमर सिंह थापा को आत्मसमर्पण करना पड़ा था। इसमें मार्च अठारह सौ सोलह में अंग्रेजों और गोरखों के बीच संगोली की संधि के द्वारा आंग्ल नेपाल युद्ध समाप्त हो गया था। संगोली की संधि अभी भी आप देखते हैं चर्चा में रहती है। इसके समय में पिंडारियों का दमन कर दिया गया था। पिंडारियों के प्रमुख नेता वासिल मोहम्मद, चीतू और करीम खां थे। इसने मराठों की शक्ति को अंतिम रूप से नष्ट कर दिया था। इसने प्रेस पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर प्रेस के मार्गदर्शन के लिए नियम बनाए थे। और इसी के समय आप देखेंगे अठारह सौ बाईस में टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम भी लागू हुआ था।
फिर आप देखेंगे लॉर्ड एम हर्स्ट आता है 1823 से 1828 के बीच। इसके समय में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 26 में लड़ा गया था और 1826 में बर्मा और अंग्रेजों के बीच यांडोब की संधि हुई थी। 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह भी इसी के समय हुआ था। लॉर्ड विलियम बेंटिक ये 1828 से 1835 के बीच हुआ। 1823 में यह मद्रास का गवर्नर था। इसी के समय आप देखेंगे 1806 में माथे पर जातीय चिन्ह न लगाने और कानों में बाल, बालियां न पहनने देने पर बेलूर के सैनिक सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था। 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। और इस प्रकार अगर भारत का पहला गवर्नर जनरल देखें तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ही था और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। राजा राम मोहन राय के सहयोग से आपने देखा होगा कि बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त कर दिया था और बेंटिक ने इस प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर अठारह सौ उनतीस में धारा 17 के द्वारा विधवाओं को सती होने को अवैध घोषित कर दिया था। अकबर और मराठा पेशवाओं ने भी इस सती प्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया था। बेंटिक ने कर्नल स्लीमैन की सहायता से आप देखेंगे 1830 तक ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था। ठगी देवी काली की पूजा भी करते थे, आपने देखा, ठीक है। अगर हम लोग आगे देखें तो इसमें आप लोग देखेंगे कि आगे क्या आता है। सन 1835 की बात है। इसने बेंटिक ने कलकत्ता में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की हुई थी। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे देश में बहुत पहले मेडिकल क्षेत्र में भी काम होने लगा था। और इसी के समय मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया और मैकाले द्वारा कानून का वर्गीकरण भी किया गया था। बेंटिंक ने 1831 में मैसूर पर और 1834 में कुर्ग और मध्य कचेर को भी हड़प लिया था, अपने अंडर में ले लिया था। इसने भारतीयों को उत्तरदायी पदों पर नियुक्त किया था और इसके समय में भारतीयों को प्रदान किए जाने वाले उच्चतम पद सदर अमीन था, जिसे सात सौ रुपये प्रति माह तनख्वाह मिलती थी। और आप समझिए कि उस समय सात सौ रुपये बहुत हुआ करते थे। और इसके समय कंपनी के 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा यह निश्चित किया गया था कि धर्म, जाति, रंग अथवा जन्म के आधार पर किसी व्यक्ति के को कंपनी की सेवा में प्रवेश करने से नहीं रोका जाएगा। आज आप लोग जो मौलिक अधिकार में देखते हैं ना, उसी तरह से इसने भी एक आप कह सकते हैं उस तरह नियम बनाया हुआ था। और इसने शिशु बालिका की हत्या पर भी प्रतिबंध लगाया था। और आप देखिए कि बेटियों के साथ बहुत पहले से भेदभाव होता रहा है, तो वह उस समय भी आप देखिए तरह तरह के कानून लाकर सुधार किया जा रहा था और आज भी किया जा रहा है। फिर भी आप देखिए कि स्थिति सुधरने वाली नहीं है कोई। और फिर आप देखेंगे आपका आता है, कौन आता है, चार्ल्स मैटकॉफ, इसका समय रहता है 1835 से 1836 और इसने अपने एक वर्ष के कार्यकाल में प्रेस की पर पर से नियंत्रण हटाया, इसलिए इसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता भी कहते हैं। आज आप देखते हैं ना कि मीडिया पर बहुत सारे प्रतिबंध सरकारों के लगे रहते हैं, सत्ता पक्ष के लगे रहते हैं। उस समय अंग्रेजों के अंग्रेजों की तरफ से भी लगे रहते थे, तो कोई नई बात नहीं है। लॉर्ड ऑकलैंड आते हैं फिर 1836 से 42 तक रहते हैं और इसके समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना है कि प्रथम आंग्ल मराठा आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था अठारह से 42 के बीच और अठारह में इसने कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड का मरम्मत भी करवाई थी और इसी के समय भारतीय विद्यार्थियों को डॉक्टरी की शिक्षा हेतु विदेश जाने की अनुमति ब्रिटिश संसद ने प्रदान की थी। फिर आप देखें आपका आता है लॉर्ड एलेनबरो और 1842 से 1844 के बीच रहता है। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध समाप्त हुआ इसके समय में। सिंध को अगस्त 1843 में पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया और सिंध विजय के विषय में नेपियर का कथन है कि वह अफगानी तूफान की पूंछ थी और दास पिता का उन्मूलन इसी के समय हुआ 1843 के एक्ट फाइव के द्वारा। और रविवार की छुट्टी की छुट्टी की शुरुआत 1843 में हुई थी और इसी के समय एक क्वेश्चन आप देखिए, एक क्वेश्चन कई बार आपसे लोगों से जनरल नॉलेज में पूछ लिया जाता है कि रविवार की छुट्टी किस की शुरुआत कब हुई 1843 में। इस समय आप देखिए कि लॉर्ड एलेनबरो था। फिर आप देखते हैं लॉर्ड हार्डिंग आता है, इसका समय रहता है 1844 से 1848। इसके शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 46। इसने अंग्रेजी विजय, इसमें अंग्रेज विजयी हुए थे। इसने नरबली प्रथा पर भी प्रथम प्रतिबंध लगाया था। किसने? लॉर्ड हार्डिंग ने। फिर लॉर्ड हार्डिंग के बाद आता है लॉर्ड डलहौजी और इसका बहुत सारा योगदान है। ये 1848 से 1856 तक रहता है। द्वितीय द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से उनचास और पंजाब की ब्रिटिश शासन में विलय 29 मार्च उन्नीस सौ उनचास। जगत प्रसिद्ध सिख राज्य का प्रसिद्ध हीरा कोहिनूर महारानी विक्टोरिया को भेजा था इसी के शासनकाल में। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के दौरान तीन युद्ध लड़े गए थे। प्रथम रामनगर का युद्ध 16 नवंबर 1848 में अनिर्णित रहा था, कोई निर्णय नहीं आया था। दूसरा चिलियावाला का युद्ध 13 जनवरी अठारह सौ उनचास में, ये भी अनिर्णित रहा था, इसमें कोई निर्णय नहीं निकला था। और तीसरा युद्ध हुआ था गुजरात का चेनाब नदी के किनारे नामक स्थान पर, ये 12 मार्च अठारह सौ उनचास में हुआ था, जिसमें सिख बुरी तरह से पराजित हुए थे। द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह और अठारह सौ बावन में लोअर बर्मा और पिगू को अंग्रेज, आप देखेंगे अंग्रेज अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। डलहौजी ने सिक्किम पर दो अंग्रेजी डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार आरोप लगाकर 1850 में उस पर अधिकार कर लिया था। अठारह सौ बावन में आप देखेंगे कि एक नाम इनाम कमीशन की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य भूमि रहित जागीरों का पता करके उन्हें छीनना था। किसका? इनाम इनाम कमीशन का। फिर आप देखेंगे डलहौजी के शासनकाल में उसने विपगत सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के कारण अधिक याद किया जाता है। इस नीति के तहत अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किए गए राज्यों में आए तो सबसे पहले सतारा 1848 में जैतपुर बुंदेलखंड और संबलपुर उड़ीसा ये अठारह सौ उनचास में, बगाग बाघाट हिमाचल प्रदेश 1850 में, उदयपुर मध्य प्रदेश का था अठारह सौ बावन में, झांसी अठारह सौ तिरपन में, नागपुर अठारह सौ चौवन में। अठारह सौ छप्पन में अवध को कुशासन के आरोप लगाकर अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था। उस समय अवध का नवाब कौन था? वाजिद अली शाह। अंग्रेज आपको सोचिए किसी के नहीं हुए, अवध तो उनका खासा था, उनकी मदद करता था। अठारहवीं शताब्दी में अमर अवध राज्य का संस्थापक था शहादत खां। अठारह सौ छप्पन में इसने तोपखानों के मुख्यालय को कलकत्ता से मेरठ स्थानांतरित किया और सेना का मुख्यालय शिमला में स्थापित किया था। शिक्षा संबंधी सुधारों में डलहौजी ने अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच को लागू किया था, जिसके अनुसार जिलों में एंग्लो वर्नाकुलर स्कूल, प्रमुख नगरों में सरकारी कॉलेज और लॉर्ड कैनिंग के समय अठारह सौ सत्तावन में तीनों प्रेसिडेंसियों कलकत्ता, मद्रास और बंबई में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना भी की गई थी। साथ ही प्रत्येक प्रदेश में प्रदेश में एक शिक्षा निदेशक नियुक्त किया गया था। और डलहौजी के समय ही आप देखेंगे, डलहौजी को भारत में Railway का जनक भी कहा जाता है, आप सभी लोगों ने सुना होगा। इसी के समय भारत में पहली बार 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में बंबई से थाने की भी 34 किलोमीटर की प्रथम रेल चलाई गई थी, ठीक है, अठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी के समय। सन अठारह सौ चौवन में नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित हुआ तो भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलन हुआ था। और इसने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की थी। किसने? डलहौजी ने। सन अठारह सौ चौवन में एक स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की भी इसने स्थापना की थी। और इसी के समय अठारह सौ तिरपन में कलकत्ता और आगरा के बीच पहली बार बिजली से संचालित तार सेवा शुरू हुई थी और इसने शिमला की को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के द्वारा कंपनी के संचालन मंडल ने कंपनी के प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति का अधिकार वापस ले लिया था और अठारह सौ तिरपन में से ही अधिकारियों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था की गई थी, जिसके लिए उम्र सीमा 18 से 23 वर्ष रखी गई थी। तो आप सोचिए कि जो आप लोग प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, इसी की शुरुआत है। फिर आप देखेंगे सत्येंद्र, यहाँ कुछ पॉइंट दिए गए, इन्हें याद रखिएगा। सत्येंद्र नाथ टैगोर पहले भारतीय थे जिन्होंने अठारह में लंदन में हुई सिविल सेवा परीक्षा में सफलता प्राप्त की थी। 1922 में इलाहाबाद, भारत और लंदन दोनों स्थानों पर साथ साथ सिविल सेवा परीक्षा का आयोजन किया गया था। 1922 में पहली बार भारत में भी किया गया था। डलहौजी ने नरबलि प्रथा को रोकने का भी प्रयास किया था। फिर आता है आपका लॉर्ड कैनिंग, ये अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ। यह भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल था और ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय भी था। और इसके समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी सन अठारह सौ सत्तावन का ऐतिहासिक विद्रोह। और इसी विद्रोह के बाद प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत भारत का शासन कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में ले लिया गया था। और कैनिंग के समय आप देखेंगे अठारह सौ इकसठ में उच्च न्यायालय अधिनियम बनाया गया, जिसके अनुसार पुरानी सुप्रीम कोर्ट और सदर अदालतों को समाप्त कर दिया गया और कलकत्ता, मद्रास, मुंबई में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना भी की गई थी। अठारह सौ छियासठ में आप देखेंगे आगरा में एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई और जिसे अठारह सौ पचहत्तर में इलाहाबाद स्थानांतरित कर दिया गया था। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए।
आगे चलते हैं हम लोग, चलना पड़ेगा, रुक के क्या करोगे। तो कैनिंग के समय भी अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू हुआ था और भारत में पहली बार कानूनी विवाह, कानूनी विधवा विवाह कलकत्ता में सात दिसंबर अठारह सौ छप्पन में को ईश्वर चंद विद्यासागर की प्रेरणा और देखरेख में संपन्न हुआ था। और अठारह सौ छप्पन में पैतृक संपत्ति से संबंधित जो कानून बनाया गया था उसके अनुसार यह सुनिश्चित किया गया था कि धर्म परिवर्तन करने वाले किसी व्यक्ति को उसके पैतृक संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा। अठारह सौ सत्तावन में कैनिंग के समय ही महालेखा परीक्षा पद का सृजन भी हुआ था और स्वतंत्रता के बाद नियंत्रक महालेखा परीक्षक कहलाने लगा ये अभी भी आप देखते हो। भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया था अठारह सौ अंठावन में। मैकाले द्वारा प्रारूपित दंड संहिता को अठारह सौ अंठावन कानून बना दिया और अठारह सौ उनसठ में अपराध विधान संहिता लागू की गई थी। विपगत सिद्धांत यानी राज्य विलय की नीति को समाप्त कर दिया गया था। अठारह सौ इकसठ में इंडियन काउंसिल एक्ट पारित हुआ और पोर्टफोलियो प्रणाली भी लागू की गई थी। फिर आप देखते हैं आपका आता है Lord Allen Elgin Lord Elgin ये अठारह सौ बासठ से तिरसठ के बीच रहता है। इसने बहावी आंदोलन का दमन किया और अठारह सौ तिरसठ में धर्मशाला हिमाचल में इसकी डेथ हो गई थी। फिर आपका लॉर्ड ला, लॉरेंस आता है अठारह सौ चौंसठ से उनहत्तर के बीच। अठारह सौ पैंसठ में भूटान ने ब्रिटिश साम्राज्य पर आक्रमण किया और अफगानिस्तान के संबंध में इसने हस्तक्षेप की नीति अपनाई और शानदार निष्क्रियता के नाम से जाना जाता है इसे। और इसी के समय उड़ीसा में सन अठारह सौ छियासठ में और बुंदेलखंड और राजपूताना में अठारह सौ अड़सठ उनहत्तर में भीषण अकाल भी पड़ा था लॉर्ड लॉरेंस के समय। इसने हैरी कैंपबेल के नेतृत्व में एक अकाल आयोग का भी गठन किया था। सन अठारह सौ पैंसठ में आप देखिए इसके द्वारा भारत और यूरोप के बीच प्रथम समुद्री टेलीग्राफ सेवा भी शुरू की गई थी। फिर आप देखते हैं लॉर्ड मेयो आता है और लॉर्ड मेयो से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चन आते हैं। अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर के बीच इसका समय रहता है। लॉर्ड मेयो ने अजमेर में अठारह सौ बहत्तर में मेयो कॉलेज की स्थापना की थी। इसे इसने सन अठारह सौ बहत्तर में एक कृषि विभाग की भी स्थापना की थी। और एक अफगान शेर अली अफरीद ने 8 फरवरी अठारह सौ बहत्तर में चाकू मारकर इसकी हत्या कर दी थी। और देखिए भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के काल में शुरू हुई थी। ठीक है, जब बात अब इस बात को आप लोगों को याद रखना चाहिए। फिर आता है आपका लॉर्ड नॉर्थब्रुक, ये अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर के बीच। इसके समय में बंगाल में भयानक अकाल पड़ा था। इसने बड़ौदा की मल्हार राव गायकवाड़ को भ्रष्टाचार को आरोप में पद से हटा दिया था, मद्रास भेज दिया था। लॉर्ड नॉर्थब्रुक ने यह घोषणा थी कि, की थी कि मेरा उद्देश्य करों को हटाना और अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयों को बंद करना है। पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन इसी के समय हुआ था, लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय। और इसी के समय आप देखेंगे कि स्वेज नहर खुल जाने से भारत और ब्रिटेन के बीच व्यापार में वृद्धि हुई थी। फिर आपका आता है लॉर्ड लिटन अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी के बीच। यह प्रसिद्ध उपन्यासकार, निबंध लेखक और साहित्यकार था और साहित्यकार ने इसे ओपन मैरी डेथ के नाम से भी जाना जाता है। और इसके समय आप देखेंगे बंबई, मद्रास, हैदराबाद, पंजाब, मध्य भारत आदि में भयानक अकाल पड़ा था।
और लिटन ने रिचर्ड स्टेची की अध्यक्षता में 1878 में एक अकाल आयोग का भी गठन किया था। 1 जनवरी 1877 को ब्रिटेन की महारानी महारानी विक्टोरिया को केसर ए हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए दिल्ली दरबार का आयोजन किया था। इसी के समय मार्च 1878 में लिट्टन ने भारतीय समाचार पत्र अधिनियम वर्नाकुलर एक्ट प्रेस एक्ट पारित कर भारतीय समाचारों पर कठोर प्रतिबंध लगाया था। विशेषकर राष्ट्रवादी समाचार पत्र सोम प्रकाश को प्रतिबंधित करने के लिए इस कानून में प्रावधान था कि अगर किसी अखबार में कोई आपत्तिजनक चीज छपती है तो सरकार उसकी पेंटिंग प्रेस सहित सारी संपत्ति जब्त कर सकती है। आज भी हमारी सरकारें करती रहती हैं। पने ये आप देखेंगे पा, पायनियर अखबार में ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 का समर्थन किया था। और इसी के समय 1878 में को भारतीय शस्त्र अधिनियम पारित हुआ था, जिसके तहत शस्त्र रखने और व्यापार करने के लिए लाइसेंस को अनिवार्य बना दिया था। और इसने सिविल सेवा परीक्षा में प्रवेश की अधिकतम आयु 21 से घटाकर 19 कर दी थी। और अठारह में सिविल सेवा परीक्षा में सम्मिलित होने की आयु 23 वर्ष निर्धारित की गई थी और अठारह सौ उनसठ में आयु सीमा को घटाकर 22 कर दिया गया था और अठारह सौ छियासठ में से घटाकर 21 कर दिया गया था। लिटन ने अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना भी की हुई थी। फिर आपका आता है लॉर्ड रिपन। कौन? लॉर्ड रिपन। इसका समय रहता है 1888 से चौरासी। और प्रधानमंत्री ग्लैडस्टोन के परामर्श पर रिपन ने सर्वप्रथम समाचारों पत्रों की स्वतंत्रता को बहाल करते हुए सन अठारह में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया था। भारतीय भाषाओं में विकसित होने वाले समाचार पत्रों को भी वही सुविधाएं दी गई थी जो अन्य समाचार पत्रों को प्राप्त थी। इसने सिविल सेवा प्रवेश की अधिकतम आयु सीमा को 29 वर्ष से बढ़ाकर 21 कर दिया था। इसने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की थी और 18 मई अठारह को स्थानीय स्वशासन संबंधी एक कानून बनाया, जिसके आधार पर विभिन्न प्रांतों में अठारह से पचासी के मध्य स्थानीय स्वशासन संबंधी कानून लागू हुए थे। और इसके समय में आप देखेंगे तो एक क्वेश्चन से भी कई बार पूछ लिया है कि इसके समय में ही भारत में सन अठारह सौ इक्यासी में सर्वप्रथम नियमित जनगणना करवाई गई थी। देखिए, शुरू हुई थी लॉर्ड मेयो के समय, लेकिन नियमित रूप से 10 साल में, तब से लेकर अब तक प्रत्येक 10 साल के अंतराल पर जनगणना होती है। और अठारह सौ इक्यासी जनगणना में हैदराबाद और राजपूतानों पूताने को नहीं जोड़ा गया था। भारत में पहली बार सन अठारह सौ बहत्तर में जनगणना हुई थी और परंतु इसमें भारत में संपूर्ण भागों को प्रतिनिधित्व नहीं हुआ था, लगभग 20% भाग पर इसमें इसमें छूट गया था भाग। रिपन के द्वारा सन अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना अधिनियम भी लाया गया था और इसमें सात वर्ष से कम आयु के बच्चों को काम करने का पर प्रतिबंध लगा दिया था। सात से बारह वर्ष के श्रमिकों के लिए नौ घंटे से अधिक काम कराया जाना प्रतिबंधित कर दिया गया था। यह एक्ट चाय, कॉफी और नील की खेती पर लागू नहीं होता था। आज भी हमारे देश में आप देखिए इस तरह के कानून रहते हैं, लेकिन उन कानूनों को लागू कितना होता है ये बड़ी बात होती है। रिपन के समय में शैक्षिक सुधारों के अंतर्गत विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग गठित किया गया था। फिर आप देखेंगे फरवरी दो फरवरी अठारह सौ तिरासी को यूरोपियों के विरुद्ध भारतीय न्यायाधीशों पर द्वारा मुकदमे की सुनवाई के लिए इल्बर्ट विधेयक प्रस्तुत किया गया था, लेकिन यूरोप वासियों के प्रबल विरोध के कारण इसे वापस ले लिया गया था। अंग्रेजों द्वारा इस विधेयक के विरोध में एक किए गए विद्रोह को श्वेत विद्रोह नाम दिया था। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने रिपन को भारत के उद्धारक की संज्ञा दी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
आगे चलते हैं आप लोग, रुक के क्या करेंगे, रुक के कोई फायदा भी नहीं है ना, इसलिए बोल रहे चलते रहिए। फिर आपका आता है लॉर्ड डफरिन, ये अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अठासी के बीच, और इसके समय तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध होता है अठारह सौ पचासी से अठासी के बीच, और बर्मा को अंतिम रूप से अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था। और इसी के समय बंगाल में ten, tenancy act, Awadh tenancy act और पंजाब टेनेंसी एक्ट पारित हुआ था लॉर्ड डफरिन के समय। और इसके समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बंबई में ए ओ ह्यूम के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। आज जो आप लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस देखते हैं ना, इसी की स्थापना की गई थी। लेकिन आज की कांग्रेस में उस समय की कांग्रेस में जमीन आसमान का फर्क था। फिर आप देखेंगे कि क्या देखेंगे आप लोग, लॉर्ड लैंसडाउन अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानवे के बीच रहते हैं। भारत और अफगानिस्तान की मध्य सीमा रेखा डूरंड रेखा का निर्धारण इसी के समय हुआ था। और अठारह सौ इक्यानवे में दूसरा कारखाना अधिनियम लाया गया था, जिसमें स्त्रियों को ग्यारह घंटे प्रतिदिन से अधिक काम करने पर प्रतिबंध लगाया गया था। साथ ही में सप्ताह में एक दिन छुट्टी की व्यवस्था भी की गई थी। फिर आपका लॉर्ड एल्गिन द्वितीय आता है, ये अठारह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ निन्यानवे तक भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया और तलवार के बल पर ही इसकी दो रख की रक्षा की जाएगी। यह कथन किसका था? लॉर्ड एल्गिन का, द्वितीय का। आपसे हो सकता है कि सिविल सर्विस में स्टेट PCS में आपका इस तरह का कथन दे दे, वो आपसे पूछे, या किसी और एग्जाम में, तो आपको याद रखना चाहिए। अठारह सौ पंचानवे अंठानवे के मध्य उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, मध्य प्रदेश में भयंकर अकाल पड़ा था। फिर आपका लॉर्ड कर्जन आता है और अठारह सौ निन्यानवे में कर्जन ने भारतीय टंकण और पत मुद्रा अधिनियम पारित किया था। अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत की कानूनी मुद्रा घोषित कर दिया था। शासन की कार्यक्षमता के आधार पर लॉर्ड कर्जन ने कर्जन ने रिपन द्वारा स्थापित स्थानीय सुशासन की प्रणाली पर आघात किया और अठारह सौ निन्यानवे में कलकत्ता कॉरपोरेशन अधिनियम बनाया था इसने। कर्जन ने उन्नीस सौ एक में सर कॉलिन स्कॉट मॉनक्रीफ की अध्यक्षता में एक सिंचाई आयोग, थॉमस रॉबर्टसन की अध्यक्षता में एक Railway आयोग, उन्नीस सौ दो में सर एंड्रयू एंड्रयू फ्रेजर की अध्यक्षता में एक पुलिस आयोग और सर थॉमस रेल की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की गई थी। इस पॉइंट को जरूर याद रखिए, ये कर, कर, लॉर्ड कर्जन के समय ही हुआ। उन्नीस सौ चार में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम भी पास किया गया था। इसने सर एंटनी एंटनी मैट मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग का भी गठन किया था और सैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए क्वेटा में एक कॉलेज की स्थापना की थी। प्राचीन स्मारक परीक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चार के दौरान कर्जन ने भारत में पहली बार ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा और मरम्मत की ओर ध्यान दिया था और इस कार्य के लिए कर्जन ने भारतीय पुरातत्व विभाग की भी स्थापना की थी।
और कर्जन के समय ही भी आप देखेंगे कि 1904 में सहकारी उधार समिति अधिनियम भी बनाया था और जिसके द्वारा सहकारी समितियों की स्थापना करके किसानों को उचित ब्याज पर रुपया दर कर्ज देने की व्यवस्था की गई थी। और इसने कृषि bank भी खुलवाए थे। इसने 1901 में कृषि इंस्पेक्टर जनरल की नियुक्ति की थी और इसने समय 1905 में पूसा में एक कृषि अनुसंधान संस्था भी खोली गई थी। कर्जन के समय ही पहली बार प्रत्येक प्रांत और केंद्र पर एक स्तर पर एक निदेशक के अधीन एक पृथक गुप्तचर विभाग की भी स्थापना की गई थी। लॉर्ड कर्जन के समय ही भी आप देखेंगे कि किचनर परीक्षा को सैनिक प्रशिक्षण में शामिल करके सेना की युद्ध क्षमता को बढ़ा गया था। इसी के कार्यकाल में आप देखेंगे कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का भी निर्माण हुआ था कर्जन के समय ही। कर्जन ने भारत में विरोधी कार्यों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य किया। 1905 का बंगाल विभाजन भी कर्जन के समय ही होता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि बंगाल विभाजन किसके समय हुआ था? कर, कर्जन के समय। और उन्नीस जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन का निर्णय की घोषणा हुई थी और शिमला में की गई इसकी प्रारूप प्रकाशित किया गया था और सितंबर 1905 में उसे सम्राट ने स्वीकृति दी थी और 16 अक्टूबर 1905 को इस बंगाल विभाजन की योजना को लागू किया गया था। बंगाल को दो प्रांतों में बांट दिया गया था। एक तो आप देखेंगे पूर्वी बंगाल और असम प्रांत, दूसरा था पश्चिमी बंगाल। पूर्वी बंगाल का मुख्यालय ढाका बनाया गया था और lieutenant governor sir Andy Fraser को बनाया गया था। और गवर्नर जनरल की कार्यकारी के सैनिक सदस्यों के अधिकारों के प्रश्न पर कर्जन का प्रधान सेनापति किचनर से मतभेद हो गया था, जिसके भारत ने सचिव ने किचनर पर का पक्ष लिया था। इससे असंतुष्ट होकर अगस्त 1905 में लॉर्ड कर्जन ने त्यागपत्र भी दे दिया था। तो ये लॉर्ड कर्जन के समय की घटनाएं हैं। फिर आप देखेंगे लॉर्ड मिंटो द्वितीय आता है। इसका समय रहता है 1905 से 1910 के बीच। और इसके समय में आगा खां और सलीम खां के द्वारा ढाका में 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? 1906 में। किसके नेतृत्व में? और ए आगा खां और सलीम खां के नेतृत्व में, लॉर्ड मिंटो द्वितीय के समय। 1907 में कांग्रेस ने के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया था। इसके शासनकाल में 1907 में अकाल आंग्ल और रूसी प्रतिनिधि मंडलों की बैठक हुई थी। मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन व्यवस्था मार्ली मिंटो सुधार अधिनियम 1909 के द्वारा बनाया गया था। इसी के समय की घटना है। फिर आपका आता है लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, ये 1910 से 1916 के बीच रहता है। इसके समय में ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम भारत आए थे और 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली में एक भव्य दरबार भी आयोजन किया गया था। यहाँ पर बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा की गई थी। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली की स्थानांतरित की गई थी और 1912 में दिल्ली भारत की राजधानी बन गई थी। तो याद रखिए, देखिए 1911 में आप देखेंगे कि बंगाल विभाजन रद्द हो जाता है किसके समय? लॉर्ड हार्डिंग के समय। दिल्ली स्थानांतरित घोषणा करने की राजधानी कब? 1911 में, लेकिन इसे बनाया जाता है 1912 में। 23 दिसंबर कब?
23 दिसंबर 1912 को अगर आप देखें तो लॉर्ड हार्डिंग पर दिल्ली में बम फेंका गया था। इस कांड में भाई बालमुकुंद को फांसी की सजा दी गई थी। और इसी के समय आप देखेंगे 28 जुलाई 1914 को प्रथम विश्व युद्ध भी प्रारंभ हो गया था। और इसी के शासनकाल में फिरोज शाह मेहता ने बॉम्बे क्रॉनिकल और गणेश शंकर विद्यार्थी ने प्रताप का प्रकाशन भी किया था। 1916 में लॉर्ड हार्डिंग को बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का कुलाधिपति भी नियुक्त किया गया था। फिर आता है आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ये आप देखेंगे 1916 से 21 के बीच रहता है। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस का एकीकरण हुआ और मुस्लिम लीग के साथ समझौता भी हुआ था। ये आप देखेंगे लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय ही हुआ था। इसके काल में आप देखेंगे 1917 में नहीं, 1916 में पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। किसके समय में? लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में 1916 में पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। और इसके काल में 1917 में शिक्षा पर सैडरल, सैडलर आयोग का गठन भी किया गया था। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को मॉन्टेग्यू घोषणा नाम से जाना जाता है। और लोक से, लोक सेवाओं की परीक्षा इंग्लैंड और भारत में एक साथ कराने की संस्तुति मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के द्वारा हुई थी। और इसी के काल में आपने देखा होगा 1919 में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था। इसी के काल में 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग अमृतसर हत्याकांड भी हुआ था। खिलाफत आंदोलन और गांधी का असहयोग आंदोलन इसी के समय प्रारंभ होता है। तृतीय अफगान युद्ध भी इसी के समय हुआ था प्रारंभ। फिर आपका आता है लॉर्ड रीडिंग और उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ इक्कीस से 26 के बीच रहता है। 1921 में मोपला विद्रोह इसी के समय हुआ था। 1921 में एम एन रॉय द्वारा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किया गया था। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 1921 में आई थी, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे, क्या देखेंगे इसके समय क्या और क्या हुआ। इसके काल में ही प्रिंस ऑफ वेल्स ने, प्रिंस ऑफ वेल्स ने 1921 में भारत की यात्रा की और इस दिन पूरे भारत में हड़ताल का आयोजन किया गया था। 5 फरवरी 1922 को घटी चौरी चौरा कांड उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के बाद गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन जो चल रहा था ना, इसे वापस ले लिया था। भारत में 1922 से इलाहाबाद में सिविल सेवा परीक्षा की शुरुआत हो चुकी थी, तो ये भी याद रखिएगा। और 1922 में विश्व भारती विश्वविद्यालय ने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। 1923 में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने इलाहाबाद में कांग्रेस के अंतर्गत स्वराज पार्टी की स्थापना की और 1923 के चुनाव में इस दल को मध्य प्रांत और बंगाल में पूर्ण बहुमत मिला था। 1925 में प्रसिद्ध आर्य समाजी राष्ट्रवादी नेता स्वामी सिद्धानंद की हत्या कर दी गई थी। फिर आप देखेंगे लॉर्ड इरविन आता है और ये उन्नीस सौ उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ इकतीस के बीच रहता है।
तीन फरवरी 1928 को आप देखेंगे कि साइमन कमीशन बंबई पहुंचा था इसी के समय, और लाला लाजपत राय की मृत्यु के बदले भारतीय चरमपंथियों द्वारा दिल्ली के असेंबली हॉल में उन्नीस सौ उनतीस में बम फेंका गया था। लाहौर जेल में जतिन दास ने तेरह जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को भूख हड़ताल शुरू की थी और भूख हड़ताल के चौंसठवें दिन तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को उनकी डेथ हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। भूख हड़ताल का कारण भारतीय और अंग्रेज कैदियों के बीच व्यवहार में किया गया जाने वाला भेदभाव था। उन्नीस सौ उनतीस में ही आप देखें कि कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा गया था और 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा हुई थी। और आज भी आप देखते हैं कि 26 जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार किया गया था और 25 जनवरी 1931 को वायसराय इरविन बिना कोई शर्त के उन्हें इरविन समझौता हुआ था और उन्हें रिहा कर दिया गया था। 12 नवंबर 1930 को लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन भी हुआ था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन, इस सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। और फिर आप देखेंगे 4 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किया गया और साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया गया था। फिर आप देखेंगे लॉर्ड वेलिंगटन आते हैं और इनके समय में लंदन में 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 तक द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होता है और इस सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग लिया था। कांग्रेस का प्रतिनिधित्व गांधी जी कर रहे थे। और दूसरे गोलमेज सम्मेलन की असफलता के बाद गांधी जी ने 3 जनवरी 1932 को दोबारा सब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया था। ठीक है, फिर आप देखेंगे 16 अगस्त 1932 को रैमजी मैकडोनाल्ड ने विवादास्पद सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की थी और इसके अनुसार दलितों को हिंदुओं से अलग मानकर उन्हें अलग प्रतिनिधित्व देने को कहा गया था और दलित वर्गों के लिए अलग निर्वाचन मंडल का प्रावधान किया गया था। और इससे गांधी जी बहुत दुखी हुए और उन्होंने इसे हटाने के लिए आमरण उपवास प्रारंभ किया था। अंत में एक समझौता हुआ जिसे पूना समझौता कहते हैं और इसमें दलित वर्गों के साधारण वर्गों में ही सीटों का आरक्षण किया गया था। पूना समझौता 24 सितंबर 1932 को हुआ था, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे 17 नवंबर से 24 दिसंबर 1932 तक लंदन में तृतीय गोलमेज सम्मेलन चलता है। इसमें कांग्रेस में भाग नहीं लिया था कांग्रेस की तरफ से किसी ने। बिहार में चौंतीस उन्नीस सौ चौंतीस में भयंकर भूकंप आया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 बीसी के समय पा, पास हुआ। लॉर्ड वेलिंगटन ने कांग्रेस के बंबई अधिवेशन 1915 में हिस्सा लिया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता सर सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा ने की थी। कहाँ हुआ था? बंबई में। फिर आप देखें लॉर्ड लिनलिथगो आता है, ये 1936 से 1943 तक रहता है। 1936 से उन्नीस सौ उन्नीस सौ तैंतालीस तक। और इसके समय में पहली बार चुनाव करवाए गए थे। पहली बार क्या कराए गए थे? चुनाव करवाए गए थे।
और कांग्रेस ने 11 में से 8 प्रांतों, जिसमें बॉम्बे, मद्रास, बिहार, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, उड़ीसा, उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत, असम में अपनी सरकारें बनाई थी। प्रथम छह प्रांतों में कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत मिला था और बंगाल, असम, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और पंजाब और सिंध में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था। ठीक है, और 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो जाता है और ब्रिटिश सरकार ने बिना भारतीयों से पूछे भारत को भी युद्ध में झोंक दिया और कांग्रेस ने इसका विरोध किया, नारा दिया कि ना कोई भाई ना कोई पाई। इसमें इसमें इसने अपने द्वारा शासित प्रांतों के सभी मंत्रिमंडलों से त्यागपत्र दे दिया। अब आप देखिए सरकारें गठित होने का मतलब क्या है, जब हमारी तो कोई हमारी राय ही नहीं ली जा रही है। एक मई उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक नाम की एक नई पार्टी बनाई थी। एक मार्च 1940 में लीग के लाहौर अधिवेशन में पहली बार पाकिस्तान की मांग की गई थी और इस प्रस्ताव का प्रारूप सिकंदर हयात खान ने बनाया था और फजलुल हक ने प्रस्तुत किया था। खलीकुज्जमा ने उसका समर्थन किया था। तो याद रखिए मार्च 1940 में लीग ने लाहौर अधिवेशन में पहली बार पाकिस्तान की मांग की थी। और 8 अगस्त 1940 को आपने देखा होगा कि अगस्त प्रस्ताव अंग्रेजों के द्वारा लाया गया था। फिर आप देखेंगे मार्च 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आता है और कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने क्रिप्स प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आज़ाद क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे। 9 अगस्त 1942 को कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ कर दिया। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी आप लोग जानते हैं। और आप देखेंगे 1943 में बंगाल में भयानक अकाल भी पड़ा था, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आपके लॉर्ड वेवेल आते हैं, ये 1944 से 1947 तक रहते हैं। वायसराय वेवेल ने 25 जून 1945 को शिमला में एक सम्मेलन किया और इस सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व का नेता कौन कर रहे थे? अबुल फजल का, माफ करिए, अबुल कलाम आजाद। और गांधी जी ने सम्मेलन में भाग नहीं लिया था और यह भी शिमला में उपस्थित रहे। और सम्मेलन के दौरान मुस्लिम लीग द्वारा यह शर्त रखी गई कि वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्त होने वाले सभी मुस्लिम सदस्यों का चयन वह स्वयं करेगी। मुस्लिम लीग यह अड़ियल रूप 14 जुलाई तक बना रहा और वेवेल 14 जुलाई 1945 को सम्मेलन की विफलता की घोषणा कर दी इन्होंने। 1945 में बनी क्लीमेंट एटली की अध्यक्षता वाली लेबर पार्टी की सरकार द्वारा की गई प्रथम कार्यवाही के अंतर्गत भारत में आम चुनाव करवाए गए और दिसंबर 1945 में घोषित चुनाव परिणामों में केंद्रीय विधानसभा और प्रांतीय विधानसभा मंडलों में कांग्रेस के पर्याप्त बहुमत मिला था। केंद्रीय विधानसभा में कांग्रेस को निर्वाचन क्षेत्रों में इक्यावन इक्यानवे परसेंट प्रतिशत मत मिले थे। मुस्लिम लीग सभी मुस्लिम सीट जीत ली थी। प्रांतीय विधानमंडल में कांग्रेस बंबई, मद्रास, संयुक्त प्रांत, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रांत में पूर्ण बहुमत मिला था। मुस्लिम लीग को बंगाल और सिंध में बहुमत मिला था। पंजाब में कांग्रेस अकालियों और यूनियनिस्टों पार्टी की साझा सरकार बनी थी।
तो आप देखते हैं बहुमत नहीं मिलता है तो उस समय भी होता था ऐसा। कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आया था और इस मिशन के सदस्य Stafford Cripps, Pethick Lawrence, Pethick Lawrence Lawrence और ए वी अलेक्जेंडर साहब थे। 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रधानमंत्री Lord Clement Attlee Labour Party के हाउस ऑफ कॉमन्स में यह घोषणा जून 1948 तक प्रभु सत्ता भारतीयों के हाथों में दी जाएगी, आज़ादी कर, आज़ाद कर दिया जाएगा। फिर आप देखेंगे लॉर्ड माउंटबेटन आते हैं, मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से जून 1948 तक रहते हैं। सत्ता हस्तांतरण के लिए 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन को बनाया गया और 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना घोषित की गई। इसमें भारत विभाजन शामिल था। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, कुछ तो याद रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। और इसमें आप देखेंगे 4 जुलाई, इस 4 जुलाई को जरूर याद रखिएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में इटली द्वारा भारतीय स्वतंत्रता विधेयक प्रस्तुत किया गया और जिसे 18 जुलाई को स्वीकृति मिली थी। और विधेयक के अनुसार भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र राष्ट्र की घोषणा की गई थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को स्वतंत्र कर दिया गया था। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। और स्वतंत्र भारत की प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर की पूछे तो याद रखिए थे जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन और स्वतंत्र भारत का प्रथम और अंतिम भारतीय भारतीय पूछ रहा है गवर्नर जनरल जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अंग्रेजों, अब देखिए ये आप देखेंगे कि अंग्रेजों अंग्रेजों अंग्रेजी शासन के विरुद्ध महत्वपूर्ण विद्रोह हुए, इन्हें भी याद रखिए। इनसे क्वेश्चंस आप देखते हैं कि आप हर बार पूछता है। ये आंदोलन हो गए, प्रभावित क्षेत्र हो गए, संबंधित नेता नेतृत्वकर्ता हो गए और ये समय पीरियड हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग सन्यासी विद्रोह की बात करते हैं। ये बिहार बंगाल में हुआ था और इसके नेतृत्व करता रहे थे केना सरकार और दूसरे थे आप देखेंगे द्रिजी नारायण। ठीक है, ये कब की बात है? अठारह सौ, सत्रह सौ साठ और अठारह सौ के बीच की बात है। फिर आप देखेंगे फकीर विद्रोह हुआ था, ये बंगाल में हुआ था। इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? मजनून शाह और चिराग अली। ये सत्रह सौ छिहत्तर सतहत्तर की बात है। पहाड़िया विद्रोह ये बिहार में भागलपुर में हुआ था। तिलका मांझी इसके नेतृत्वकर्ता थे, उन्नीस सौ उन्यासी की बात है। चुआरो विद्रोह ये बागोड़ा बंगाल में हुआ था। ये करणगढ़ की रानी शिरोमणि व दुर्जन सिंह इसके नेतृत्वकर्ता थे, सत्रह सौ अंठानवे में हुआ था। चेरो विद्रोह ये झारखंड पलामू में हुआ था, भूषण सिंह इसके नेतृत्वकर्ता थे, अठारह सौ की बात है। पौलीगरा का विद्रोह तमिलनाडु में हुआ था, बीपी बीर पी कट्टावामान इसके नेतृत्वकर्ता थे, सत्रह सौ निन्यानवे और अठारह सौ एक के बीच हुआ था। फिर आप देखेंगे ये बेला टम्पी विद्रोह ये टेवनकोर में हुआ था, मेलू थम्पी इसके नेतृत्व करता थे, 1808-9 के बीच की बात है। भील विद्रोह ये पश्चिमी घाट में हुआ था, सेवाराम इसके नेतृत्व करता थे, 1825-31 के बीच। रामोसी विद्रोह ये पश्चिमी घाट में चित्तर सिंह इसके नेतृत्व करता थे और 1822-29 के बीच है बात है। पागलपंथी विद्रोह ये असम में हुआ था, टीपू इसके नेतृत्व करता थे, 1825-27 के बीच की बात है। अहोम विद्रोह ये असम में हुआ था, गोमधर कुंवर इसके नेतृत्व कराता थे, 1828 की बात है। बहाबी आंदोलन बिहार उत्तर प्रदेश में हुआ था, सैयद अहमद तुती मीर इसके नेतृत्व करता थे, 1831 की बात है। कोल आंदोलन छोटा नागपुर में हुआ था झारखंड में, गोमधर कुंवर इसके क्या थे नेतृत्व कर रहा, 1831-32 की बात है। भूमिज विद्रोह ये झारखंड रांची में हुआ था, गंगा नारायण हंगामा इसके नेतृत्व करता थे, उन 1832 की बात है। खासी विद्रोह असम में हुआ था, तीरथ सिंह इसके नेतृत्व करता थे, 1833 की बात है। कंद विद्रोह उड़ीसा में हुआ था, चक्क बिसोई इसके नेतृत्व करता थे और 1837 की बात है। तो इन इन आंदोलनों को जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर आपका फराइजी आंदोलन ये बंगाल में हुआ था, सरियातुल्ला टुट्टू और मियाँ इसके क्या थे नेतृत्व करा, 1838-48 के बीच हुआ था। नील विद्रोह बंगाल बिहार में तीरोत तीरोत सिंह इसके नेतृत्व करता थे, अठारह सौ चौवन बासठ के बीच। संथाल विद्रोह बंगाल बिहार में हुआ था, सिद्धू कानू इसके नेतृत्व करता थे, अठारह सौ पचपन छप्पन की बात है। मुंडा विद्रोह ये झारखंड में हुआ था, बिरसा मुंडा के नेतृत्व में, अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ की बात है। पाइका विद्रोह उड़ीसा में हुआ था, बख्शी जगबंधु इसके नेतृत्व करता थे, अठारह सौ सत्रह पच्चीस की बात है। नील आंदोलन बंगाल में हुआ था, दिगंबर इसके नेतृत्व करता थे, अठारह सौ उनसठ साठ की बात है। पावना विद्रोह ये पावना बंगाल में हुआ था, ईशान चंद्र राय और शंभूपाल इसके नेतृत्व करता थे, अठारह सौ तिरपन अठारह सौ तिहत्तर छिहत्तर की बात है। दक्कन विद्रोह महाराष्ट्र में हुआ था, अठारह सौ चौहत्तर पचहत्तर की बात है। मोपला विद्रोह ये मालाबार केरल के में हुआ था, अली मुसलियार इसके नेतृत्व करता थे, उन्नीस सौ बीस बाईस की बात है। कूका आंदोलन ये पंजाब में हुआ था, भगत जवाहरलाल इसके नेतृत्व करता थे। रंपाओं का विद्रोह आंध्र प्रदेश में हुआ था, सीताराम राजू इसके नेतृत्व करता थे, अठारह सौ उन्यासी से उन्नीस सौ बाईस के बीच होते रहे। ताना भगत आंदोलन बिहार में जतरा भगत इसके नेतृत्व करता थे, उन्नीस सौ चौदह की बात है। तिभागा आंदोलन बंगाल में हुआ था, कंपाराम सिंह और भवन सिंह इसके नेतृत्व करता थे, उन्नीस सौ छियालीस की बात है। तेलंगाना आंदोलन ये आंध्र प्रदेश में हुआ था, उन्नीस सौ कब की बात है, उन्नीस सौ छियालीस की बात है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग अब।
तिलका मांझी ने भागलपुर के प्रथम कलेक्टर, क्या कलेक्टर कौन होता था कलेक्टर उस समय? आज जो कलेक्टर देखते हैं अंग्रेजों की ही देन है कलेक्टर शब्द, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, रखोगे या नहीं रख पाओगे, और रखना चाहिए वैसे। तो तिलका मांझी ने भागलपुर के प्रथम कलेक्टर अगस्टस क्लेवलैंड को सत्रह सौ चौरासी में तीर और धनुष से जख्मी कर दिया था, जिससे उसकी मृत्यु हो गई थी। इसी कारण उसे गिरफ्तार करके अठारह सत्रह सौ पचासी में भागलपुर के बीच चौराहे पर बरगद के पेड़ से लटकाकर फांसी दे दी गई थी। भागलपुर से राजमहल के बीच का क्षेत्र जो दामन एक ओह के नाम से जाना जाता है, संताल बहुत क्षेत्र था और गैर आदिवासियों और गैर अंग्रेजों के अत्याचार से तंग आकर यहाँ के संथालों ने अपने आप को संगठित कर लिया था। संता संथालों को उत्पीड़ित करने का कार्य भगनाडीह गांव के चोलो संथाल ने किया था। चार पुत्र सिद्ध, कान्हो, चांद और भैरव ने किया था। सिद्धू ने अपने आप को ठाकुर का अवतार घोषित किया था। जुलाई अठारह सौ आप देखिए पचपन में संताल विद्रोह प्रारंभ होता है और सशस्त्र विद्रोह के प्रारंभ देसी नामक स्थान में अत्याचारी दरोगा महेश लाल की हत्या कर दी गई थी। और बिरसा मुंडा का जन्म 15 नवंबर 1875 को पलामू जिले के तमाम तमान जिले निकट उली हातू नामक गांव में हुआ था। अठारह सौ पंचानवे में बिरसा ने अपने आप को ईश्वर का दूत घोषित किया था। उड़ीसा के कंद आदिवासियों के बीच मारी मारी यह प्रथा मानव बलि प्रथा का प्रचलन था। तो आप समझ सकते हैं इंसानों की बलि दी जाती थी। फिर आप देखेंगे भगत जवाहर मल के शिष्य राम सिंह ने अठारह सौ बहत्तर में अंग्रेजों का कड़ाई से सामना किया था और बाद में इन्हें कैद कर रंगून भेज दिया गया था, जहां अठारह सौ पचासी में इनकी डेथ हो गई थी। अब आप देखिए अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति जो हुई, इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल आते हैं। अब ऐसा कोई साल नहीं मिलेगा जब आपके सवाल ना आए, समझ रहे हैं क्या है, सवाल ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं कहाँ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति देखते हैं। और अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के बारे में बात करें तो अठारह सौ छप्पन में अंग्रेजों ने पुरानी बंदूक ब्राउन बेस के स्थान पर नई एनफील्ड राइफल का प्रयोग करना करने का निर्णय लिया। और इसके लिए जो कारतूस प्रयोग होते थे उन्हें राइफल में भरने से पहले मुंह से खोलना पड़ता था और इन कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया था। यह चर्बी वाला कारतूस ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण बना था। और याद रखिए एक बात और आपको बताता हूँ, अभी अगर आप लोगों ने पुराने ज़माने की बंदूकें देखी होंगी, आपकी अगर गांव से कहीं रखी हो तो देखना, उसमें मुंह से काट के अभी भी अगर आपको घालना है तो उसे मुंह से काट के कारतूस उसका लगाना पड़ता है। तो वही आप कह सकते हैं कि उस समय था। और आप सभी जानते हैं गाय हिंदुओं में पवित्र क्या था, पवित्र माना जाता है और सुअर को मुस्लिमों में दोनों लोगों की भावनाएँ आहत हुई और आंदोलन की क्रांति की शुरुआत हो गई। 19 मार्च अठारह को मंगल पांडे नामक एक सैनिक ने बैरकपुर में गाय की चर्बी मिले कारतूसों को मुँह से काटने से स्पष्ट मना कर दिया। उसके बाद उसे गिरफ्तार करके 8 अप्रैल अठारह को उसे फांसी दे दी गई। मंगल पांडे का संबंध चौंतीसवां बंगाल नेटिव इन्फेंट्री से था, बीएनआई से। इसे भी याद रखिए। आप सोचिए, आपने विरोध किया, आपको फांसी दे दी गई, तो वो विद्रोह बढ़ेगा ही और लोग भी तो होंगे, तो ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और फिर आप देखेंगे 10 मई अठारह के दिन मेरठ की पैदल टुकड़ी 20 एनआई ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कर दी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री पारम स्टेल स्टैन थे, लिबरल थे। और अंग्रेजी भारतीय सेना का निर्माण 1748 में प्रारंभ हुआ। उस समय मेजर स्टेंजर लॉरेंस को अंग्रेजी भारतीय सेना का जनक भी पुकारा जा गया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की असफलता के उपरांत सेना में अंग्रेजी सैनिकों और पदाधिकारियों की पदाधिकारियों की संख्या में वृद्धि की गई। बंगाल की सेना में भारतीयों और अंग्रेजों के सैनिकों का अनुपात दो अनुपात एक था और बंबई में मद्रास की सेनाओं में आप देखेंगे ये पाँच अनुपात दो रख दिया गया था। अठारह सौ सत्तावन के मामले की जांच के लिए पील कमीशन नियुक्त की गई थी, ये भी याद रखिएगा। बिहार, अवध और अन्य उन स्थानों के व्यक्तियों को जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था, गैर लड़ाकू घोषित कर दिया गया। सेना में उनकी संख्या कम कर दी गई। सिख, गोरखा, पठानों को जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दबाने में अंग्रेजों की मदद की थी, लड़ाकू जातियां घोषित की गई और उनकी बड़ी संख्या में सेना में भर्ती की गई। और आप भी जानते हैं कि आज समय अगर आप लोग सरकार का साथ देते हैं, अगर सरकार झूठ काम भी कर रही है तो आपको इनाम दिया जाता है। तो उस समय अंग्रेजों का जो साथ दे रहा था उन्हें इनाम मिल रही थी। भारतीय भारतीयों को सेना में ऊंचे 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 से ऊंचा पद होने वाला पद सूबेदार था, हुआ करता था। और ह्यूरोज ने लक्ष्मीबाई की वीरता से प्रभावित होकर कहा था कि क्रांतियों में एक अकेली मर्द है रानी लक्ष्मीबाई। आप देखते होंगे सिंधिया घराने ने भी उस समय इनका साथ दिया था अंग्रेजों का। और आज भी आप लोग स्पेशल बुक्स उठा के देखिए, शायद ये शब्द मुझे लगता है कि बुरा लगेगा सिंधिया को चाहने वालों को। साफ शब्द लिखा हुआ है, सिंधिया गद्दार था। और आप सोचिए कि आज हम लोग उनके सामने नतमस्तक हो जाते हैं, किनके? रानी लक्ष्मीबाई के, पूछते हैं हम लोग उन्हें। और सिंधिया को आप देखिए, आज भी आप देखिए खुले शब्दों से उपयोग किया जाता है। और अभी तो आप देखिए सिंधिया के जो वारिस हैं उन्हें रानी लक्ष्मीबाई की समाधि पर जाना पड़ा, समझ रहे हैं? तो अब देखिए इतिहास कभी माफ नहीं करता है, जो हम जैसा करते हैं वो शायद अभी अच्छा हो सकता है, लेकिन इतिहास में मूल्यांकन बिल्कुल एक तरह से न्यूट्रल होकर के देखा जाता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में इतिहासकारों का मत था, ये मत है और इतिहासकार, यह भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, ये किसने कहा था? वी डी सावरकर ने। ये कथन कई बार आ जाता है आपका क्वेश्चन के रूप में। यह राष्ट्रीय विद्रोह था, ये डीजी रायली ने कहा था। यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था, सर जॉन लॉरेंस और सीले ने कहा था। यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू और मुसलमानों का षड्यंत्र था, जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कहा था। बर्बरता और सभ्यता के बीच युद्ध था, टी आर होम्स ने कहा था। यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था, ये एल ई आर रीज ने कहा था। इन्हें याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति जो हुई, इसके प्रमुख केंद्र क्या रहे हैं, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आते रहे हैं। तो ये दिल्ली केंद्र हो गया, भारतीय नायक हो गए, विद्रोह की स्थिति हो गई, ब्रिटिश नायक हो गया और तिथि यानी कि विद्रोह दबाने वाला हो गया ये, और विद्रोह दबाने की डेट हो गई आपकी, ठीक है। जैसे दिल्ली की अगर बात करें तो यहाँ आप देखेंगे बहादुर शाह जफर थे और वक्त खां थे, सैन्य नेतृत्व कर रहे थे। ये ग्यारह बारह मई अठारह सौ सत्तावन की बात है। निकलसन मारा गया था इसमें और हडसन कैंपल, हडसन ने इसने इस विद्रोह को दबाने में एक तरह से वाला था। इक्कीस सितंबर अठारह सौ सत्तावन की बात है। कानपुर की बात करें तो नाना साहब यहाँ के नेतृत्व कर रहे थे, धुंधु पंत इसने कहते, तात्या टोपे सैन्य नेतृत्व कर रहे थे। और ये पांच जून अठारह सौ सत्तावन की बात है। कैंपबेल ने यहाँ दबाया था छह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। लखनऊ में आप देखेंगे बेगम हजरत महल मोहम्मदी खातून ये नेतृत्व करता थी यहाँ, चार जून अठारह सौ सत्तावन की बात है। हेनरी लॉरेंस मारा गया था और कैंपबेल ने इस आंदोलन को दबाया था, ब्रिटिश नायक, नायक था। मार्च अठारह सौ अट्ठावन की बात है। झांसी की बात करें तो रानी लक्ष्मीबाई, जून अठारह सौ सत्तावन की बात है। ह्यूरोज ने इन्हें यहाँ पे दबाने वाला ब्रिटिश नायक था, तीन अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को। इलाहाबाद लियाकत अली थे यहाँ के नेतृत्वकर्ता अठारह सौ सत्तावन में। लॉर्ड नील, माफ करिए कर्नल नील, यहाँ विद्रोह दबाने वाले ब्रिटिश नायक थे अठारह सौ अट्ठावन में। जगदीशपुर एक कुंवर सिंह यहाँ के नेतृत्व करता अगस्त उन्नीस अगस्त अठारह सौ सत्तावन की बात है। विलियम टेलर विसेंट आयर इसके दबाने वाले ब्रिटिश नायक थे और अठारह सौ अंठावन की बात है। बरेली खान बहादुर खां अठारह सौ सत्तावन में हडसन ने यहाँ के विद्रोह को दबाया था अठारह सौ अंठावन में। फैजाबाद मौलवी अहमद उल्लाह अठारह सौ सत्तावन में कर्नल नील यहाँ दबाने वाले थे और अठारह सौ अंठावन में। फतेहपुर अजीमुल्लाह ये अठारह सौ सत्तावन की बात है। जनरल रेनर्ड ने इस आंदोलन को दबाने में ब्रिटिश नायक थे अठारह सौ अंठावन में। तात्या टोपे के वास्तविक नाम कई बार पूछ लेता है, रामचंद्र पांडु पांडुरंग थे। इन तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग। अठारह अप्रैल अठारह सौ उनसठ को शिवपुरी में अंग्रेजों द्वारा इन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। बेगम हजरत महल का जन्म अठारह सौ बीस में और इनकी मौत होती है, मृत्यु होती है अठारह सौ नवासी में नेपाल में। उन्हें काठमांडू के जामा मस्जिद मैदान में दफनाया गया था। तो ये भी याद रखिएगा, इस क्रांति से क्वेश्चन जरूर आपकी परीक्षाओं में एक नए क्वेश्चन आता है। फिर आप देखेंगे भारत का स्वतंत्रता संघर्ष होता है, इस पर भी बात कर लेते हैं, महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं जुड़े हुए। तो अंग्रेज, पहला अंग्रेजी विरोधी संघर्ष सन्यासियों के द्वारा शुरू किया गया था। पहला, पहला अंग्रेज विरोधी संघर्ष सन्यासियों के द्वारा शुरू किया गया था और सन्यासी विद्रोह का उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में आपको देखने को मिलेगा। अठारह सौ सतासी में दादा भाई नौरोजी ने इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति की स्थापना की थी। भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने इंग्लैंड में। अठारह सौ सत्तावन सतासी में बेटे के बाद ब्रिटिश सरकार का रूप कांग्रेस के प्रति कठोर होता गया। नौरोजी, दादा भाई नौरोजी दत्त और वाचा ने धन निकास का सिद्धांत प्रतिपादन किया था। दादा भाई नौरोजी ने धन का पलायन सिद्धांत का वर्णन किया था अपनी पुस्तक poverty and un-British rule in India. एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, ठीक है, और इनकी पुस्तक को भी आप लोग याद रखिएगा। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय थे दादा भाई नौरोजी। उन्होंने लिबरल पार्टी के उम्मीदवार के रूप में फेंसबरी से अठारह सौ बानवे में चुनाव जीता था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की थी और बंगाल विभाजन के विरोध में 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हुआ था। इस दिन पूरे बंगाल के सो में शोक दिवस मनाया गया था। स्वदेशी आंदोलन में वंदे मातरम, विभाजन नहीं चाहिए एवं बंगाल एक है आदि नारे लगाए गए थे। कांग्रेस पर कुछ विशेष टिप्पणियां भी कई लोगों ने की। डफरिन ने डफरिन ने कहा कि कांग्रेस केवल सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है। कर्जन ने कहा था कि कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है। अरविंद घोष ने कहा था कांग्रेस क्षय रोग से मरने की मरना मरने ही वाली है। बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं। ठीक है, तो ये कांग्रेस पर कुछ लोगों ने टिप्पणियां भी की थी। स्वदेशी आंदोलन को का विचार सर्वप्रथम कृष्ण कुमार मित्र के पत्र संजीवनी में 1905 में प्रस्तुत किया गया था। आंध्र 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 के डेल्टा इलाके में स्वदेशी आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना गया था। 1906 में कलकत्ता में हुए कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करते हुए दादा भाई नौरोजी ने पहली बार स्वराज की मांग की थी। 1906 में स्वदेशी आंदोलन चलाने के तरीके को लेकर कांग्रेस 1907 में सूरत अधिवेशन में उग्रवादी जो गर्म दल के थे और उदारवादी जो नरम दल के थे, इन दलों में विभाजित हो गई थी कांग्रेस 1907 में। इस सम्मेलन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस कर रहे थे, ये भी याद रखिएगा। स्वदेशी आंदोलन के अवसर पर ही रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना प्रसिद्ध गीत आमार सोनार बंगला, बाद में यह गीत आप सभी जानते हैं बंगाल का, बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत बना, इसकी लिखा था इसे। बाल गंगाधर तिलक पहले कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने देश के लिए कई बार जेल यात्रा की और अठारह सौ सत्तानवे में गुज राजद्रोह के आरोप में 18 महीने कारावास हुई थी। फिर 1908 में राजद्रोह के आरोप में 6 वर्ष की कारावास हुई। 1908 से लेकर 1914 तक बर्मा के मंडले जेल में ये रहे, 6 वर्ष काटने पड़े थे इन्हें। प्लेग के समय ज़्यादातियों ने प्रभावित होकर पूना के चापेकर बंधुओं दामोदर दामोदर और बालकृष्ण ने प्लेग अधिकारी रैंड और ईयर्स्ट की हत्या कर दी थी। अठारह सौ तिरानवे का वर्ष, एक इससे जुड़े कोई पॉइंट है इन्हें भी याद रख लीजिएगा, हो सकता है कि इससे क्वेश्चन आपसे पूछा जाए।
अठारह सौ तिरपन में स्वामी विवेकानंद अठारह सौ ये देखेंगे अठारह सौ अमेरिका के शिकागो नगर पहुंचे थे। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है कि अमेरिका के शिकागो में कब गए थे स्वामी विवेकानंद? अठारह सौ तिरपन में। वहाँ जो सितंबर में अठारह सौ तिरानवे में वहाँ हो रही धर्म संपद में धर्म जो सर्वधर्म धर्म सम्मेलन था ना संसद, इसमें भाग लिया था और उन्हें दो मिनट बोलने का समय दिया गया था। जैसे ही उन्होंने अपने वक्तव्य का संबोधन अमेरिका के भाइयों और बहनों के साथ शुरू किया तो तालियों की गड़गड़ाहट ने न केवल उन्हें बल्कि भारत को विश्व के सर्वोच्च देशों में लाकर खड़ा कर दिया था। उन्हें तूफानी हिंदू कहा जाने लगा था उस समय के बाद। अठारह सौ तिरानवे में चौदह वर्ष के बाद योगीराज अरविंद घोष की भारत भूमि पर वापसी हुई। अठारह सौ तिरानवे में उन्होंने एक लेखमाला न्यू लैम्प फॉर ओल्ड प्रकाशित किया था। सोलह नवंबर अठारह सौ तिरानवे को एनी बेसेंट भारत आई। वे बनारस शहर में रहने लगे। उन्होंने भारतीयों से कहा कि मैं हृदय से तुम्हारे साथ हूँ और संस्कृति से भी मैं तुम्हें लो तुम्ही लोगों में से एक हूँ। एनी बेसेंट आप लोग देखते हैं अंग्रेज पहली पहली महिला अध्यक्ष थी ये। अठारह सौ तिरानवे महात्मा गांधी अब्दुल्ला सेठ नामक व्यापारी के मुकदमे दक्षिण अफ्रीका चले गए थे। क्रांतिकारी गतिविधियों की दृष्टि से अठारह सौ तिरपन का वर्ष महत्वपूर्ण रहा। नासिक में चापेकर बंधुओं ने एक गुप्त संस्था society for the removal of obstacles to the Hindu religion स्थापित की थी। ठीक है, बंगाल में क्रांतिकारी विचारधारा को वरिष्ठ वरिंद कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने फैलाया था। उन्नीस सौ पाँच में आप देखेंगे वारिंद कुमार घोष ने वारिंद कुमार घोष ने क्या किया, इन्होंने भवानी मंदिर नाम की पुस्तिका लिखी थी जिसमें क्रांतिकारी क्रांतिकारी जो भी थे उन्हें इकट्ठित करने के लिए केंद्र बनाने के लिए जानकारी दी गई थी। और उन्नीस सौ छह में इन दोनों ने मिलकर युगा युगांतर या युगांतर नामक समाचार पत्र का प्रकाशन भी किया था। बंगाल में पी मित्रा ने अनुशीलन समिति का गठन किया था जिसमें जिसका उद्देश्य था खून का बदला खून। तो ये भी कई बार पूछ लेता है अनुशीलन समिति का गठन किसने किया था? पी मित्रा ने। अनुशीलन समिति की कितनी शाखाएं थी? अनुशीलन अनुशीलन समिति की शाखाएं पाँच सौ शाखाएं खोली गई थी। कितनी? पाँच सौ शाखाएं। अनुशीलन समिति ने हेमचंद दास कानूनगो हेमचंद दास कानूनगो को पेरिस भेजा, जिसमें रूसी क्रांतिकारी निकोलस सैन फ्रांसिस्को फ्रांसिस्को सा फ्रांसिस्की ने बम बनाना सीखा था इन्होंने। महाराष्ट्र में विनायक दामोदर सावरकर ने उन्नीस सौ चार में आपने देखा होगा अभिनव भारत नामक संस्था का गठन किया था। अगर आपसे पूछे कि अभिनव भारत नामक संस्था का गठन किसने किया था? विनायक दामोदर सावरकर ने। ठीक है, अभिनव भारत संगठन के सदस्य पी एन बापट बम बनाने की कला सीखने के लिए पेरिस गए थे। ठीक है, महाराष्ट्र में क्रांतिकारी आंदोलन उभारने के लिए का श्रेय तिलक के पत्र केसरी मराठी में जो था इसे भी जाता है। तिलक ने अठारह सौ तिरानवे में गणपति और अठारह सौ बानवे पंचानवे में तिलक ने अठारह सौ तिरानवे में तो आपका गणपति उत्सव मनाना प्रारंभ किया और अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किया था। ठीक है, और वैलेंटाइन सिरोले ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा था, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। महाराष्ट्र से महत्वपूर्ण क्रांतिकारी पत्र काल का संपादक परांजपे ने किया था। और प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर के जज किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयत्न किया। गलती से बम कैनेडी की गाड़ी पर गिरा था, जिसमें दो महिलाएं प्रेंगले की पत्नी और बेटी की मृत्यु हो गई थी। चाकी ने आत्महत्या कर ली थी और खुदीराम बोस लगभग 18 वर्ष की अवस्था में 11 अगस्त 1908 को फांसी दे दी गई थी इन्हों इन्हें। ठीक है, और खुशीदारा खुशी खुदीराम बोस की अगर बात करें तो अठारह सौ नवासी में इनका जन्म हुआ था हबीबपुर उत्तर प्रदेश में, हबीबपुर माफ करिए जिला मेदिनीपुर पश्चिम बंगाल में। पकड़ने वाले पुलिस का नाम था फतेह सिंह और शिव प्रसाद मिश्रा। खुदीराम बोस के मुकदमे जज की बात करें तो ये थे, इनका नाम क्या था? इनका नाम था कर्ण डफ। सरकारी वकील थे मानोद मानोद व विनोद मजूमदार। खुदीराम बोस की ओर से वकील थे कालिदास बोस। फांसी की तारीख थी 11 अगस्त 1908। एक हाथ में गीता लेकर खुदीराम बोस फांसी के तख्ते पर जा खड़े थे। तो उस समय आप सोचिए कि इतने शक्तिशाली, इतने निर्णय लोग हुआ करते थे, देश से प्रेम करते थे, और उन्हीं की बदौलत है कि आज हम लोग खुली आज़ादी की सांसें ले पा रहे हैं। खुदीराम बोस बंगाल के क्रांतिकारियों के युगांतर दल के सक्रिय सदस्य थे। युगांतर दल के नेता बारिंद्र कुमार घोष थे। 1905 में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने India Indian home rule society की स्थापना की थी। श्यामजी कृष्णा वर्मा को क्रांतिकारियों का पिता भी कहा जाता है। 30 दिसंबर 1906 को ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खां के नियंत्रण में सम्मेलन हुआ और नवाब बक्का वकारुल मुल्क इसके अध्यक्ष थे और इसी सम्मेलन में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की का उदय हो गया था। लीग का संविधान 1907 में कराची में बना था और इस संविधान के अनुसार अधिवेशन 1908 में अमृतसर में हुआ था, जहां आगा खां उस इसका अध्यक्ष बने थे और मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन भी किया था। भीकाजी रुस्तम कामा भारतीय मूल के फ्रांसीसी नागरिक थे, जो जर्मन के स्टुटगार्ट शहर में 22 अगस्त 1907 को आयोजित सातवीं अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस में तिरंगा फहराने के लिए जानी जाती हैं। और इनके माता पिता फारसी थे। इन्होंने दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव के रूप में काम किया था। 1 जुलाई 1909 को मदन लाल ढींगरा ने विलियम कर्जन वाइली को गोली मारकर हत्या कर दी थी और 16 अगस्त 1909 को मदन लाल ढींगरा को मृत्युदंड दिया गया था। 21 दिसंबर 1909 को अनंत कन्हरे ने जैक्सन को गोली मार दी थी। तो आप सोचिए कि उस समय खून का बदला खून से लिया जा रहा था।
वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में दिल्ली में भव्य दरबार का आयोजन किया था। इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज पंचम और मैरी के स्वागत में किया गया था। इस दरबार में निम्न घोषणाएं की गई थी। कौन कौन? एक तो बंगाल विभाजन को रद्द करने की और बंगाली भाषा क्षेत्रों को मिलाकर अलग एक प्रांत बनाने की, बिहार अलग राज्य बनाओ जिसमें उड़ीसा भी शामिल था, राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की गई थी। 1912 में दिल्ली भारत की राजधानी बनती है। फिर आप देखेंगे 23 दिसंबर 1912 को रास रास बिहारी बोस ने दिल्ली में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका और इसके परिणाम स्वरूप तेरह व्यक्ति गिरफ्तार किए गए थे। इसमें थे मास्टर अमी अमीचंद, दीनानाथ, अवध बिहारी लाल और बालमुकुंद, बसंत कुमार विश्वास, हनुमंत सहाय और बलराज। दीनानाथ दबाव में आकर सरकारी गवाह बन गए थे। मास्टर अमी अमीचंद, अवध बिहारी लाल और बाल मुकुंद बसंत कुमार विश्वास को फांसी दे दी गई थी। तो उस समय भी आप देखें कि लोग डर जाते थे कुछ। एक नवंबर 1913 में अनेक भारतीयों ने लाला हरदयाल के नेतृत्व में सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की थी। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। सोहन सिंह भाकना इसके प्रथम अध्यक्ष थे। लाला हरदयाल और इसके प्रथम मंत्री थे। काशीराम कोषाध्यक्ष चुने गए थे। एक नवंबर 1913 को गदर अखबार का पहला अंक भी प्रकाशित किया गया था जो उर्दू में था। 9 दिसंबर 1913 को यह गुरुमुखी में छपने लगा। इसके प्रत्येक अंक के पहले पृष्ठ पर छपता था अंग्रेजी राज का कच्चा चिट्ठा। और कोमा कोमा गाता मारू जापानी जहाज को बाबा गुरुदत्त सिंह, ये कोमा गाता मारू घटना भी आप लोगों ने सुनी होगी, 1914 की बात है। किराए पर लिया गया था इनके गुरुदत्त सिंह के द्वारा। यह जलयान तीन सौ इक्यावन यात्रियों के साथ 26 सितंबर 1914 को हुगली पहुंचा। बजबज नामक बंदरगाह पर जहाज पहुंचने पर तलाशी हुई और संघर्ष हुआ और 18 यात्री मार दिए गए थे। लगभग 25 यात्री घायल हुए थे इसमें। 1915 में आप देखेंगे अंग्रेजी अंग्रेज सरकार ने केसर ए हिंदी की उपाधि से महात्मा गांधी को सम्मानित किया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कांग्रेस ने लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस के दोनों दलों में एकता हो गई थी। इसी अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने भी कांग्रेस से मिलकर एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी। बाल गंगाधर तिलक ने स्वशासन प्राप्ति हेतु 28 अप्रैल 1916 को पूना में होम रूल लीग की स्थापना की थी। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में मद्रास में होम रूल रोग होम रूल लीग की स्थापना की थी। जॉर्ज अरुंडेल को लीग का सचिव बनाया गया था। इन पॉइंटों को जरूर याद रखिएगा, ठीक है। गांधी जी ने प्रथम विश्व युद्ध के समय लोगों से सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया था, इसलिए उन्हें भर्ती कराने वाला सर्जेंट कहने लगे थे लोग। 1916 में आप देखें गांधी जी ने अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना की थी 1916 में। बिहार के एक किसान नेता राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने की प्रेरणा दी थी, प्रेरित किया था। चंपारण आंदोलन के इस सूत्रधार की 20 मई उन्नीस सौ उनतीस को चौवन वर्ष की आयु में इनकी डेथ हो गई थी। अंग्रेजी अधिकारी एमन जिससे शुक्ल शुक्ल जी 25 वर्षों तक लड़ते रहे। उनके श्राद्ध कर्म के लिए 300 रुपये भेजा और कहा कि वह चंपारण का अकेला मर्द था।
कौन? राजकुमार शुक्ल। गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया था। भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग 1917 में जो चंपारण बिहार में आंदोलन हुआ था उसमें किया गया था। चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को तिनकठिया प्रथा को समाप्त कर दिया गया था। तिनकठिया खेती में अंग्रेज मालिकों द्वारा बिहार के चंपारण जिले की रैयत किसानों पर नील की खेती के लिए एक तरह से क्या करते थे, जोर देते थे नील की खेती के लिए। और इसमें आप देखेंगे जबरन लागू तीन तरीकों में एक था। खेती का अन्य दो तरीका कुरतौली था, कुश्ती था और तिनकठिया खेती में पिती बीघा पर 20 कट्ठा तीन कट्ठा जोत पर नील की खेती करना अनिवार्य बना दिया गया था। बेसेंट ने 20 अप्रैल अगस्त 1917 में होम रूल लीग को समाप्त करने की घोषणा की थी। 1918 में महात्मा गांधी जी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल्स लेबर एसोसिएशन की स्थापना की थी और यह उस समय की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन थी। यह गांधी जी ने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया था। इसमें इसमें उन्होंने बताया था कि पूंजीपति मजदूरों के हितों की रक्षा करने के लिए ट्रस्टी होते हैं। और इकतीस अक्टूबर 1920 को एन एम जोशी ने all India trade union Congress की भी स्थापना की थी। इसे भी याद रखिए, इसके प्रथम अध्यक्ष लोला लाला लाजपत राय बनाए गए थे। महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल अहमदाबाद मिल मजदूरों के हड़ताल में की थी। 1918 की बात है, 1918 के समर्थन में गांधी जी ने 1918 में गुजरात के खेड़ा खेड़ा जिले में कर नहीं आंदोलन चलाया था। उन्नीस सौ उन्नीस मार्च 1919 को रॉलेट एक्ट लागू किया गया था। इसके अनुसार किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति की बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था, परंतु उसके विरुद्ध ना कोई अपील, ना कोई दलील, ना ही कोई वकील हुआ करता था। एक तरह से आप सोचिए काला कानून था। गांधी जी ने इस कानून के विरुद्ध 6 अप्रैल 1919 को देशव्यापी हड़ताल करवाई थी। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में एक जनसभा हो रही थी। इसमें जनरल डायर ने आर ई एच डायर ने अंधाधुंध गोलियां बरसवाई थी, चलवाई थी। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार इसमें तीन सौ उन्यासी व्यक्ति और कांग्रेस समिति के अनुसार इसमें एक हज़ार व्यक्ति मारे गए थे। उस समय पंजाब का lieutenant governor sir Michael O'Dwyer हुआ करता था। आप सोचिए कि कोरोना के समय आप देखिए सरकारी आंकड़े देख लीजिए और हकीकत में आंकड़े उससे कई गुने ज़्यादा रहे, तो ऐसा तब भी होता था। जलियांवाला बाग हत्याकांड में हंसराज नामक भारतीय ने डायर की का सहयोग किया था, तो ऐसे गद्दार उस समय भी हुआ करते थे। शंकरन नायर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में महात्मा गांधी को जो केसर हिंद की उपाधि मिली थी ना, इसे उन्होंने त्याग दिया था। जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि को त्याग दिया था। रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि को वापस कर दिया था। और जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए उनतीस उन्नीस अक्टूबर 1919 में लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी। इसमें पांच अंग्रेज, तीन भारतीय, सर चिमनलाल सीतलवाड़, साहबजादा सुल्तान अहमद और जगत नारायण सदस्य थे। और कांग्रेस ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में एक आयोग नियुक्त किया था। इसके अन्य सदस्यों में मोतीलाल नेहरू और गांधी जी शामिल थे। और जलियांवाला बाग कभी भी जल्ली नामक व्यक्ति की संपत्ति थी।
खिलाफत आंदोलन भारतीय मुसलमानों का मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध, विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ टर्की के खलीफा के समर्थन में आंदोलन था। और 17 अक्टूबर 1919 को समूचे देश में खिलाफत दिवस मनाया गया था। 23 नवंबर 1919 को हिंदू और मुसलमानों की एक संयुक्त कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी। रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने 1 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बीस को असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था। असहयोग आंदोलन की पुष्टि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1920 में कि नागपुर अधिवेशन में की थी। इस प्रस्ताव को सी आर दास ने प्रस्तावित किया था। तो ये पॉइंट भी याद रखिएगा, ठीक है। याद रख पाओगे या नहीं रखोगे? मोहम्मद अली को सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया था। मोहम्मद अली को मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट और बिपिन चंद्र पाल कांग्रेस के असहयोग आंदोलन से असहमत नहीं थे, सहमत नहीं थे और अतः उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी थी। किसने? मोहम्मद अली जिन्ना ने, एनी बेसेंट ने और बिपिन चंद्र पाल ने। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्तुओं को जलाए जाने और पर रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को लिखा कि यह निष्ठुर बर्बादी है। यानी कि आप सोचिए कि चाइनीज सामानों का हम लोग बहिष्कार करते हैं, अपने घर में टीवियाँ रखी होती है, उन्हें हम लोग जलाने लगते हैं, हमारा ही नुकसान हो रहा है। पाँच फरवरी, फरवरी 1922 में को गोरखपुर जिले के चोरा चोरी नामक स्थान पर असहयोग आंदोलनकारियों ने क्रोध में आकर थाने में आग लगा दी थी, जिससे एक थाने में थानेदार और 21 सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी। इस घटना में दुखित होकर महात्मा गांधी ने 11 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था और इस समय महात्मा गांधी बारदौली में थे। चंद्रशेखर आजाद पंडित से संबंधित कुछ, पंडित जी से संबंधित कुछ कहा यहाँ पॉइंट दिए गए हैं भी। पूरा नाम अगर चंद्रशेखर आजाद की बात करें तो चंद्रशेखर सीताराम तिवारी इनका नाम था। इनका जन्म भावरा झाबुआ जिला, वर्तमान में जिला अलीराजपुर मध्य प्रदेश में हुआ था। इनकी तिथि, जन्म तिथि 23 जुलाई 1906 थी। इनके पिता पंडित सीताराम तिवारी थे। माता का नाम जगरानी देवी। शहीद स्थल है अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद, चंद्रशेखर पार्क के नाम से भी जानते हैं। 27 फरवरी 1931 को इन्हें शहीद हो गए थे। संग, संबंधित संगठन की बात करें तो नौज-, नौजवान सभा, कीर्ति किसान, किसान party, Hindustan socialist republic association से जुड़े हुए इनसे संगठन थे। 13 मार्च 1922 को महात्मा गांधी जी को गिरफ्तार कर 6 वर्ष की कड़ा कड़ी कारावास की सजा सुनाई गई थी। स्वास्थ्य संबंधी कारणों से महात्मा गांधी को 5 फरवरी 1924 को रिहा कर दिया गया था। 1922 को आप देखिए मेवाड़ भील आंदोलन का नेता मोतीलाल तेजावत था। 1923 में इलाहाबाद में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू कांग्रेस के अंतरिम स्वराज पार्टी की स्थापना की थी इन्होंने। अंतर्गत स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में हुई इलाहाबाद में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने। महात्मा गांधी सिर्फ एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने, वो भी बेलगांव में जो अध्यक्ष अधिवेशन हुआ था ना 1924 में, इसके अध्यक्ष बने थे। सचिन, सचिन सान्याल ने 1924 में कानपुर में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की थी। भगत सिंह ने 1928 में दिल्ली स्थित फिरोज शाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी। इन्हें भी याद रखिएगा, इन संस्थाओं से क्वेश्चन आते हैं। 9 अगस्त 1925 को 10 व्यक्तियों को सहारानपुर से लखनऊ की ओर जा रही आठ डाउन ट्रेन से रेल विभाग का खजाना काकोरी नामक स्थान पर लूट लिया था। ऐसे ही आप लोग काकोरी कांड भी कहते हैं। सरकारी खजाना लूटने का विचार राम प्रसाद बिस्मिल का था और इसमें राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, अशफाक उल्ला खां को दिसंबर 1927 में फांसी दे दी गई थी। सचिन सन्याल को आजीवन कारावास दिया गया था। मनमथ मनमथ नाथ गुप्त को चौदह वर्ष की सजा हुई थी। राम प्रसाद बिस्मिल यह कहते हुए कि मैं राज्य के पतन की इच्छा करता हूँ, फांसी पर लटक गए थे। संभवतः अशफाक उल्ला खां पहले भारतीय क्रांतिकारी मुसलमान थे जो देश की स्वतंत्रता के लिए फांसी के तख्ते पर लेटे लटके थे। ठीक है, स्त्रियों ने स्वयं अपने अधिकारों के लिए आंदोलन करने के उद्देश्य से 1926 में अखिल भारतीय महिला संघ की स्थापना की थी। 1926 में साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को भारत आया था। इसे व्हाइट मैन कमीशन भी कहते हैं। 1927 में बटलर कमेटी का मुख्य उद्देश्य भारत सरकार और देशी राज्यों के मध्य संबंधी को मध्य संबंधों को सुधारना था। नेहरू रिपोर्ट को अंतरिम रूप से अगस्त 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता डॉक्टर अंसारी ने की थी। 30 अगस्त 1928 ईस्वी को लाहौर में साइमन आयोग के विरुद्ध प्रदर्शन करते हुए पुलिस की लाठी से लाला लाजपत राय घायल हो गए थे। बाद में उनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, साइमन कमीशन का बहिष्कार ना करने वाले दो दल थे। एक तो आप देखेंगे जस्टिस पार्टी और एक थी पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी। कौन सी? पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी। ठीक है, पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी और जस्टिस पार्टी। भगत सिंह के नेतृत्व में पंजाब के क्रांतिकारियों ने 17 दिसंबर 1928 को लाहौर के तत्कालीन सहायक पुलिस कप्तान सैंडर्स को गोली मार दी थी। पब्लिक सेफ्टी बिल पास होने के विरोध में 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में खाली बेंचों पर बम फेंका था। क्रांतिकारियों ने अपने पर्चे में कहा था कि उनका मकसद किसी की जान लेना नहीं है, बल्कि बहरे कानों तक अपनी आवाज़ पहुंचाना था। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के बम फेंकने के समय असेंबली के अध्यक्ष थे विट्ठल विट्ठल भाई पटेल। ठीक है, कांग्रेस ने उनतीस उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की को अपना लक्ष्य घोषित किया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता हमारे डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू साहब ने की थी। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को आप देखेंगे रात बारह बजे जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर नौ गृहित तिरंगे झंडे को फहराया था। और इस अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निश्चय किया गया था। इसी के साथ प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की परंपरा शुरू हुई थी। और 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने उन्यासी समर्थकों के साथ साबरमती स्थित अपने आश्रम से लगभग 322 किलोमीटर दूर दंडी के लिए प्रस्थान किया था। लगभग 24 दिनों के बाद आप देखेंगे 6 अप्रैल 1930 को डांडी पहुंचकर गांधी जी ने नमक कानून तोड़कर उस सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन के एल्बास से पेरिस की यात्रा से की थी। और 4 मार्च 1931 को गांधी इरविन पैक्ट हुआ था। इसके बाद आप देखेंगे गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया था। गांधी इरविन समझौते को दिल्ली समझौता के नाम से आप लोग जानते हैं। 1931 में सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में हुई कांग्रेस के कराची अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मूल अधिकारों और आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प प्रारूपित किया था। इस प्रस्ताव को बनाने में एम एन रॉय ने नेहरू की मदद की थी। और इस अधिवेशन में गांधी इरविन पैक्ट को स्वीकार किया गया था और गांधी जी को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने की अनुमति दी गई थी। और इसी समय गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 को हुआ था। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में इसमें भाग लिया था। यह सम्मेलन सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के कारण असफल हो गया था। और प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 में और तृतीय गोलमेज में सम्मेलन 17 नवंबर 1932 में हुआ था। इन तीनों गोलमेज सम्मेलनों को भाग लीजिएगा। तीन गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को लंदन में हुए तीनों गोलमेज सभाओं में अछूतों के प्रतिनिधित्व के रूप में बुलाया गया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। दूसरे गोलमेज सम्मेलन की असफलता के कारण गांधी जी ने 3 जनवरी 1932 को पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर दिया था और सविनय अवज्ञा आंदोलन अंतिम रूप से 7 अप्रैल 1932 को वापस लिया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन में पठान सत्याग्रहियों पर गोली चलाने से गढ़वाल राइफल्स ने इनकार कर दिया था। 23 मार्च 1931 को सुखदेव, भगत सिंह और राजगुरु को फांसी पर लटका दिया गया था। ये डेट थी 23 मार्च 1931। और मई 1934 को कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई थी, मई 1934 को।
आप देखेंगे कि इसमें अखिल भारतीय अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम सम्मेलन अप्रैल 1936 में होता है। कहाँ हुआ था? लखनऊ में हुआ था। और इसके अध्यक्ष थे स्वामी सहजानंद और महासचिव थे एन जी रंगा चुने गए थे पहली बार। और स्वामी सहजानंद सरस्वती ने हुंकार नामक, कौन सी? हुंकार नामक पत्रिका का पटना से प्रकाशन किया था और यह किसान आंदोलन की पत्रिका थी। राहुल सा, सांकृत्यायन का इस साप्ताहिक पत्रिका के 1942 में संपादक बने थे, संपादक बने थे। अखिल अखिल भारतीय किसान सभा की अगर बात हो तो 11 अप्रैल 1936 में इसकी लखनऊ में स्थापना की गई थी। इसके पहले अध्यक्ष को भी आपको याद रखना होगा, इसके पहले महासचिव को भी याद रखना होगा। आप सभी जानते हैं हमारे देश में किसानों की क्या हालत है और सबसे बुरी स्थिति में रहते हैं। आप देखिए कि बरसात ज़्यादा हो जाए तब भी प्रॉब्लम, बाढ़ आ जाए तब भी प्रॉब्लम, और आप देखिए सूखा पड़ जाए तब भी प्रॉब्लम। उनके ऊपर एक तरह से मुसीबत छाई रहती है हमेशा। फिर भी आप देखिए हमारे लिए भोजन उपलब्ध कराते हैं।
उन्नीस सौ उनतालीस में आप देखेंगे कि महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तावित प्रत्याशी पट्टाभी सीतारमैया को हराकर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं और 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के भीतर ही एक नए गुट का गठन किया था जिसे फॉरवर्ड ब्लॉक कहते थे। और सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान फ्री इंडियन लीजन का भी नामक सेना बनाई थी, तो इन्हें भी याद रखिए, सुभाष चंद्र बोस से जुड़ी हुई है। ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस में Bharat Prajamandal All India States People's Conference के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे और इसका गठन उन्नीस सौ सत्ताईस में किया गया था। उन तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस को लंदन में लंदन में पंजाब के सुनाम नामक स्थान के सरदार ऊधम सिंह ने पंजाब के भूतपूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर की गोली मारकर हत्या कर दी थी। और गांधी जी ने आप देखेंगे तो 17 अक्टूबर 1940 को पवनार में व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया था। 1940 में व्यक्तिगत आंदोलन शुरू किया गया था, किसके द्वारा? गांधी जी के द्वारा। और इस आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही बने थे विनोबा भावे और दूसरे सत्याग्रही थे जवाहरलाल नेहरू और तीसरे सत्याग्रही थे ब्रह्मादत्त। हाँ? और इस आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के, के लाहौर अधिवेशन में अध्यक्षता करते हुए मोहम्मद अली जिन्ना ने भारत से अलग मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की थी 1940 में। अगर आपसे देखिए ये पूछे पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो लंदन में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक विद्यार्थी थे चौधरी रहमत अली और उसके उसके तीन साथियों ने जनवरी 1933 में प्रकाशित किए गए एक पैम्पलेट अब या फिर कभी नहीं में किया था इसका पाकिस्तान शब्द का पहली बार उपयोग। एक क्वेश्चन से भी कई बार पूछ लिया है। 1940 में आप देखेंगे लॉर्ड लिनलिथगो ने अगस्त घोषणा की थी और इसमें मुसलमानों को आश्वासन दिया था कि ब्रिटेन और भारत के बीच किसी भी समझौते की स्थिति में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा का पूर्ण ध्यान रखा जाएगा। 1942 में वर्धा में कांग्रेस ने अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव भी पारित किया था। कब? 1942 में वर्धा में। फिर आप देखेंगे 7 अगस्त 1942 को कांग्रेस की बैठक बंबई में ऐतिहासिक ग्वालिया टैंक में हुई थी और इसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आजाद साहब ने की थी। गांधी को गांधी के भारत छोड़ो प्रस्ताव को कांग्रेस कार्य समिति ने 8 अगस्त 1942 को स्वीकार कर लिया था और भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 9 अगस्त 1942 से हो गई थी और इस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था, करो या मरो। 9 अगस्त 1942 को प्रातःकाल ऑपरेशन जीरो आवर की आवर ही गांधी जी एवं कांग्रेस के अन्य सभी महत्वपूर्ण नेता गिरफ्तार कर लिए गए थे। ये आप देखिए कि ऑपरेशन जीरो आवर चलाया गया था, इसमें गांधी जी के और भी आप देखिए कि कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता थे, जो आंदोलनकारी थे, उन सबको गिरफ्तार कर लिया गया था। ठीक है, और गांधी जी को पूना के आगा खां महल में और कांग्रेस कार्यकारिणी के अन्य सदस्यों को अहमदनगर के दुर्ग में रखा गया था। सरोजिनी नायडू और कस्तूरबा गांधी को भी आगा खां पैलेस में रखा गया था और जवाहरलाल नेहरू को अल्मोड़ा जेल में और राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर जेल में और मौलाना अबुल कलाम आजाद को बांकुड़ा जेल में रखा गया था। 6 मई 1944 को गांधी जी को रिहा कर दिया गया था जेल से।
उषा मेहता भारत छोड़ो आंदोलन के समय खुफिया रेडियो चलाने के कारण पूरे देश में विख्यात थी। कौन? उषा मेहता। भारत छोड़ो आंदोलन के उपरांत मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के लिए सी राजगोपालाचारी ने 1944 में दी वे आउट नामक पेम्पलेट जारी किया था। और आप देखिए इसमें आज़ादी में सभी का योगदान है। आप लोग वो व्हाट्सअप और फेसबुक की का इतिहास नहीं पढ़ते हैं, आप लोग हकीकत इतिहास पढ़ते हैं और इसमें सभी का योगदान है। ठीक है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम कैप्टन मोहन सिंह के मन में आया था। किसके? कैप्टन मोहन सिंह के। तो इसको आज़ाद फौज को भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे तो आगे आपका आज़ाद हिंद फौज की प्रथम डिवीजन का गठन 1 सितंबर 1942 में कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा किया गया था, परंतु वह असफल रहे थे। आज़ाद हिंद फौज का सफलतापूर्वक स्थापना का श्रेय रास बिहारी बोस को जाता है। किसे? रास बिहारी बोस को। और भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में सुभाष चंद्र बोस अग्रणी क्रांतिकारी थे और भारत की स्वतंत्रता हेतु विदेशी सहायता प्राप्त करने के लिए बोस 1941 में जर्मनी पहुंचे थे और वहां जर्मनी जर्मन विदेश मंत्रालय की सहायता से उन्हें द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया था, जहां वे जहां से वे आज़ादी के पक्ष में पर्चे छपवाते थे और भाषण देते थे। एक बात और आपको बता दूं, देखिए जो भी हमारे आज़ादी में जिनका योगदान रहा है, जिन नेताओं का, उन पर अगर कोई मूवी बनी हुई है तो मुझे लगता है कि आप लोगों को देखना चाहिए। आप लोग काफ़ी हद तक इतिहास कवर करते हैं और जान पाते हैं हकीकत। और देखिए अभी हमारे देश में एक विडम्बना कह लीजिए हमारे देश की कि बॉलीवुड मूवियाँ बनती हैं और किस तरह की मूवियाँ बनती हैं आप सभी जानते हैं। हिस्ट अगर आप देखिए इतिहास पर कोई मूवी बन जाए तो बहुत कम चलती है हमारे देश में, लेकिन अमेरिका में आप देखिए हॉलीवुड मूवी अधिकतर आप देखते होंगे कि इतिहास पर ही बनती है और अच्छा अच्छा भला कमाती भी हैं और चलती भी हैं। 1942 में बॉस ने उत्तरी अफ्रीका से पकड़े गए भारतीय युद्धबंदियों को भर्ती कर 10,000 सैनिकों का दल गठन गठित किया, जिसे फ्री इंडियन लीजन कहा गया था। सुभाष चंद्र बोस ने 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन किया था और जिसका जर्मनी व जापान ने समर्थन भी किया था। अक्टूबर 1943 में सुभाष चंद्र बोस को आजाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति नियुक्त किया गया था। और आजाद हिंद फौज के तीन ब्रिगेडों के नाम देखिए, जिसमें ब्रिगेड थे सुभाष ब्रिगेड, गांधी ब्रिगेड, नेहरू ब्रिगेड थे। और महिलाओं के ब्रिगेड का नाम रखा गया था लक्ष्मीबाई रेजिमेंट। आजाद हिंद फौज का झंडा कांग्रेस के तिरंगे झंडे की भांति था, जिस पर दहाड़ते हुए शेर का चिन्ह बना हुआ था, दहाड़ते हुए शेर का। फिर आप देखेंगे 8 नवंबर 1943 को जापान से ने जापान ने अंडमान निकोबार द्वीप सुभाष चंद्र बोस को सौंप दिए थे और नेताजी ने इसका नाम क्रमशः शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप रखा था। और फिर आप देखेंगे 22 सितंबर 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने शहीदी दिवस मनाया था और टोक्यो जाते हुए फार्मोसा द्वीप के पास अचानक हवाई जहाज में आग लग जाने से सुभाष चंद्र बोस 18 अगस्त 1945 को मारे गए थे और इस दुर्घटना को अभी तक प्रमाणित नहीं माना जाता है। मानते हैं कि इसमें सुभाष चंद्र बोस थे ही नहीं, समझ रहे हैं? तो इस तरह का देखिए अब कोई जांच भी नहीं हुई तो मालूम भी असलियत क्या थी मालूम नहीं चल पाई।
सुभाष चंद्र बोस का जन्म बात करें तो 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को कटक उड़ीसा में इनका जन्म हुआ था। आजाद हिंद फौज के गिरफ्तार अधिकारी पी के सहगल, कर्नल गुरुदयाल ढिल्लन और मेजर शहनवाज खां पर राजद्रोह का आरोप लगाकर दिल्ली के लाल किले पर नवंबर 1945 में मुकदमा चला था और वायरस वायसराय ने इनकी सजा माफ कर दी थी। आजाद हिंद फौज के अभियुक्तों की तरफ से अरुणा आसफ अली, तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू, भूला भूला देसाई, भोला भाई देसाई के नेतृत्व के एन काटजू ने पैरवी की थी वकीलों के रूप में। फिर आप देखेंगे कराची में 20 फरवरी 1946 को वायुसेना के कुछ सैनिकों ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हड़ताल कर दी थी और बंबई, लाहौर, दिल्ली में भी यह ही फैल गई थी और इसमें लगभग आप देखेंगे बावन सौ पाँच हज़ार दो सौ सैनिकों ने भाग लिया था। और इनकी प्रमुख मांग थी कि भारतीय और अंग्रेज सैनिकों में बराबरी का व्यवहार किया जाए, भारतीय भारत और जो अंग्रेजी सैनिक हैं उन दोनों के साथ बराबर का व्यवहार किया जाए। आप सभी जानते होंगे कि उन भेदभाव किया जाता था। फिर आप देखेंगे शाही नौसेना का विद्रोह, शाही नौसेना का विद्रोह होता है। रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोह की शुरुआत 18 फरवरी को हो जाती है, जब बंबई में एच एम आई एस तलवार के 1100 नाविकों ने नक्स नस्लवादी भेदभाव और खराब भोजन के प्रति बाद में हड़ताल कर दिया था और 19 फरवरी को कराची के नाविकों ने भी हड़ताल कर दिया था। कराची में दमनपूर्वक आत्मसमर्पण कराया गया और जिसमें छह नाविक मारे गए थे। नौसेना विद्रोह में इंकलाब जिंदाबाद, जय हिंद और हिंदू मुस्लिम एक हो, ब्रिटिश साम्राज्य मुर्दाबाद, आजाद हिंद फौज के कैदियों को रिहा करो, ये सभी नारे लगाए गए थे। और इनके प्रदर्शन में तीन झंडे साथ चलते थे, कांग्रेस का झंडा, लीग का हरा और बीच में कम्युनिस्ट पार्टी का झंडा। सरदार पटेल और जिन्ना ने इन्हें आत्मसमर्पण की सलाह दी थी और 24 फरवरी 1946 को विद्रोहियों ने आत्मसमर्पण कर दिया था। और हम भारत के सामने आत्मसमर्पण कर हम भारत के सामने आत्मसमर्पण कर रहे हैं और ब्रिटिश के सामने नहीं, ये इनके द्वारा कहा गया था। फिर आप आपका आता है कैबिनेट मिशन, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा इसके बारे में। कैबिनेट मिशन आता है 1946 की बात है। प्रधानमंत्री अटली ने 15 फरवरी 1946 को भारतीय संविधान सभा की स्थापना और तत्कालीन ज्वलंत समस्याओं पर भारत भारतीयों से विचार विमर्श के लिए कैबिनेट मिशन को भारत में भेजने की घोषणा की और 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन दिल्ली पहुंचा। इस शिष्टमंडल में आप देखेंगे तो स्टेफो स्टेफोर्ड क्रिप्स अध्यक्ष थे board of trade, pen Pethick Lawrence ये भारत सचिव थे और ए वी अलेक्जेंडर नौसेना मंत्री थे। कैबिनेट मिशन पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में आया था और कैबिनेट मिशन कैबिनेट मिशन योजना को मुस्लिम लीग ने 6 जून 1946 को और कांग्रेस ने 25 जून 1946 को स्वीकार कर लिया था। और कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार किए जाने के पश्चात संविधान सभा के निर्माण के लिए हुए चुनाव में जुलाई 1946 में कांग्रेस ने 214 सामान्य स्थानों में से 205 स्थान प्राप्त किए थे। मुस्लिम लीग ने 78 मुस्लिम स्थानों में से 73 स्थान हासिल किए थे। कांग्रेस को चार सिख सदस्यों का भी समर्थन प्राप्त हुआ था।
और मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को सीधे अथवा अप्रत्यक्ष कार्यवाही, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था। सर्वप्रथम प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कलकत्ता में मनाया गया था। उस समय बंगाल में मुस्लिम लीग की सरकार थी। बंगाल के मुख्यमंत्री थे शहीद सुहरावर्दी। और प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के परिणाम स्वरूप बंगाल, बिहार और पंजाब में भयंकर हिंदू मुस्लिम दंगे हुए थे। और 3 जून 1947 को भारत विभाजन की माउंट बेटन योजना विकसित की गई और माउंट बेटन योजना को कांग्रेस कार्य समिति की 3 जून 1947 की बैठक में स्वीकार कर लिया गया था। और आप देखेंगे कि 14 जून 1947 को कांग्रेस महासचिव की बैठक में गोविंद बल्लभ पंत ने देश के विभाजन की माउंट बेटन योजना को स्वीकार करने का प्रस्ताव पेश किया था और इस प्रस्ताव का समर्थन अबुल अबुल कलाम आजाद ने किया था, जो बंटवारे का विरोध करते आ रहे थे। आजाद ने कहा था कि कांग्रेस कार्य समिति का फैसला सही फैसला नहीं है, लेकिन कांग्रेस के सामने कोई और रास्ता भी नहीं है। एक बात और आपको बता दूं, देखिए भारत और पाकिस्तान के बंटवारे को लेकर आप देखिए हमारे जो आजाद जो भी नेता रहे हैं उस समय के, उन पर उंगलियां उठती रहती हैं। लेकिन आप लोगों को एक कहानी बताता हूं या आप लोगों से सवाल पूछता हूं। मान लीजिए कोई परिवार है और आप सोचिए उसमें दो चार भाई हैं और बाप वो माँ बाप हैं। आप सोचिए कि अगर भाइयों में डेली आप देखिए मार काट चल रही हो, चारों तरफ आप देखिए खून खराबा चल रहा हो, तो बाप के पास ऑप्शन क्या बचता है? आप लोग बताइए। अलग करना ही, उन्हें अलग करना ही ऑप्शन बचता है। तो 1947 आते आते आप देखिए कि हमारे देश में दंगे हो रहे थे, हिंदू मुस्लिम, आप देखिए कितने लोग मारे जा रहे थे। और मुझे लगता है कि उस समय के नेताओं के पास कोई विकल्प भी नहीं रहा था, एक सामने यही विकल्प था कि बंटवारा कर दिया जाए। गांधी, नेहरू, पटेल के समर्थन के बावजूद कांग्रेस कार्य समिति का देश विभाजन के प्रस्ताव अखिल भारतीय कांग्रेस समिति में सर्वसम्मति से पास ना हो सका और 161 सदस्यों ने उसके खिलाफ वोट दिया या फिर वे तटस्थ रहे थे। और प्रस्ताव का विरोध करने वालों में सिंध कांग्रेस के नेता चौथराम मेड़वानी, पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर किचलू, पुरुषोत्तम दास टंडन, मौलाना हाफिज रहमान थे। ठीक है, ये सभी विरोध में थे। मुस्लिम लीग की काउंसिल की बैठक माउंटबेटन योजना पर विचार करने के लिए 10 जून 1947 को नई दिल्ली में बुलाई गई थी और लीग ने भारी बहुमत से इस योजना को स्वीकार कर लिया था। लीग का बैठक में उपस्थित 410 सदस्यों में से सिर्फ 10 सदस्यों ने इसका विरोध किया था। और आप देखिए कि उनमें से जो मुस्लिम पाकिस्तान जाना चाहते थे, एक नए देश चाहते थे, उन सबने सपोर्ट किया था। 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद ने में भारतीय स्वाधीनता विधेयक पेश किया था और 15 जुलाई को बिना किसी संशोधन के हाउस ऑफ कॉमन्स द्वारा और 16 जुलाई को हाउस ऑफ लॉर्ड्स द्वारा पास किया गया था और 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को उस पर ब्रिटिश सम्राट के हस्ताक्षर हो गए थे। और इस अनुसार देश को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दो डोमिनियन भारत और पाकिस्तान में बांट दिया जाएगा। दोनों डोमिनियनों को पूरी स्वतंत्रता और संप्रभुता दी जाएगी और 14 अगस्त को पाकिस्तान अधिराज्य और 15 अगस्त को भारत अधिराज्य की स्थापना होगी। फिर आप देखेंगे भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड का सम्राट जॉर्ज षष्ठम था, यानी कि छठा था, और यह भारत का अंतिम सम्राट और कॉमनवेल्थ नेशन का प्रथम प्रधान था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
क्या याद रखना चाहिए और ऑप्शन क्या है? फिर आप देखेंगे कि जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन 2 सितंबर 1946 को हुआ था और 26 अक्टूबर 1946 को मुस्लिम लीग 5 सदस्य अंतरिम सरकार में सम्मिलित हो गए थे और 27 मार्च 1947 को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया था। और स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष जेपी कृपलानी साहब थे और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली साहब थे लेबर पार्टी के। भगत सिंह के विरुद्ध मुखबिरी करने के कारण फणींद्र घोष हत्या वैकुंठ शुक्ल ने की कर दी थी। फणींद्र घोष की हत्या किसने? वैकुंठ शुक्ल ने। महात्मा गांधी द्वारा स्थापित हरिजन सेवक संघ के संपादक अध्यक्ष घनश्याम दास बिड़ला थे, ये आप लोग जरूर याद रखें। गांधी जी ने कांग्रेस की सदस्यता से दो बार त्यागपत्र दिया था, एक तो 1925 में, एक 1930 में। बांटो और छोड़ो का नारा लीग ने दिसंबर 1943 में कराची अधिवेशन में दिया था। ठीक है, कांग्रेस का प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष था जॉर्ज यूल, ये भी याद रखिएगा। मैं देश में देश के बा, बालू से भी कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर सकता हूं, किसने कहा था? महात्मा गांधी साहब ने। गांधी जी हरिजन नाम वाले तीन पत्रों का प्रकाशन करते थे, हरिजन बंधु गुजराती में, हरिजन सेवक हिंदी में और हरिजन अंग्रेजी, ये पुणे 11 फरवरी 1933 में इसे शुरू किया था। गांधी द्वारा गांधी जी द्वारा गाए जाने वाले भजन वैष्णव जन तो तेने काही के रचयिता कौन थे? नरसिंह मेहता थे। डंडा भोज का गठन पंजाब में चमन द्वीप ने किया था, डंडा भोज। दीनबंधु मित्र का नाटक नील दर्पण में नील की खेती करने वालों पर हुए अत्याचार का उल्लेख किया जाता था इसमें। राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन मजहर उल हक ने प्रारंभ किया था। आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत रामास्वामी नायर ने की थी। निरंकारी आंदोलन की शुरुआत दयाल दास ने की थी। ब्रह्मा समाज का प्रतिज्ञा पत्र देवेंद्र नाथ ठाकुर ने तैयार किया था। देव समाज के संस्थापक शिवनारायण अग्निहोत्री थे। तरुण स्त्री सभा की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। भारत भारतीयों के लिए नारा आर्य समाज ने दिया था। स्वामी विवेकानंद अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन को संबोधित किया था। दिल्ली षड्यंत्र केस में दीनानाथ के द्वारा मुखबिरी की गई थी। अलीपुर केस में सरकारी गवाह नरेंद्र गोसाई बने थे। सबसे कम उम्र में फांसी की सजा पाने वाले व्यक्ति थे खुदीराम बोस, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। शहीद आजम के नाम से भगत सिंह को जाना जाता है। भगत सिंह को फांसी की सजा सुझाने वाले न्यायाधीश का नाम था जे जी सी हिल्टन। और सबसे लिए सबके लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर का नारा नारायण गुरु ने दिया था। किसने? नारायण गुरु ने दिया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
किसका? इंकलाब जिंदाबाद। और सबके लिए नारायण गुरु ने दिया था। सवर्ण हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का कांग्रेस का चरित्र निरूपण मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूं, यह कथन किसका था? जवाहरलाल नेहरू का। महात्मा गांधी को रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर्वप्रथम महात्मा कहा था। महात्मा गांधी को किसने महात्मा कहा था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने पहली बार। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? ये आप देखिए सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदौली सत्याग्रह के दौरान आप देखिए वहां की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने प्रदान की थी। ये भी बारदौली सत्याग्रह जब सफल हुआ था। सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी एडोल्फ हिटलर ने कहा था, ये भी याद रखिएगा। नेताजी किसने कहा था? एडोल्फ एडोल्फ हिटलर ने। गोखले के आध्यात्मिक और राजनीतिक गुरु की बात करें तो याद रखिए एम जी रनाडे साहब थे। गोखले के आध्यात्मिक और राजनीतिक गुरु कौन थे? रनाडे साहब। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु अगर पूछे तो गोपाल कृष्ण गोखले साहब थे। और सुभाष चंद्र बोस के अगर राजनीतिक गुरु की बात करें तो देशबंधु चितरंजन दास थे। भारत का बिस्मार्क किसे कहते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती साहब। 19वीं शताब्दी में भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी साहब ने की थी। फ्रैंक मोरिस ने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद से संबंधित है। यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक कौन थे? विवियन डेरू डीरोजियो। ठीक है। कांग्रेस में, में मौला, कांग्रेस ने मौलाना अबुल कलाम आजाद की अध्यक्षता में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया था। भारत की पितामह grand old grand old man of India Dadabhai Naoroji को कहा जाता है। गोपाल हरि देशमुखी को गोपाल हरि देशमुख को लोक हितवादी के नाम से जानते हैं आप लोग। बिना ताज का बादशाह सुरेंद्र नाथ बनर्जी को कहा जाता है। ए ओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है, हर्मिट ऑफ शिमला। तो याद रखिएगा ए ओ ह्यूम 1885 से लेकर 1907 तक कांग्रेस के महामंत्री रहे। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयबजी। ये क्वेश्चन भी कई बार बन चुका है। रॉलेट एक्ट को बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का कानून कहा था। मोहम्मद अली अली और मोहम्मद अली और शौकत अली ने 1919 में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की थी। तीनों गोल में सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय नेता कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब। 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सामूहिक रूप से त्यागपत्र दिया और इस दिन मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया था। गांधी जी ने किस प्रस्ताव पर कहा कि यह एक आगे की तारीख का चेक है जिसका bank नष्ट हो चुका। किसने? गांधी जी ने। और इंडिपेंडेंट फॉर इंडिया लीग की स्थापना किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने। इंडिया इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना रास बिहारी बोस साहब ने की थी। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान कुख्यात सेलुलर जेल अंडमान में स्थित थी, अंडमान में। आर्य महिला सभा की स्थापना पंडिता रामाबाई ने की थी, तो ये भी याद रखिएगा, आर्य महिला सभा की स्थापना पंडिताबाई ने की थी।
अब आप देखेंगे धार, भारतीय धार्मिक, सामाजिक और राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण संगठन है, संस्थाएं हैं, इन्हें जरूर याद रखिएगा। ये तो आपकी संस्थाएं हो गई, स्थापना हो गई जिस साल हुई थी और इसके संस्थापक हो गए। जैसे एशियाटिक सोसाइटी, इसकी स्थापना सत्रह सौ चौरासी में होती है, विलियम जोन्स करते हैं। आत्मीय सभा ये आप देखेंगे 1815 में और राजा राम मोहन राय ने इसकी स्थापना की थी। वेदांत कॉलेज 1825 में राजा राम मोहन राय ने इसकी स्थापना की थी। युवा बंगाल आंदोलन 1826 में हेनरी लुई विवियन डेरोजियो ने इसकी स्थापना की थी। ब्रह्मा समाज 1828 में राजा राम मोहन राय ने इसकी स्थापना की थी। तत्वबोधिनी सभा अठारह सौ उनतालीस में देवेंद्रनाथ ठाकुर ने इसकी स्थापना की थी। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा 1843 में दादा भाई नौरोजी ने इसकी स्थापना की थी। परमहंस मंडली 1840 में गोपाल हरिदेशमुख ने इसकी स्थापना की थी। रहनुमाई मजदायान सभा अठारह सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी दादा भाई नौरोजी ने। बालिका विद्यालय अठारह सौ इक्यावन में ज्योतिबा फूले ने। मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी अठारह में स्थापना हुई थी, अब्दुल लतीफ़ ने इसकी स्थापना की थी, अब्दुल लतीफ़ ने। तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। और भी अभी संस्थाएं हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। साइंटिफिक सोसाइटी, इसकी स्थापना अठारह में की गई थी सर सैयद अहमद खां के द्वारा। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह में दादा भाई नौरोजी के द्वारा। पूना सार्वजनिक सभा अठारह सड़सठ में एम जी रानाडे के द्वारा। प्रार्थना समाज अठारह सड़सठ में केशव चंद के सहयोग से ए एम जी रानाडे और आत्माराम आत्माराम पांडुर पांडुकर और देवेंद्र नाथ ठाकुर ने की थी इसकी। वेद समाज अठारह सड़सठ में आचार्य केशव चंद्र सेन ने। सत्यशोधक समाज अठारह सौ तिहत्तर में Jyotiba Phule. Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College अठारह सौ पचहत्तर में सर सैयद अहमद खान ने। इंडियन लीग अठारह सौ पचहत्तर में शिशिर कुमार घोष ने। आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती ने। थियोसॉफिकल सोसाइटी अठारह सौ पचहत्तर में मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल अल्काट ने। इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छिहत्तर में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। यूनाइटेड इंडियन कमेटी अठारह सौ तिरासी में व्योमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम ने। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ पचासी में फिरोज मेहता और तेलंग तथा त्याबजी ने। देव समाज अठारह सौ सतासी में पंडित शिवनारायण अग्निहोत्री ने। बेलूर मठ अठारह सौ सतासी में स्वामी विवेकानंद ने। फिर आप देखेंगे कि Indian National Socialist Indian National Social Conference अठारह सौ सतासी में महादेव गोविंद रानाडे ने। शारदा सदन अठारह सौ नवासी में रामाबाई ने। रामकृष्ण मिशन अठारह सौ संतानवे में स्वामी विवेकानंद ने।
अभिनव भारत संस्था 1904 में विनय विनायक दामोदर सावरकर ने, सर्वेंट ऑफ माफ करिए सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने, मुस्लिम लीग 1906 में आगा खां और सलीम उल्ला ने, अनुशीलन समिति 1907 में श्री बारिंद्र घोष और भूपेंद्र दत्त ने, सोशल सर्विस लीग 1911 में श्री नारायण मल्हार जोशी ने, विश्व भारती 1912 में रविन्द्रनाथ ठाकुर ने, गदर पार्टी 1913 में लाला हरदयाल और काशीराम ने, हिंदू महासभा 1915 में मदन मोहन मालवीय ने, होम रूल लीग 1916 में तिलक और एनी बेसेंट ने, वीमेंस इंडिया एसोसिएशन 1917 में लेडी सदाशिव अय्यर ने, खिलाफत आंदोलन 1919 में अली बंधुओं ने, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन 1920 में एन एम जोशी ने, स्वराज पार्टी 1923 में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन 1924 सचिंद्र सन्याल ने और बहिष्कृत कार्य हितकारिणी सभा 1924 में बी आर अंबेडकर ने, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ 1925 डॉक्टर हेडगेवार ने, नौजवान सभा 1926 भगत सिंह छबील दास और यशपाल ने, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन 1928 में भगत सिंह ने, खुदाई खिदमतगार ए 1930 में अब्दुल गफ्फार खान ने, हरिजन सेवन संघ पुणे में 1932 में महात्मा गांधी ने, स्वतंत्र सैनिक पार्टी ए 1936 में बी आर अंबेडकर साहब ने और फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने और आज़ाद हिंद फौज 1942 में राज बिहारी बोस ने और आज़ाद हिंद सरकार 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने। इन सभी संस्थाओं को जरूर याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन आ चुके। होम होम रूल लीग 1873 से बयासी एक राजनीतिक दल था और जिसने आयरलैंड में स्वशासन होम रूल के लिए आंदोलन किया था। भारत में तिलक द्वारा 28 अप्रैल 1916 को बेलगांव पूना में होम रूल, रूल, रूल की स्थापना की गई थी और सितंबर 1916 में एनी बेसेंट के द्वारा मद्रास में होम रूल होम रूल लीग की स्थापना की गई थी। ऐसे जरूर आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे राजा राम मोहन राय का नाम आप लोग जानते हैं। राजा राम मोहन राय के द्वारा का जन्म 1774 में राधानगर नामक बंगाल के एक गांव में हुआ था। उन्होंने अपने जीवन में अरबी, फारसी, अंग्रेजी, ग्रीक, हिब्रू आदि भाषाओं का अध्ययन किया था। समझ सकते हैं कि भाषाओं के ज्ञाता थे। राजा राम राम मोहन राय की मृत्यु के पश्चात ब्रह्मा समाज धीरे धीरे कई शाखाओं में विभक्त हो गया था। महर्षि देवेंद्रनाथ देवेंद्रनाथ टैगोर ने आदि ब्रह्मा समाज की स्थापना की थी। केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्मा समाज की स्थापना की थी और इसके पश्चात आप देखेंगे साधारण ब्रह्मा ब्रह्मा समाज की स्थापना हुई थी। राजा राम मोहन राय के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने ब्रह्मा समाज ने अंग्रेजी भाषा और पश्चिमी शिक्षा का समर्थन किया था। 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में की गई थी। 1822 में उन्होंने एंग्लो हिंदू हिंदू स्कूल स्थापित किया था। 1825 में उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी। ब्रह्मा समाज ने ब्रह्मा बालिका स्कूल और सिटी कॉलेज ऑफ कलकत्ता की नींव डाली थी। राजा राम मोहन राय ने अठारह के छब्बीस के जूरी विधेयक का घोर विरोध किया था। तो राजा राम मोहन राय की कहानी है।
जवान बंगाल आंदोलन का नेतृत्व एक Anglo Indian Henry William Derozio ने किया था। याद रखिए इसे भी। ईश्वरचंद्र विद्यासागर और कुंडुकोरी वीरेशलिंगम ने विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया था। दयानंद सरस्वती, दयानंद का बचपन का नाम मूल शंकर था, ये जरूर याद रखिए, इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। इनका जन्म गुजरात के टंकारा नामक छोटे से नगर में हुआ था। उन्होंने मथुरा के स्वामी ब्रजानंद को अपना गुरु बनाया था। अठारह सौ चौहत्तर में दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की, जो मूलतः हिंदी भाषा में लिखी गई थी। संसार के लिए स्वामी रामकृष्ण की सबसे बड़ी देन अध्यात्मवाद, और उनका कहना था कि मनुष्य का कोई लक्ष्य ईश्वर की प्राप्ति होना चाहिए, और जो अध्यात्मवाद से ही संभव है। स्वामी रामकृष्ण के शिष्य विवेकानंद थे। उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो नगर में आयोजित सर्वधर्म सम्मेलन में भाग लिया था। तो स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था, ये भी याद रखिएगा। स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। स्वामी विवेकानंद ने ज्ञान योग, कमर, कर्म योग, राजयोग नामक पुस्तिकाएं भी लिखी थी। इन पुस्तकों को भी याद रखिएगा। स्वामी जी विवेकानंद के भाषणों के संकलन lectures from Colombo to Almora नामक पुस्तक में आपको देखने को मिल जाएंगे। कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल स्वामी विवेकानंद को समर्पित है। महादेव गोविंद रानाडे ने अठारह सौ सतासी में राष्ट्रीय समाज समाज सुधार समिति की स्थापना की थी। अठारह सौ सतासी से अठारह सौ पंचानवे तक राष्ट्रीय समाज सुधार समिति का अधिवेशन कांग्रेस अधिवेशन के तुरंत बाद उसी पंडाल में होता था। अठारह सौ इकसठ में आगरा में श्री सिर दयाल खत्री ने राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की थी और इसके समर्थकों ने दयाल बाग में एक मंदिर का निर्माण किया था और दयाल मंदिर इस सत्संग का तीर्थ स्थल बन गया था। शिव नारायण अग्निहोत्री ने 2 फरवरी अठारह सौ सतासी को लाहौर में देव समाज की स्थापना की थी। पंजाब के मिर्जा गुलाम अहमद ने अहमदिया आंदोलन की शुरुआत की थी। उन्होंने अपने आप को पैगंबर बताया था, जिसका उद्देश्य भारत में शुद्ध इस्लाम की स्थापना करना था और मुसलमानों को अंग्रेजी शिक्षा और और आधुनिकीकरण की ओर ले जाने वाले का, जाने का श्रेय किसे जाता है? सर सैयद अहमद खां को। उनका अलीगढ़ आंदोलन इसका केंद्र बिंदु रहा। सर सैयद अहमद खान ने 1875 में अलीगढ़ में एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना। और इस कॉलेज के प्रथम प्रिंसिपल थी कौन? कौन थे? थियोडोर बेक। तो ये भी याद रखिएगा, पूछ लेता है क्या होता है, क्या कर सकते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से जो से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन और घटनाएं अगर हम देखें तो इन आंदोलन और घटनाओं को देखिए, वर्ष से संबंधित विषय, ठीक है। जैसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना आप सभी जानते हैं कि अठारह सौ पचासी में हुई थी, ए ओ ह्यूम ने की थी बंबई में। बंग भंग आंदोलन स्वदेशी आंदोलन था, 1905 में हुआ था, बंगाल के विभाजन के विरोध में। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में आगा खां और सलीम उल, उल्मा उल्का खां के ढाका में हुई थी। कांग्रेस का विभाजन 1907 में हुआ था, नरम और गरम दल में विभाजन, सूरत फूट, ठीक है। और एक बात और याद रखिए, गरम और नरम दल का कहने का मतलब है कि नरम मतलब हाथ जोड़कर प्रार्थना करके अपनी बातों को मनवाना, और गरम आप समझ रहे हैं लठ डंडों से, आप सोचिए कि बंदूकों से, बमों से अपनी बातों को मनवाना। होम रूल आंदोलन 1916 में तिलक और एनी बेसेंट ने। लखनऊ पैक्ट दिसंबर 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था। मॉन्टग्यू घोषणा 20 अगस्त 1917 भारत मंत्री लॉर्ड मॉन्टग्यू की घोषणा। रॉलेट एक्ट 19 मार्च 1919 में काला कानून था जिसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था। जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर अमृतसर में और खिलाफत आंदोलन 1919 में शौकत अली, मोहम्मद अली, हंटर कमेटी की रिपोर्ट प्रकाशित 28 मई 1920 को जलियांवाला बाग से संबंधित थी। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित से संबंधित था। असहयोग आंदोलन का आरंभ एक अगस्त 1942 को महात्मा गांधी के द्वारा। चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले की उत्तर प्रदेश में इस घटना के बाद असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया था। स्वराज पार्टी का स्थापना 1 जनवरी 1923 को मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा। हिंदुस्तान रिपब्लिक रिपब्लिकन एसोसिएशन इस अक्टूबर 1924 में सचिंद्र सन्याल ने इसकी स्थापना की थी। साइमन कमीशन की नियुक्ति 8 नवंबर 1927 में जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन हुआ था। साइमन कमीशन का भारत आगमन 3 फरवरी 1928 में भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोध और उनकी पर लाठी चार्ज हुआ था। नेहरू रिपोर्ट नेहरू रिपोर्ट अगस्त 1928 में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में। बारदोली सत्याग्रह अक्टूबर 1928 में गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में यह आंदोलन हुआ था। लाहौर षड्यंत्र ये 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली में बम फेंका था। इसे लाहौर षड्यंत्र किसके रूप में जानते हैं। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव इसमें पारित हुआ था। स्वाधीनता दिवस की घोषणा 2 जनवरी 1930 को 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा, ये याद रखिए 26 जनवरी, ठीक है। फिर आप देखेंगे आंदोलन उससे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण और भी घटनाएं हैं, इन्हें भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, ये नहीं रखना चाहिए। नमक सत्याग्रह आप सभी जानते हैं, 12 मार्च 1930 की बात है। कब की? 12 मार्च 1930 से और 5 अप्रैल 5 अप्रैल 1930 तक चला था। महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से दांडी जाकर नमक बनाकर कानून का उल्लंघन किया गया था, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 की सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 की बात है और प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित की गई थी। गौरी गांधी इरविन समझौता 4 मार्च उन्नीस सौ इकतालीस इकतीस की बात है, 4 मार्च 1931 की महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के मध्य संपन्न हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन रोक दिया गया था, वापस स्थगित कर दिया गया था। फिर आप देखिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होता है 7 सितंबर 1931 को, गांधी जी इसमें सम्मेलन में भाग लेते हैं। फिर कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचाट 16 अगस्त 1932 की बात है, मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करना, ठीक है। पूना पैक्ट, इसे आप लोग देखिए पूना पैक्ट को क्या कहते हैं, एरवादा सेंट्रल जेल में हुआ था। ये 24 सितंबर 1932 की बात है, गांधी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच हुआ था एक समझौता, जिसमें जिसके सांप्रदायिक पंचायत में दलितों के लिए प्रांतीय विधानसभा में पृथक निर्वाचन प्रणाली को समाप्त कर उनके लिए 71 के बदले 148 स्थान सुरक्षित रखे गए थे। फिर आप देखिए तृतीय गोलमेज सम्मेलन होता है 17 नवंबर 1932 को, और इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। कांग्रेस कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन मई 1934 में जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी, एस एन एम जोशी ने कराया था। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने किया था। मुक्ति दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस में मुस्लिम लीग द्वारा कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र पर मनाया गया था। ये ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे क्या देखेंगे, यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी समझ लीजिएगा। पाकिस्तान की मांग 24 मार्च 1940 की बात है, मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में की गई थी। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 की बात है और वायसराय लिनलिथगो इससे संबंधित है। क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव मार्च 1942 स्टेफर्ड क्रिप्स से संबंधित है। भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी। शिमला सम्मेलन 25 जून 1945 को सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन था ये। नौसेना विद्रोह 18 फरवरी 1946 को मुंबई में तल जो एच एम आई एस तलवार के सैनिकों द्वारा किया गया था। प्रधानमंत्री एटली की घोषणा 15 मार्च 1946 की बात है कि बात भारत को स्वतंत्र करने का आश्वासन दिया था। कैबिनेट मिशन का आगमन चौबीस चौबीस मार्च 1946 की बात है। ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्यों में पैथिक पैथिक लॉरेंस थे, सर स्टीफोर्ड क्रिप्स थे और ए बी अलेक्जेंडर थे। इनका भारत आगमन कैबिनेट मिशन योजना का विकसन और 16 मई 1946 को किया गया था। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा किया गया था। अंतरिम सरकार का गठन 2 सितंबर 1946 को नेहरू प्रधानमंत्री बनाए गए थे। माउंटबेटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को वायसराय माउंटबेटन ने भारत विभाजन की योजना रखी थी। स्वतंत्रता की प्राप्ति 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। भारतीय गणतंत्र की स्थापना 26 जनवरी 1950 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति बनाए गए थे। भूदान आंदोलन 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को इसकी शुरुआत पोचमपल्ली नलगोंडा तेलंगाना में विनोबा भावे ने की थी और रामचंद्र रेड्डी ने सबसे पहले भूमि दान दी थी। ये भारत के महान शहीद हैं। देखिए आप सभी जानते हैं कि हमारे इतनी आसानी से आज़ादी नहीं मिली है, जो हम लोग सोच लेते हैं कि इतने आसानी से आज़ादी मिल गई है, तो वो याद रखें इसमें बहुत सारे लोगों की जान गई। खुदीराम बोस ये आपकी नाम हो गए, संबंधित घटनाएं हो गई, सजा हो गई, ठीक है। खुदीराम बोस की बात करते हैं। 1908 में आप देखें कि सेशन जज किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंकने के कारण कारण इन्हें बेरी रेलवे स्टेशन पर गिरफ्तार कर लिया गया था, बेनी रेलवे स्टेशन पर, और 11 अगस्त 1908 को फांसी दे दी गई थी। फिर आप देखेंगे राजेंद्र लाहिड़ी, ये दक्षिणेश्वर बम कांड और काकोरी कांड, डाक गाड़ी डकैती कांड के सिलसिले में गिरफ्तार किए गए थे। 17 दिसंबर 1927 को गोंडा की जेल में इन्हें फांसी दे दी गई थी। राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल मैनपुरी षड्यंत्र और काकोरी कांड योजनाकार थे, इसी कांड में इन्हें बंदी बनाया गया था और 19 दिसंबर 1927 को गोरखपुर जेल में इन्हें फांसी दे दी गई थी। फिर आप देखेंगे अशफाक उल्ला खां, ये उन्नीस अगस्त 1925 को काकोरी डाक गाड़ी डकैती केस के अभियोग में बंदी बनाए गए थे और 19 दिसंबर 1927 को फैजाबाद जेल में इन्हें फांसी दे दी गई थी। ऊधम सिंह, ऊधम सिंह 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओडायर को कैक्स क्या कैक्सटन हॉल लंदन में गोली मारने के कारण गिरफ्तार किया गया था। 31 जुलाई 1940 को पेंटन विले जेल में फांसी दे दी गई थी। भगत सिंह सैंडर्स की हत्या और 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में, जो आज लोकसभा कहलाती है ना, बम फेंकने के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था और सैंडर्स की हत्या के केस में मौत की सजा हुई थी और 23 मार्च 1931 को इन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया था, शहीद कर हो गए थे, ठीक है। सुखदेव सैंडर्स की हत्या के केस में मौत की सजा हुई थी और इन्हें 15 अप्रैल 1930 को गिरफ्तार कर लिया गया था। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह के साथ इन्हें फांसी दे दी गई थी। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। फिर आप देख राजगुरु आते हैं, भगत भगत सिंह सुखदेव राजगुरु को एक साथ फांसी एक दिन दी गई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। राजगुरु को 17 दिसंबर 1928 को सैंडर्स की हत्या के में भाग लेने के कारण 23 मार्च इन्हें 30 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को पूना में एक मोटर गैराज में गिरफ्तार कर लिया गया था। 23 मार्च 1931 को केंद्रीय जेल लाहौर में भगत सिंह और सुखदेव के साथ फांसी दे दी गई थी। ये पूछ लेता है कई बार कि इन तीनों का एक आपको नाम छोड़ देगा, वो पूछेगा दो में, जैसे मान लीजिए कि पूछ लेगा भगत सिंह सुखदेव के साथ तीसरा कौन सा व्यक्ति था जिसे फांसी दी गई थी, राजगुरु साहब। बटुकेश्वर दत्त भगत सिंह के साथ केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने के कारण आरोप में इन्हें गिरफ्तार किया गया था, आजीवन कारावास का दंड मिला था। चंद्रशेखर आजाद काकोरी डाक गाड़ी डकैती केस के मुख्य अभियुक्त और अंग्रेजी सरकार ने इन्हें 27 फरवरी जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए तीस हजार रुपये का पुरस्कार दिया था। और 27 फरवरी 1931 को आप देखेंगे अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद में शहीद हो गए थे, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, शहीदों की भूमि है हमारा देश।
फिर आप देखेंगे मास्टर अमित अमीचंद, मास्टर अमीचंद दिल्ली षड्यंत्र के प्रमुख क्रांतिकारी अमीचंद फरवरी 1914 में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग की हत्या करने के आरोप में बंदी बनाए गए थे और 8 मई 1915 को चार साथियों के साथ इन्हें फांसी दे दी गई थी। अवध बिहारी बोस दिल्ली षड्यंत्र केस में आप देखें और लाहौर बम कांड, कांड के आरोपी फरवरी 1914 में इन्हें बंदी बनाया गया था और 8 मई 1915 को इन्हें फांसी दे दी गई थी। दामोदर चापेकर, दामोदर चापेकर इन्हें बाईस जून, कब? 22 जून को क्या किया गया था? 22 जून उन्नीस अठारह सौ संतानवे को फ्लैग कमीशन रेंड और लेफ्टिनेंट ईयर्स्ट की हत्या के सिलसिले में अपने भाइयों के साथ गिरफ्तार किया गया था। रेंड और ए हर्स्ट की हत्या यूरोपीय की, की प्रथम राजनीतिक हत्या थी। 18 अप्रैल अठारह सौ अंठानवे में को फांसी के तख्ते पर चढ़कर शहीद हो गए थे। इनके भाई बालकृष्ण चापेकर को बारह मई उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे में और बासुकर वासुदेव चापेकर को 8 मई अठारह सौ निन्यानवे को फांसी पर लटका दिया गया था। मदन लाल ढींगरा आते हैं। 1 जुलाई 1909 को colonel William Curzon Wylie India office में राजनीतिक सहायक की हत्या करने का कारण गिरफ्तार हुए थे और 16 अगस्त 1909 में इन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया था। फिर आपके वासुदेव बलवंत फड़के एक सशक्त सेना बनाकर ब्रिटिश सरकार का विरोध करने के कारण 21 जुलाई उन्नीस अठारह सौ उन्यासी को गिरफ्तार कर लिया गया था। काला पानी की सजा के सिलसिले में अदन में आमरण अनशन करके 17 फरवरी अठारह सौ तिरासी को इन्होंने प्राण त्याग दिए थे। करतार सिंह सराभा गदर पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता थे और लाहौर सैनिक षड्यंत्र के हैसियत से गिरफ्तार हुए थे और 16 नवंबर 1915 को फांसी के तख्ते पर झूलते हुए शहीद हो गए थे। अनंत कन्हरे नासिक के जैक्सन हत्याकांड के प्रमुख अभियुक्त होने के कारण इन्हें बंदी बनाया गया था। 19 अप्रैल 1910 को इन्हें फांसी दी गई थी। सुभाष चंद्र बोस 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में आज़ाद भारत की अस्थायी सरकार की स्थापना की घोषणा की और जापानी सेना की सहायता से अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर अधिकार करते हुए 1944 में भारत सीमा के इम्फाल क्षेत्र में प्रवेश किया था और इन्हें 19 अप्रैल 1910 को इन्हें फांसी दी गई थी। 18 अगस्त 1945 को वायु अनंत माफ करिए अठारह हाँ अठारह अगस्त 1945 को वायुयान दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई थी और परंतु इस घटना को अभी तक प्रमाणित नहीं माना जाता है। ठीक है, इन पर कई कहानियां हैं, आप लोग पढ़ते रहते हैं। विष्णु गणेश पिंगल ये 23 मार्च 1915 को विस्फोटक बमों के साथ गिरफ्तार किए गए थे और 17 नवंबर 1915 को इन्हें फांसी दे दी गई थी। ब्रिज किशोर चक्रवर्ती मेदिनीपुर जिला मजिस्ट्रेट बर्ज पर गोली चलाने के आरोप में दो सितंबर 2 सितंबर 1933 को इन्हें गिरफ्तार किया गया था और 26 अक्टूबर 1934 को इन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। कुशाल कोवर ये 9 अक्टूबर 1942 को ब्रिटिश सैनिक गाड़ी को पटरी से उतारने के संदेह में गिरफ्तार किया गया था। 16 जून 1933 को इन्हें फांसी दे दी गई थी। असित भट्टाचार्य 13 मार्च 1933 को हबीबगंज में हुई डकैती और हत्या के अन्य मामलों के सिलसिले में इन्हें गिरफ्तार किया गया था। 2 जुलाई 1934 को आप देखेंगे सिलहट जेल में इन्हें फांसी दी गई थी। जगन्नाथ शिंदे सोलापुर थाने पर हुए हमले का अभियोग लगाकर इन्हें बंदी बनाया गया था और 12 जनवरी 1931 को इन्हें फांसी दी गई थी। हरकिशन 23 दिसंबर 1930 को पंजाब के गवर्नर पर गोली चलाने के आरोप में इन्हें गिरफ्तार किया गया था। 9 जून 1931 को इन्हें फांसी दी गई थी। सूरसेन मास्टर दा 18 अप्रैल 1930 को चटगांव स्थित ब्रिटिश सत्तागार पर आक्रमण में भाग लेने के कारण गिरफ्तार किया गया था और बारह जनवरी 1934 को इन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का विरोध करने पर पुलिस द्वारा इन पर लाठीचार्ज किया गया था और लाठी प्रहार के कारण 17 नवंबर 1928 को इनका देहांत हो गया था। एक बात आप लोगों को समझ में आई होगी, शायद आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे जो हमें अधिकार मिले हुए हैं और हम स्वतंत्र देश में रह रहे हैं, इसमें कितने लोगों ने बलि दी हुई है। और शायद आप लोग अगर पढ़ के निकल जाते हैं तो कोई बात नहीं, आपको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। या फिर आप लोग फेसबुक और व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी से पढ़ते हैं तो कोई आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन कभी आप लोग अगर विचार करें अंदर तक, एक तरह से आप सोचिए, तो मुझे लगता है कि समझ में आएगा कि इतनी आसान भी नहीं थी आज़ादी मिल पाना। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख वचन हैं और नारे हैं। किन्होंने दिया बचपन नारे हो गए, नाम हो गया। इंकलाब जिंदाबाद किसने दिया था? भगत सिंह ने। दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस ने। करो या मरो हे राम भारत छोड़ो, ये महात्मा गांधी के द्वारा दिए गए थे सब। जय हिंद सुभाष चंद्र बोस ने। पूर्ण स्वराज आराम हराम है जवाहरलाल नेहरू। वेदों की ओर लौटो दयानंद सरस्वती। जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री ने 1965 के पाकिस्तान युद्ध के समय। मारो फिरंगियों को मंगल पांडे ने। जगत जय जगत विनोबा भावे। कर मत दो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण। विजय विश्व तिरंगा प्यारा प्यारा श्याम लाल गुप्ता पार्षद। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी। जनगणमन अधिनायक जय हो रविन्द्रनाथ टैगोर रविन्द्रनाथ टैगोर। और साम्राज्य का नाश हो भगत सिंह ने। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है बाल गंगाधर तिलक। सर्वरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है राम प्रसाद बिस्मिल। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा इकबाल। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। साइमन कमीशन वापस जाओ Lala Lajpat Rai. Who lives in if India die ये जवाहरलाल नेहरू। मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन की ताबूत की कील साबित होगी लाला लाजपत राय ने। मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की और मांग की, और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया, ये अबुल कलाम आजाद ने कहा था। क्रांति की तलवार में धार विचारिक पत्थर पर रगड़ने से आती है, भगत सिंह ने कहा था। किसने? भगत सिंह ने। भारत छोड़ो स्लोगन महात्मा गांधी का ही था, पर इतिहासकार एक सम्मत नहीं है। कई इतिहासकारों का मानना है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भारत छोड़ो स्लोगन लिखने वाले कसरे मेहर यूसुफ अली को जाता है। उन्होंने ही भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करते हुए कुछ समय पूर्व गांधी जी से मुलाकात कर उन्हें क्विट इंडिया यानी कि स्लोगन का सुझाव दिया था भारत छोड़ो।
के गोपालाचार्य ने अपनी पुस्तक गांधी एंड बॉम्बे में लिखा है कि क्विट इंडिया को ईसोप ने ही गांधी जी के सामने पेश किया था और गांधी जी ने उसे स्वीकार किया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
तो ये भी बात है, बात होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? बात का है, होनी चाहिए।
अब हम लोग देख लेते हैं स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित जो प्रकाशित पत्र और पत्रिकाएं थीं और पुस्तकें थीं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जान लेते हैं। और आप देखेंगे अगर तो ये पत-, पत्रिकाएं हो गई, पुस्तकें हो गए, उनके लेखक हो गए, जैसे अभ्युदय हो गया, लीडर हो गया, हिंदुस्तान हो गया, ये सभी किसकी पुस्तकें थी या पत्रिकाएं थी? तो याद रखिए ये सभी मदन मोहन मालवीय से संबंधित है, ठीक है, इन्हीं की है। इंडियन मिरर वाम बोधनी ये केशव चंद्र सेन की है। इंडिपेंडेंट ये मोतीलाल नेहरू की, काल ये परांजय की और परांजपे की, और कामरेड हमदर्द ये मोहम्मद अली की, बंदी जीवन सचिंद्र नाथ सन्याल की, दैनिक केसरी मराठी और साप्ताहिक और, और मराठा अंग्रेजी में, और गीता रहस्य ये सभी आप देखेंगे बा, बाल गंगाधर तिलक की थी। इन्हें भी याद रखिए, ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। कर्मयोगी युगांतर वंदे मातरम डिवाइन सावित्री ये किसकी थी? लाइव और लाइव भी इसमें है, याद रखिएगा, ये थी अर, अरविंद घोष की, अरविंद घोष की। कर्मयोगी युगांतर वंदे मातरम लाइफ डिवाइन और सावित्री अरविंद घोष की। नेशन की बात करें तो ये देखेंगे आप लोग गोपाल कृष्ण गोखले की थी। बंगाली, बंगाली ए नेशन इन मेकिंग ये थी सुरेंद्र नाथ बनर्जी की। भवानी मंदिर बारीन्द्र कुमार घोष की। यंग इंडिया हरिजन नवजीवन हिंद स्वराज और माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ ये सभी आप देखेंगे महात्मा गांधी की थी, ठीक है। संवाद कौमुदी ये कौमुदी ये आप देखेंगे मुद्दी राजा राम मोहन राय की थी। और सोम प्रकाश की बात करें तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर की थी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर की। अमृतसर पत्रिका जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के कारण शिशिर कारण कारण आ, बंगला से अंग्रेजी में प्रकाशित होने लगी थी, ये थी किसकी? अमृतसर बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष की थी। साप्ताहिक कॉमन बिल दैनिक न्यू इंडिया ए Annie Besant, free Hindustan A Taraknath Das, the revolutionary A Sachindra Nath Sanyal, poverty and un-British rule in India rough rust Guptur ये आप देखेंगे दादा भाई नौरोजी की। India divided doctor Rajendra Prasad, unhappy India young India the story of my deportation ये आप देखेंगे लाला लाजपत राय की। इंडिया विंस फ्रीडम गुब्बारे खातिर अल हिलाल, अल हिलाल डिस अल हिलाल ये सभी आप देखेंगे अबुल कलाम आजाद की थी। डिस्कवरी ऑफ इंडिया
गिल ग्लिम्पसेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री मेरी कहानी, ये सभी आप देखेंगे जवाहरलाल नेहरू की थी। Hints hints for self culture ये लाला हरदयाल की। इंडियन अनरेस्ट ये सर वेलेंटाइन सेरोल की थी। इंडिया फॉर इंडियंस ये चितरंजन दास की थी। वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस आप देखेंगे वीर सावरकर की थी। और होम एंड द वर्ल्ड और गीतांजलि ये पन, आप देखेंगे रविंद्रनाथ ठाकुर साहब की थी। नील दर्पण दीनबंधु मित्र की थी। सोजे वतन कर्मभूमि शतरंज के खिलाड़ी ये सभी आप देखेंगे प्रेमचंद की थी। बागेदरा और तराने हिंद ये मोहम्मद इकबाल की। भारत भारती ये मैथिली शरण गुप्त की। भारत दुर्दशा ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की। कांग्रेस का इतिहास पट्टाभी सीतारामैया की। सत्यार्थ प्रकाश ये दयानंद सरस्वती। इंडियन स्ट्रगल सुभाष चंद्र बोस। आनंद मठ और देवी चौधरानी ये आप देखेंगे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। भारतीय विद्रोह के कारण सर सैयद अहमद खान, ये आप लोग याद रखिएगा। शूद्रों की खोज और जाति भेद का उच्छेद और अछूत कौन और कैसे, ये सभी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की थी। राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत भी कहते हैं और 1821 में आप देखेंगे उन्होंने बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी और 1822 में फारसी में मिरात उल अखबार प्रारंभ किया था राजा राम मोहन राय ने। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये देखिए उपाधि है प्राप्त करता है उनके दाता हैं, जैसे गुरुदेव, गुरुदेव की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर को किसने दी थी? महात्मा गांधी ने दी थी। और महात्मा गांधी को महात्मा की गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। नेताजी को ये आप देखेंगे सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की एडोल्फ हिटलर ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदौली की महिलाओं ने। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग, यहीं देख लेते हैं आपका क्या देखना है। जो आपके अधिवेशन हुए इनसे भी क्वेश्चंस आते रहे हैं और इसमें उपाधि में और हैं देश रत्न अजात शत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दी गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम दी गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। सुभाष चंद्र बोस को देश नायक की उपाधि दी गई थी रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि दी गई थी महाराजा खेतड़ी के द्वारा। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि दी थी सुभाष चंद्र बोस ने। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने। अब बात करते हैं कांग्रेस के अधिवेशन जो हुए थे और इन अधिवेशनों को जरूर याद रखिएगा, मेरा तो यही मानना है। कब और कहाँ हुए एक बार आप लोग map देख लीजिए, हमारा प्यारा भारत है, आप सभी जानते हैं। ठीक है, अमृतसर हो गया, लाहौर हो गया और कराची हो गया, दिल्ली, कानपुर, मेरठ, लखनऊ और गुवाहाटी, बनारस, इस तरह से आप map में देखकर देख सकते हैं। लेकिन हम लोग यहाँ बात करते हैं नीचे अधिवेशन हो गए इनके, ये वर्ष हो गया, स्थान जिस स्थान पर हुआ, अध्यक्ष और विशेष क्या इस अधिवेशन में हुआ था ये।
पहला अधिवेशन आप देखेंगे कि अठारह सौ पचासी में बंबई में होता है। व्योमेश चंद बनर्जी इसके अध्यक्ष थे और बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था इसमें। दूसरा आपका अठारह सौ छियासी में होता है कलकत्ता में, दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी। तीसरा होता है मद्रास में अठारह सौ सतासी में, बदरुद्दीन तैयबजी प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। ठीक है, तीसरे में अठारह सौ सतासी में जो आपका मद्रास में हुआ था ना, इसमें प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बनाए गए थे बदरुद्दीन तैयबजी। चौथा हुआ अठारह सौ अठासी में इलाहाबाद में हुआ था, जॉर्ज यूल प्रथम अंग्रेज थे अध्यक्ष। पांचवा अठारह सौ नवासी में बंबई में सर विलियम बेडरमन ने इसकी अध्यक्षता की थी। छठा छठा अठारह सौ नब्बे में आप देखेंगे कलकत्ता में हुआ था, सर फिरोज शाह मेहता ने इसकी अध्यक्षता की थी। सातवां आपका अठारह सौ इक्यानवे में नागपुर में पी आनंद चार्लू ने इसकी अध्यक्षता की थी। आठवां अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद में व्योमेश चंद्र बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। नौवां आपका अठारह सौ तिरानवे में लाहौर में जो दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी। दसवां अठारह सौ चौरानवे में मद्रास में अल्फ्रेड वेब ने इसकी अध्यक्षता की थी। ग्यारहवां अठारह सौ बानवे में, माफ करिए अठारह सौ पंचानवे में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। और बारहवां अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता में हुआ था, रहीमतुल्ला सयानी ने इसकी अध्यक्षता की थी। वो पहली बार वंदे मातरम गाया गया था इसमें कलकत्ता अधिवेशन में अठारह सौ छियानवे की। तेरह बार अठारह सौ संतानवे में हुआ था अमरावती में, सी शंकरन नायर ने इसकी अध्यक्षता की थी। चौदह बार अठारह सौ अंठानवे में मद्रास में आनंद मोहन दास ने इसकी अध्यक्षता की थी। पंद्रह अठारह सौ पंद्रह बार हुआ था अठारह सौ निन्यानवे में लखनऊ में रमेश चंद्र ने दत्त ने इसकी अध्यक्षता की थी। सोलह बार सन उन्नीस सौ में लाहौर में हुआ था, एन जी चंदावरकर ने इसकी अध्यक्षता की थी। सत्रह बार ए उन्नीस सौ एक में कलकत्ता में दिनशा एदो लज, लजी वाचा ने इसकी अध्यक्षता की थी। अठारहवां उन्नीस सौ दो में अहमदाबाद में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। उन्नीसवां उन्नीस सौ तीन में मद्रास में लाल मोहन घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी। बीसवां उन्नीस सौ चार में बंबई में सर हेनरी कॉटन ने इसकी अध्यक्षता की थी। इक्कीसवां उन्नीस सौ पाँच में बनारस में गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी अध्यक्षता की थी। बाईसवां उन्नीस सौ छह में कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी और पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। तेईसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ सात में सूरत में डॉक्टर रास बिहारी घोष ने कांग्रेस का प्रथम विभाजन इसी में हुआ था, ये भी आप लोग याद रखिएगा, सूरत विभाजन आप लोग कहते हैं। चौबीसवां उन्नीस सौ आठ में होता है मद्रास में होता है, डॉक्टर रास बिहारी घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी और कांग्रेस संविधान का निर्माण किया गया था इसी में। पच्चीसवां उन्नीस सौ नौ में होता है लाहौर में पंडित मदन मोहन मालवीय ने इसकी अध्यक्षता की थी। छब्बीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ दस में होता है इलाहाबाद में विलियम बेडरमन ने इसकी अध्यक्षता की थी। सत्ताईसवां उन्नीस सौ ग्यारह में कलकत्ता में हुआ था, पंडित बिशन नारायण धर ने इसकी अध्यक्षता की थी। पहली बार इसमें जनगण मन गाया गया था, ठीक है, सत्ताईसवें में उन्नीस सौ ग्यारह में जो कलकत्ता में हुआ था। अट्ठाईसवां उन्नीस सौ बारह में होता है बांकीपुर में आर एन माधोलकर ने इसकी अध्यक्षता की। उनतीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ तेरह में होता है कराची में नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर ने इसकी अध्यक्षता की। तेईसवां आप देखेंगे तीसवां ये उन्नीस सौ चौदह में होता है मद्रास में भूपेंद्र नाथ बसु ने इसकी अध्यक्षता की थी। इकतीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ पंद्रह में बंबई में होता है सर सत्येंद्र सिन्हा ने इसकी अध्यक्षता की थी और पिसन लाल बेले पिसन लॉर्ड बेलिंग बेलिंगटन ने भाग लिया था इसमें। दस बत्तीस बार आप देखेंगे 1916 में लखनऊ में हुआ था, अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्ष अध्यक्षता की थी, मुस्लिम लीग ने से समझौता हुआ था। तैंतीस बार 1917 में कलकत्ता में हुआ था, श्रीमती एनी बेसेंट ने इसमें अध्यक्षता की थी और प्रथम महिला अध्यक्ष थी। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया। विशेष अधिवेशन 1918 में हुआ था बंबई में, इसमें हसन इमाम ने अध्यक्षता की थी। कांग्रेस का दूसरा विभाजन इसी में हुआ था। चौंतीसवां उन्नीस सौ अठारह में होता है दिल्ली में, पंडित मदन मालवीय ने इसकी अध्यक्षता की थी। पैंतीसवां आप देखेंगे होता है 1919 में अमृतसर में, पंडित मोतीलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी। विशेष अधिनियम 1920 में कलकत्ता में होता है, लाला लाजपत राय ने इसकी अध्यक्षता की थी। असहयोग का प्रस्ताव पास हुआ था इसमें। छत्तीसवां उन्नीस सौ बीस में हुआ नागपुर में, सीबी राघवाचार्य ने इसकी अध्यक्षता की थी। कांग्रेस का संविधान में परिवर्तन, कांग्रेस संविधान में परिवर्तन परिवर्तन किया गया था। सैंतीसवां आपका 1921 में अहमदाबाद में हुआ था, हाकिम अजमल खान ने इसकी अध्यक्षता की थी। अड़तीसवां आप देखेंगे 1922 में गया में हुआ था, देशबंधु चितरंजन दास ने इसकी अध्यक्षता की थी। उनचाल उनचा आप देखेंगे उनतालीसवां 1923 में काकीनाडा में हुई थी, मौलाना मोहम्मद अली ने इसकी अध्यक्षता की थी। विशेष अधिनियम 1923 में दिल्ली में हुआ था, अबुल कलाम आजाद ने इसकी अध्यक्षता अध्यक्षता की थी, सबसे युवा अध्यक्ष चुने गए थे। चालीसवां उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था बेलगांव में और महात्मा गांधी ने इसकी अध्यक्षता की थी, एक बार एकमात्र बार की हुई है पहली, ठीक है। इकतालीसवां उन्नीस सौ चालीस में उन्नीस सौ पच्चीस में होता है कानपुर में, श्रीमती सरोजिनी नायडू ने इसकी अध्यक्षता की थी, ये प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी, ठीक है। बयालीसवां उन्नीस सौ छब्बीस में होता है गुवाहाटी में, एस श्रीनिवास अयंगार ने इसकी अध्यक्षता की थी, सदस्य हेतु खादी वस्त्र अनिवार्य कर दिया गया था। तैंतालीसवां उन्नीस सौ सत्ताईस में मद्रास में डॉक्टर एम ए अंसारी ने की थी, पूर्ण स्वाधीनता की मांग की थी इसमें। और चवालीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ अट्ठाईस में कलकत्ता में पंडित मोतीलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी। पैंतालीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में इसकी अध्यक्षता की थी पंडित जे एल नेहरू और पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। छियालीसवां उन्नीस सौ इकतीस में कराची का सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसकी अध्यक्षता की थी, मौलिक अधिकार की मांग की गई थी। सैंतालीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ बत्तीस में दिल्ली में हुआ था, अमृत रणछोड़ दास में सेठ ने इसकी अध्यक्षता की थी। अड़तालीसवां उन्नीस सौ तैंतीस में हुआ था कलकत्ता में, श्रीमती नीली नीली सेनगुप्ता ने इसकी अध्यक्षता की थी। उनचासवां उन्नीस सौ चौंतीस में बंबई में हुआ था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसकी अध्यक्षता की थी। पचासवां उन्नीस सौ छत्तीस में लखनऊ में हुआ था, पंडित जे एल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी। इक्यानवा आप देखेंगे उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था फैजपुर में, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी, गांव में आयोजित प्रथम अधिवेशन था ये, ठीक है। और बावनवा उन्नीस सौ अड़तीस में हरिपुरा गुजरात में हुआ था, सुभाष चंद्र बोस ने इसकी अध्यक्षता की थी। तिरपनवा आप देखेंगे उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में हुआ था, सुभाष चंद्र बोस सुभाष चंद्र ने बोस ने इसकी अध्यक्षता की थी। चौवनवा उन्नीस सौ चालीस में राय रामगढ़ में हुआ था, अब अबुल अब्दुल कलाम आज़ाद ने इसकी अध्यक्षता की थी। पचपनवा उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था मेरठ में, आचार्य जे बी कृपलानी ने इसकी अध्यक्षता की थी, आज़ादी के समय अध्यक्ष थे ये भी। छप्पनवा उन्नीस सौ अड़तालीस में होता है जयपुर में, बी पट्टाभी सीतारमैया ने इसकी अध्यक्षता की थी। सन संतानवे आप देखेंगे संतावन फिफ्टी सेवन उनचास उन्नीस सौ पचास में होता है नासिक में, पुरुषोत्तम दास टंडन ने इसकी अध्यक्षता की थी। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में हुए विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष रहे थे। तो ये आप लोग पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, आगे अब बात करते हैं किसके बारे में। ये कुछ आपके आयोग हैं और आयोग से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। ब्रिटिशकालीन आयोग और समितियां हैं, कमेटियां हैं। ये आयोग हो गया बस जिस सन में आप देखिए इसका गठन किया गया था, ठीक है, जिसका गठन किया गया था, और ये वर्ष हो गया, अध्यक्ष हो गया और गवर्नर जनरल वायसराय और उद्देश्य इसका। इनाम आयोग ये अठारह सौ बानवे में आया, इनाम इसके अध्यक्ष थे और डलहौजी के समय में भूमि संबंधी विवेचना के लिए आया था ये, ठीक है। और फिर दुर्भिक्ष आयोग ये अठारह सौ अस्सी में आया था, रिचर्ड स्टेची इसके अध्यक्ष थे, लिट्टन के समय अकाल निवारण हेतु विचार के लिए आया था। हंटर आयोग अठारह सौ बयासी में विलियम हंटर के समय आया था, रिपन इस समय वायसराय थे और शिक्षा का विकास से संबंधित था। एचियनसन आयोग ये अठारह सौ छियासी में चार्ल्स एचियनसन थे और डफरिन इस समय आप देखेंगे इसके वायसराय थे यहाँ गवर्नर जनरल, और नागरिक सेवा में भारतीयों की संख्या में वृद्धि पर विचार किया गया था। अफीम आयोग अठारह सौ तिरानवे में आया था और लेंस डाउन का समय चल रहा था अफीम सेवन की को रोकने के लिए। हर्सेल समिति ये अठारह सौ तिरानवे में आई थी, हर्सेल इसके अध्यक्ष थे। लेंस डाउन के समय टकसाल संबंधी सुझाव से संबंधित था। दुर्भिक्ष आयोग अठारह सौ अंठानवे में जेम्स लॉयल के अध्यक्षता थे और एल्गिन का समय चल रहा था। प्रथम दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट पर विचार करने के लिए दुर्भिक्ष आयोग अठारह उन्नीस सौ एक में आता है। एंथनी मैकडोनाल्ड इसके अध्यक्ष थे और करजन के समय की बात है, द्वितीय दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट पर सुझाव के लिए आया हुआ था। सिंचाई आयोग उन्नीस सौ एक में आया था, बॉलविन स्कॉट इसके अध्यक्ष थे, करजन का समय था। सिंचाई में सुधार हेतु वित्तीय से विभाग से संबंधित था। विश्वविद्यालय आयोग उन्नीस सौ दो में आता है, थॉमस रिले इसके अध्यक्ष थे। करजन के समय भारतीय विश्वविद्यालय पर स्थिति पर स्थिति पर विचार करने के लिए आया था। फ्रेजर आयोग ये उन्नीस सौ दो की बात है, फ्रेजर इसके अध्यक्ष थे। करजन के समय पुलिस की कार्य पद्धति पर विचार के लिए आया था। इस लिंगटन आयोग उन्नीस सौ बारह की बात है, इस, इस लिंगटन इसके अध्यक्ष थे। हार्डिंग्स की समय की बात है, नागरिक सेवा में भारतीयों की हिस्सेदारी पर विचार के लिए आया था। मैकलेगन, मैकलेगन समिति ये उन्नीस सौ चौदह की बात है, मैकलेगन इसके अध्यक्ष थे और हार्डिंग्स के समय आया था सरकारी वित्तीय अवस्था से संबंधित सुझाव के लिए। कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग सैडलर आयोग भी कहते हैं, उन्नीस सौ सत्रह में आया था, माइकल सैडलर इसके अध्यक्ष थे। चेम्सफोर्ड के समय कलकत्ता विश्वविद्यालय की, की में दो सौ की जांच करने के लिए। भारतीय छटनी समिति उन्नीस सौ तेईस में लॉर्ड इंच कैप इसके अध्यक्ष थे और रीडिंग के समय शिक्षा संबंधी विचार के लिए आया था। ली आयोग ये उन्नीस सौ चौबीस में आया था, लॉ, लॉर्ड ली के समय इसके अध्यक्ष थे और रीडिंग के समय लोक, लोक सेवा आयोग की गठन की अनुशंसा की गई थी। सैंडहर्स्ट समिति ये उन्नीस सौ
25 की बात है, एंड्रयू स्कीन के समय आया था रीडिंग, इसके इसके एंड्रयू स्कीन इसके अध्यक्ष थे, रीडिंग के समय आया था। भारतीय सेना का भारतीयकरण पर विचार से संबंधित बटलर आयोग, बटलर समिति या तो 1927 में आई थी, हरकोर्ट बटलर के अध्यक्ष थे और इरविन के समय देश देशी राज्यों व अंग्रेजी सरकार के संबंधों पर विचार के लिए। साइमन आयोग आप सभी जानते हैं 1927 में आया था, जॉन साइमन इसके अध्यक्ष थे और इरविन के समय 1919 के अधिनियम की समीक्षा के लिए। लिन लेथगो आयोग 1928 में आया था, लिन लेथगो इसके अध्यक्ष थे, इरविन के समय कृषि संबंधी समस्याओं पर विचार के लिए। और 1926 में आप सभी जानते हैं कि लोक सेवा आयोग का गठन हुआ था, UPSC की तैयारी कर रहे होंगे तो आप समझ सकते हैं। और फिर आप देखेंगे कि हिटले आयोग ये 1928 में आया था, जे एच हिटले इसके अध्यक्ष थे और इरविन के समय श्रमिकों की स्थिति पर विचार के लिए आया था। और लिंडसे आयोग ये उन्नीस सौ उनतीस में आया था, लिंडसे इसके अध्यक्ष थे, इरविन के समय भारत में मिशनरी मिशनरी शिक्षा के विकास हेतु था। भारतीय वैधानिक आयोग उन्नीस सौ उनतीस में आया था, फिलिप हार्टोग हार्टोंग इसके अध्यक्ष थे, इरविन के समय शिक्षा की स्थिति की समीक्षा करने हेतु आया था। सप्रू समिति ये 1934 में आई थी, तेज बहादुर सप्रू इसके अध्यक्ष थे, बिलिंगटन के समय बेरोजगारी की समस्या की समीक्षा के लिए आई थी। और भारतीय परमिशन समिति 1935 में लॉरी हेमल्ड हेमंड इसके अध्यक्ष थे, बिलिंगटन के समय में, और निर्वाचन क्षेत्र से की क्षेत्रों की अवस्था से हेतु। राष्ट्रीय योजना समिति 1938 में जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, लिनलिथगो से संबंधित, और आर्थिक योजना इसकी। और क्रिप्स आयोग की बात करें तो 1942 में आया था, स्टेफोर्ड क्रिप्स इसके अध्यक्ष थे लिनलिथगो के समय। भारत के राजनीतिक गतिरोध दूर करने हेतु कैबिनेट आयोग 1946 में पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे और वेवल गवर्नर जनरल थे और वायसराय थे एक तरह से। आप सोचिए भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित करने पर विचार के लिए। दुर्भिक्ष जांच आयोग उन्नीस सौ ये आप देखेंगे तैंतालीस की बात है, सरबोर्ड की अध्यक्षता इसकी अध्यक्ष थी और चार्ल्स वेवल का समय था। बंगाल के अकाल के कारणों पर विचार हेतु सर्जेंट आयोग 1944 में जॉन सार्जेंट इसके अध्यक्ष थे, वेवल का समय था, शिक्षा के विकास हेतु आया था। तो ये सभी आपके आयोग हो गए, समितियां हो गई, ठीक है, कमीशन और आपके जिन्हें आप लोग कमेटी कहते हैं। भारतीय प्रेस के विकास की अगर हम लोग बात करें तो इससे भी क्वेश्चन आते हैं। ये समाचार पत्रिकाएं पत्र हो गए, संस्थापक हो गए, वर्ष हो गया, स्थान हो गया, विशेष बिंदु इसके बारे में। जैसे बंगाल गजट, जेम्स ऑस्टम भिक्की ने संस्थापक था, 1870 की बात है, कलकत्ता से आया था और भारत का प्रथम समाचार पत्र था। इंडिया गजट अठारह सत्रह सौ सतासी में कलकत्ता में। मद्रास कोरियर ये भी सत्रह सौ चौरासी में मद्रास में, मद्रास से प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था। बॉम्स हेराल्ड, बॉम्बे हेराल्ड सत्रह सौ नवासी में बंबई में, और बंबई मुंबई में से प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था। दिग्दर्शन ये आप देखेंगे 1818 में कलकत्ता में से आया था, प्रथम बंगला से मासिक था। समाचार दर्पण विलियम कैरी इसके संस्थापक थे और 1818 की बात है, कलकत्ता में निकला था और स्थान प्रथम बंगला साप्ताहिक समाचार पत्र था। मिरात उल अखबार राजा राम मोहन राय इसके संस्थापक थे, 1822 की बात है, कलकत्ता में प्रथम फारसी पत्रिका थी। जामे जहानुमा एक अंग्रेजी फार्म था और 1822 की बात है, कलकत्ता से निकला था, उर्दू में प्रथम समाचार पत्र था।
और बंगदूत राम मोहन राय और द्वारकानाथ टैगोर एवं अन्य लोगों के द्वारा 1822 में कलकत्ता से चार भाषाओं में अंग्रेजी, बंगला, हिंदी, फारसी में साप्ताहिक था। उदंत मार्तंड ए जुगल किशोर शुक्ल ये 1826 की बात है, कलकत्ता में हिंदी का प्रथम समाचार पत्र था। इसका प्रकाशन एक साप्ताहिक पत्र के रूप में किया गया था। बॉम्बे समाचार 1830 में बम्बई से गुजराती में प्रथम समाचार पत्र था। बॉम्बे टाइम्स ये 1838 की बात है, बम्बई में 1861 में यह टाइम्स ऑफ इंडिया बना। रप्त गोप्तार ये दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ इक्यावन में बम्बई में एक गुजराती था ये। हिंदू पेटियट ये गिरीश चंद्र घोष ने बाद में हरिश्चंद्र मुखर्जी भी इसके मालिक और संपादक बने। अठारह सौ तिरपन की बात है, कलकत्ता से। और सोम प्रकाश की अगर हम बात करें तो द्वारका प्रसाद, द्वारकानाथ विद्याभूषण और अठारह सौ अंठावन की बात है, कलकत्ता में प्रथम बंगला समाचार पत्र जो राजनीति से जुड़ा हुआ था। इंडियन मिरर इसके संस्थापक द्वारकानाथ टैगोर अठारह सौ बासठ की बात है, कलकत्ता से। बंगाली गिरीश चंद्र घोष अठारह सौ बासठ में कलकत्ता से। नेशनल पेपर द्वारकानाथ टैगोर अठारह सौ पैंसठ की बात है, कलकत्ता से। मद्रास सेल अठारह सौ अड़सठ की बात है, मद्रास से भारत में प्रथम सांद समाचार पत्र था। अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष की थी और ये आप देखेंगे अठारह सौ अड़सठ में कलकत्ता से बंगला समाचार पत्र था। बंग दर्शन बंकिम चंद्र चटर्जी की था और अठारह सौ तिहत्तर में कलकत्ता से एक बंगला मासिक था। स्टेट्समैन रॉबर्ट नाइट का था, इसके संस्थापक अठारह सौ पचहत्तर की बात है, कलकत्ता से भारतीय प्रेस द्वारा वियर्ड ऑफ इंडिया कहे जाते थे। हिंदू ए जी एस अय्यर और वीर राघवाचारी के द्वारा अठारह सौ अठहत्तर की बात है, मद्रास से। टीवीउन टीवीउन ए दयाल सिंह मजेठिया अठारह सौ इक्यासी की बात है, लाहौर से। केसरी और मराठा ए बाल गंगाधर तिलक के द्वारा अठारह सौ इक्यासी की बात है, बंबई से केसरी मराठा दैनिक मराठा अंग्रेजी साप्ताहिक। स्वदेश मित्रम जी एस अय्यर के द्वारा मद्रास से, ठीक है। और बंगाल गजट के गवर्नर जनरल उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश और कंपनी के कर्मचारियों के दोषों को बहुत रूप स्पष्ट रूप से प्रकाशित करना प्रारंभ किया, जिसके कारण सत्रह सौ बयासी में समाचार पत्र को बंद करवा दिया गया था। बंगला समाचार पत्र के रूप में शुरू, लेकिन वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अठारह सौ अठहत्तर में अंग्रेजी समाचार पत्र बन गया था। तिलक के संपादन बनने के पूर्व अगरकर और केलकर द्वारा केसरी और मराठा का संपादन किया जाता था। भारत में सर्वप्रथम प्रेस की स्थापना अठारह सौ पचास में पुर्तगालियों ने की थी और अठारह सौ सत्तावन में गोवा के ईसाई पादियों के द्वारा प्रथम पुस्तक प्रकाशित की गई थी। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, रखना भी चाहिए। क्या करना चाहिए? रखना भी चाहिए। ये भारत की ऐतिहासिक लड़ाइयाँ हैं, भारत की ऐतिहासिक लड़ाइयाँ, इनसे देखिए लड़ाइयों से क्वेश्चन सात साल आते हैं आपकी परीक्षाओं में। अब आप कहेंगे आते हैं या नहीं आते हैं, सच बताओ। तो ये प्रमुख युद्ध हो गए, वर्ष हो गए, परिणाम हो गया, किस किस के बीच हुआ था। तराइन का प्रथम युद्ध उन्नीस ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज ने मोहम्मद गौरी को हराया था इसमें। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में
मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराया था। और चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को हराया था। पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। खानवा का युद्ध 1527 में बाबर ने राणा सागर को हराया था। चंदेरी का युद्ध 1528 में बाबर ने मेदिनी राय को हराया था। घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस उनतीस में बाबर ने अफगानों को हराया था। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में शेरशाह ने हुमायूं को हराया था। कन्नौज का युद्ध 1540 में शेरशाह ने हुमायूं को हराया था। पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 में अकबर ने हेमू को हराया था। तालीकोट का युद्ध 1565 में विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में अकबर ने महाराणा प्रताप को हराया था। पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया था। बांडीवास का युद्ध 1760 में फ्रांसीसियों की पराजय हुई थी इसमें। पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया था। रोहिला का युद्ध सत्रह सौ चौहत्तर में हुआ था। खुर्दा का युद्ध सत्रह सौ पंचानवे में हुआ था। निजाम की पराजय हुई थी इसमें। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सत्रह सौ सत्तावन को माना जाता है। भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। प्रथम भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। द्वितीय भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से लेकर अठारह के बीच हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस के बीच हुआ था। तो इन युद्धों को भी याद रखिएगा। प्रमुख राजवंश भी देख लेते, संस्थापक उनकी राजधानी है, ये राजवंश हो गए, उनके संस्थापक हो गए, राजधानी है, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे हर्यक वंश, इसका संस्थापक बिंबिसार था, राजगृह इसकी राजधानी थी। शिशुवांग शिशुनाग वंश, इसका संस्थापक शिशुनाग था, वैशाली इसकी राजधानी थी। नंद वंश, महापर महापद्मनंद इसका संस्थापक था, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। मौर्य वंश, चंद्रगुप्त इसका शासक था, संस्थापक पाटलिपुत्र इसकी राजधानी राजधानी थी। शुंग वंश, पुष्पमित्र शुंग इसका संस्थापक था, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। कण्व वंश, वासुदेव इसका संस्थापक था, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। सातवाहन वंश, सिमुक इसका संस्थापक था, प्रतिष्ठान इसकी राजधानी थी। कुषाण वंश, कुजल कडफिसस इसका संस्थापक था, पुरुषपुर इसकी राजधानी थी। गुप्त वंश, श्रीगुप्त इसका संस्थापक था, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। वाकाटक वंश, विंध्य शक्ति इसका संस्थापक था। हूण वंश, तोरमाण सियालकोट इसकी राजधानी थी। वर्धन वंश, पुष्पभूति इसका संस्थापक, थानेश्वर कन्नौज इसकी राजधानी। पांडव वंश ने नेरियोन मदुरे में इसकी राजधानी थी। चोल वंश, विजयालय इसके संस्थापक, तंजौर में इसकी राजधानी थी। पल्लव वंश, सिंहवर्मन चतुर्थ कांचीपुरम में इसकी राजधानी थी। राष्ट्रकूट दंती दुर्ग इसका संस्थापक था, मानकेट इसकी रानी थी। चाल क्या थी राजधानी राष्ट्रकूट की। चालुक्य कल्याणी तेलप द्वितीय इसका संस्थापक था, मानकेट कल्याणी इसकी राजधानी थी। चालुक्य बादामी की जयसिंह प्रथम इसका संस्थापक था, वातापी इसकी राजधानी थी। चालुक्य बेंगी विष्णुवर्धन इसका संस्थापक था, बेंगी इसकी राजधानी थी। होयसल वंश विष्णुवर्धन इसका संस्थापक था, द्वार समुद्र इसकी राजधानी थी। यादव वंश भिल्लव फाइव पंचम इसका संस्थापक था, देवगिरी इसकी राजधानी थी। कदम वंश मयूर शर्मन इसका संस्थापक था, बनवासी इसकी राजधानी थी। काकतीय वंश बीटा प्रथम इसका संस्थापक था, अमर अम्मकोंड इसकी राजधानी थी। गंग वंश बृहजहस्त पंचम इसका संस्थापक था, कोलाल व तलकाड़ इसकी राजधानी थी। पाल वंश गोपाल इसका संस्थापक था, मुंगेर इसकी राजधानी थी।
सेन वंश सामंत सेन इसकी था और लखनऊ इसकी राजधानी थी। कारकोट वंश दुर्लभ वर्धन इसकी संस्थापक था। उत्पल वंश अवंती वर्मन इसका संस्थापक था। लोहार वंश संग्राम राज इसका संस्थापक था। तो इन्हें भी याद रखिएगा, रखोगे या नहीं रखोगे? रखना तो चाहिए वैसे, क्या कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे आपका आता है क्या, बर्मन वंश कामरूप इसका संस्थापक पुष्पवर्मन था। प्राग ज्योतिषपुर इसकी राजधानी थी। गुर्जर प्रतिहार वंश नागभट्ट प्रथम इसका संस्थापक था। कन्नौज इसकी राजधानी थी। गढ़वा गहड़वाल वंश चंद्रदेव इसका संस्थापक था। कन्नौज इसकी राजधानी थी। चौहान वंश वासुदेव इसका संस्थापक था। अजमेर इसकी राजधानी थी। और परमार वंश उपेंद्र इसका संस्थापक था। धारानगरी इसकी क्या था, राजधानी थी। चंदेल वंश नन्नुक इसका संस्थापक था। खजुराहो इसकी राजधानी थी। महोबा। सोलंकी वंश मूल राज इसका संस्थापक था। अहनिलवाड़ अहनवा अनहिलवाड़ इसकी राजधानी थी। कलचुरी वंश कुक्कल इसकी संस्थापक था। त्रिपुरी इसकी राजधानी थी। गुलाम वंश कुतुबुद्दीन वंश इसका संस्थापक था। दिल्ली। खिलजी वंश जलालुद्दीन खिलजी इसका संस्थापक था। दिल्ली इसकी राजधानी थी। तुगलक वंश गयासुद्दीन तुगलक इसका संस्थापक था। दिल्ली इसकी राजधानी थी। सैयद वंश खिज्र खां इसका संस्थापक हुआ। दिल्ली इसकी राजधानी हुई। लोधी वंश बहलोल लोधी इसका संस्थापक था। दिल्ली इसकी राजधानी हुई। संगम वंश हरिहर बुक्का इसका संस्थापक था। विजयनगर इसकी राजधानी हुई थी। सालो वंश नरसिंह इसका संस्थापक हुआ था। विजयनगर इसकी संस्था क्या थी राजधानी। तुलो वंश वीर नरसिंह इसका संस्थापक हुआ। विजयनगर इसकी राजधानी हुई। आरवेडु वंश तिरुमल इसका संस्थापक हुआ। पेनुकोंडा इसकी राजधानी हुई। बहमनी वंश हसन गंगू इसकी संस्थापक था। गुलबर्गा बीदर इसकी राजधानी हुई। आदिल शाही वंश आदिल शाह इसका संस्थापक हुआ। बीजापुर इसकी राजधानी हुई। निजाम शाही वंश मलिक अहमद इसका संस्थापक था। अहमदनगर इसकी राजधानी थी। इमाम इमाद शाही फतेह उल्ला इसका संस्थापक था। इमाद शाह और बरार इसकी राजधानी थी। कुतुब शाही वंश कुलू कुतुब शाह इसका संस्थापक था। गोलकुंडा इसकी राजधानी हो गई। बरीद शाही अमीर अली बरीद इसका संस्थापक हुआ। बीदर इसकी राजधानी हो गई। सरकी वंश मलिक सरवर इसका संस्थापक था। जौनपुर क्या इसकी राजधानी थी। मुगल वंश बाबर इसका संस्थापक था। दिल्ली आगरा इसकी राजधानी हुई। भोंसले वंश शिवाजी इसके संस्थापक थे। रायगढ़ इसकी इनकी क्या थी राजधानी। हैदराबाद के स्वतंत्र राज निजामुल मुल्क ने इसकी स्थापना की थी। हैदराबाद इसकी राजधानी हुई। ये सामाजिक सुधार अधिनियम है, जैसे अधिनियम हो गया, गवर्नर जनरल हो गया, वर्ष और विषय। शिशु वध प्रतिबंध, ये गवर्नर जनरल था बेलीजली के समय सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच। शिशु हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था। सती प्रथा प्रतिबंध लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध लगा था। दास प्रथा पर प्रतिबंध एलन मरो अठारह सौ तैंतालीस की बात है। अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम द्वारा अठारह सौ तैंतीस में दासता को प्रतिबंधित कर दिया गया था। हिंदू विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन की बात है, विधा विधवा विवाह की अनुमति थी। Native marriage act north book, ये आप देखेंगे आपको अठारह सौ बहत्तर की बात है, अंतर्जातीय विवाह से संबंधित था।
Age of consent act Lansdowne, इसमें अठारह सौ इक्यानवे की बात है, लड़कियों के लिए विवाह की आयु बारह वर्ष निर्धारित की गई थी। शारदा एक्ट इरविन और 1930 की बात है, विवाह के लिए लड़कियों की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष और लड़कों के लिए अठारह रखी गई थी, ठीक है। फिर आप देखेंगे मुस्लिम सामाजिक धार्मिक आंदोलन हुए, ये आंदोलन हो गए, वर्ष हो गया, स्थान हो गया, संस्थापक। जैसे फरेजी आंदोलन 1819 में फरीदपुर बंगाल में, और हाजी सरी शरीयतुल्लाह तुला और दादू मियाँ इसके संस्थापक थे। तयूनी आंदोलन अठारह सौ उनतालीस में ढाका में, करामत अली जौनपुरी इसके संस्थापक थे। दाऊ दार उल उलूम ये अठारह सौ अड़सठ की बात है, देवबंद में, उत्तर प्रदेश में सहारनपुर। मोहम्मद कासिम और रशीद अहमद गंगोही इसके संस्थापक थे। अलीगढ़ आंदोलन अठारह सौ पचहत्तर में अलीगढ़ में सर सैयद अहमद खां इसके संस्थापक थे। अहमदिया आंदोलन अठारह सौ नवासी नब्बे में फरीदकोट कादियान के मर्जा और गुलाम अहमद इसके संस्थापक थे। नौ नदवातल उलेमा ये अठारह सौ चौरानवे पंचानवे में लखनऊ में मौ मौलाना शिबली नुमानी इसके संस्थापक थे। तो ये सभी आप लोग याद रखिएगा। इसके साथ आपका होता है मध्य क्या आधुनिक जो भारत का इतिहास है ये कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। और इतना पढ़ लीजिए, मुझे लगता है काफ़ी है। इनसे अगर क्वेश्चन आता है तो आप लोग आसानी से आंसर दे पाएंगे। अब बचता है आपका विश्व का भूगोल, माफ करिए विश्व का इतिहास, वर्ल्ड हिस्ट्री। ये इसमें से देखिए सब पूरा विश्व का पूरा तो आपको इतिहास पढ़ना नहीं है, आपको वही पढ़ना है जो आपके क्वेश्चंस में क्वेश्चंस पूछे जाएं परीक्षा में। पुनर्जागरण हो गया, अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम हो गया, ऐसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। फ्रांस की राज्य क्रांति हो गई, इटली का एकीकरण हो गया, जर्मनी का एकीकरण, रूसी क्रांति, इंग्लैंड में क्रांति, औद्योगिक क्रांति, प्रथम विश्व युद्ध और चीनी क्रांति या तुर्की, इटली में फासिस्टों का उदय और जापानी सामान्यवाद और द्वितीय विश्व युद्ध, इन सभी टॉपिक को हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए, कुछ सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।